हाँ जी दोस्तों, तो अपना फ्री फास्ट ट्रैक बैच बिल्कुल यूट्यूब पे चल रहा है। उसका चैप्टर नंबर 12 आज अपन पहले पढ़ेंगे ऑडिट का, डिजिटल ऑडिटिंग, जो अपना बिल्कुल फ्री फास्ट ट्रैक पे चल रहा है, तुमको 100% यूट्यूब पे फ्री मिल जाएगा ऑडिट का। उसके अंदर पता है मेन चीज अपन क्या कर रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग तो चाहिए चाहिए अपन को, मतलब उसके बिना केस सिनेरियोज एमसीक्यू सॉल्व नहीं हो सकता। अंडरस्टैंडिंग तो अपन दे ही रहे, साथ में एक अच्छी चीज पता है क्या, इसके साथ अपन रट्टाफिकेशन भी कवर कर रहे हैं। हाँ जी, जो भी मेमोरी टेक्निक एंड ऑल आपको चाहिए याद करने के लिए, वो रटवाने की जिम्मेदारी भी मेरी है, मैं ही आपको याद कराऊंगा। तो अंडरस्टैंडिंग प्लस रट्टाफिकेशन का कॉम्बो पैक आपको इधर ही मिलने वाला है, बिल्कुल फ्री फास्ट पे यूट्यूब पे अवेलेबल है। और सर अपनी ये उसी बुक पे हो रहा है जो बुक पूरी चार्ट टेबलर फॉर्मेट में, ये वाली आपको बुक है। चलो ठीक है, तो अपन शुरू करते हैं। ये ये बुक वही है चार्ट टेबलर फॉर्मेट में, आपको पता है। पता है इस मेन की मेन बुक की बात क्या है, 530 पेजेस अप्रोक्सीमेटली के अंदर पूरी ऑडिट कंप्लीट हो गई, जिसके अंदर कॉन्सेप्ट भी है, प्लस क्वेश्चंस भी है, प्लस 100% एज पर आईसीआई। ये मैं कभी डेविएट नहीं करता आईसीआई से, सब कुछ कवर है, सब कुछ ठीक है। तो अब सर मेन पेज कैसे रिड्यूस हो गया, फिर सब कुछ कवर है, तो भाई रीजन उसका ये है कि जैसे क्वेश्चन का है, इसका कोई क्वेश्चन नहीं है कि हाँ ये क्वेश्चन था, इसी के नीचे ये आंसर आ गया। तो भाई टॉपिक भी यहीं पे कवर हो गया कि टॉपिक भी यही था, क्वेश्चन भी यही था, टॉपिक के साथ आंसर भी यही कवर हो गया। पूरा चार्ट टेबुलर फॉर्मेट में तुमको दिख रहा है, कलरफुल है, हाईलाइटेड है, टेबुलर है। प्लस जो चीजें याद करने की ट्रिक्स है वो भी मैंने यही दे रखी है कि इसको याद कैसे करना है, सब कुछ इसी बुक में इसके अंदर है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा अगर आपको परचेस करनी हो, ठीक है। चलो शुरू करते हैं अपना डिजिटल ऑडिट। भाई आईसीआई ने जो दो चैप्टर इस बार निकाले, न्यू कोर्स के अंदर एडिशनल डाले, न्यू कोर्स के अंदर निकाले थे। एक तो ये चैप्टर नंबर 12 है डिजिटल ऑडिट, एक है चैप्टर नंबर 18 है ईएसजी ऑडिट वाला है, जो एनवायरमेंटल सोशल गवर्नेंस वाला। दो चैप्टर आईसीआई ने नए डाले, डालने की बहुत अच्छी रिक्वायरमेंट थी, बिल्कुल डालनी चाहिए थी। डिजिटल ऑडिट आज के जमाने में पढ़नी चाहिए, प्लस ईएसजी भी पढ़नी चाहिए, आजकल बहुत काम आ रही है। पता है आईसीआई की दिक्कत क्या है, डालनी चाहिए, उनको एक फॉर्मेलिटी करनी थी कि भाई नया टॉपिक आया उठा के चलो बच्चों को पढ़ा रहे, हर कुछ उठा के पटक दिया, ना कोई ज्यादा रिफाइन करा माप पेपर को, मतलब इसको कंटेंट को, ना जो रिलेवेंट चीज थी वो डाली, मतलब हर कुछ। बस आईसीआई को अपनी एक फॉर्मेलिटी करनी थी डिजिटल ऑडिट और वो ईएसजी डालने में, क्योंकि पहली बार उन्होंने चैप्टर बनाया आईसीआई ने, बाकी चैप्टर तो बहुत अच्छे इंप्रूव कर दिए फिर भी, बाकी मैं तो मैं कह रहा हूँ, पर इसके अंदर इन दो चैप्टर में आईसीआई ने पहली बार कुछ निकाला है, तो जो मिल रहा था गचड़ पचड़ डाल दिया। तो ये दो चैप्टर मैं अभी भी कह रहा हूँ आपको, चैप्टर नंबर 12 और 18 आपको बहुत ज़्यादा याद करना पड़ेगा। और प्लस अब ये डिजिटल ऑडिट पढ़ते हैं, मैं साथ साथ में समझाता जाऊंगा। डिजिटल ऑडिट के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी डाली है आईसीआई ने जिनका कोई एक्सप्लेनेशन भी नहीं डाला। मैं तो पढ़ के आया हूँ भाई, मुझे गूगल से कर करके अलग अलग वीडियोस देख देख के समझना पड़ा, मतलब टेक्नोलॉजी वाली वीडियोस, टेक्नोलॉजी की तरीके से ब्लॉकचेन एग्जिट क्या होता है, कौन से क्या होता है, पढ़ना पड़ा। आईसीआई ने बस वो नाम के टॉपिक डाल दिए कि अब तुम समझ लो, तुमको जहाँ से समझना हो, सीधी बात है, ठीक है। तो इतनी डीप अंडरस्टैंडिंग आईटी की तो अपन ले नहीं सकते, पर जितनी रिलेवेंट है वो मैं दे दूंगा। प्लस याद करने वाले इसके अंदर बहुत ज्यादा टॉपिक है। एक चैप्टर नंबर 12 और 18 ऐसे होंगे जिनके अंदर बहुत ज्यादा ट्रिक्स मैं आपको दूंगा, क्योंकि रीजन भी कुछ पता नहीं आईसीआई कहाँ से क्वेश्चन पूछ ले, और इतनी इरिलेवेंट चीजें डाली है कि आईसीआई खुद को समझना चाहिए था भाई इतनी चीजों को याद करके जा सकता है क्या, पर ठीक है अपन करेंगे। चलो।
तो भाई दो टॉपिक है, एक तो चलिए डिजिटल ऑडिट है, फिर नीचे वाला टॉपिक है यहाँ पे ऑडिटिंग डिजिटली। इसका बीच आईसीआई ने जो डिफरेंस रखा है ना, मतलब रखना चाहिए था, रखा पूरा नहीं है। डिजिटल ऑडिट मतलब जो भी आईसीआई की जो भी एंटिटी है, एंटिटी की डिजिटल असेट्स को रिव्यू करना। एंटिटी की डिजिटल असेट्स क्या क्या हो सकती है। आज के जमाने में एंटिटी कोई भी मैनुअल खाता तो मेंटेन करती नहीं, लेजर वगैरह। आजकल सारे के सारे एसएपी यूज ले रहे हैं, टैली यूज ले रहे हैं, ओरेकल यूज ले रहे हैं, तो ये एंटिटी की असेट हो गई, रिसोर्सेज हो गया। या फिर एंटिटी की असेट्स असेट हो गई intellectual property, intellectual property rights वगैरह डिजिटल असेट हो गई। या फिर एंटिटी क्रिप्टो करेंसी वगैरह में डील कर रही है, क्रिप्टो करेंसी ये कोई फिजिकल थोड़ी होती है, क्रिप्टो करेंसी डिजिटल होती है। तो मेनली अपन को देखना कि एंटिटी के पास जो भी डिजिटल असेट्स है उसकी ऑडिट करना, डिजिटल असेट की ऑडिट करना। मेनली यहाँ पे अपन देखेंगे टेक्नोलॉजी की रिव्यू करना, एसएपी, टैली, ओरेकल, जो भी एंटिटी ने अकाउंटिंग सिस्टम इंटरनल कंट्रोल के लिए सॉफ्टवेयर का रखा है उसकी ऑडिट करना, ठीक है ना। उसको अपन देखेंगे कि एंटिटी ने अगर एसएपी वगैरह लगा रखा है तो अपन को उसको चेक करने का, अपन को उसको चेक करना पड़ेगा। प्लस सेकेंड वाला टॉपिक था, ये तो था डिजिटल ऑडिट, वहां पे था ऑडिटिंग डिजिटली। ऑडिटिंग डिजिटली मतलब ऑडिटर जो है ना, ऑडिटर ऑडिटर कैसे नए नए टूल्स लेके, ऑडिट के भी खुद टूल्स होते हैं ना नए नए, कि एंटिटी तो डिजिटलाइज हो गई, एंटिटी डिजिटलाइज हो गई, एंटिटी ने सेप लगा लिया, फलान डिग्रा बहुत सारी चीज लगा ली, तो अब सेप सही रिपोर्ट दे रहा है, टैली सही रिपोर्ट दे रही है, ओरेकल सही रिपोर्ट ले रही है या नहीं दे रही। अपन को भी ऑडिटिंग डिजिटल में अपने को भी न्यू टेक्नोलॉजी वाले टूल, न्यू टेक्नोलॉजी वाले टूल्स अपन को यूज करने पड़ेंगे ऑडिट करते वक्त। तो ऑडिटर को भी, ऑडिटर को भी न्यू टेक्नोलॉजी वाले टूल्स यूज करने पड़ेंगे, न्यू टेक्नोलॉजी वाले टूल्स यूज करने पड़ेंगे, बिल्कुल अच्छे अच्छे टूल्स की, जैसे पावर बीआई वगैरह हो गया, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल तो वैसे बहुत चलो है, पर ये भी अच्छा टूल है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, पावर बीआई हो गया, ऐसे तरह के कि ऑडिटर को कौन से नए नए तरीके के टूल, मतलब डिजिटल टूल्स ऑडिटर को भी यूज करने पड़ेंगे। ऑडिटर को भी कि सारी चीजें मैनुअल चेक ना करके, मैनुअल चेक नहीं करेगा ऑडिटर भी अपनी इस कंपनी के, जैसे पीडब्ल्यूसी, पीडब्ल्यूसी अपने पास अच्छे अच्छे नए नए सॉफ्टवेयर ले लेगा, नई नई टेक्नोलॉजी ले लेगा कि ऑडिट करने में उसको भी ईजी रहे। तो ये ऑडिटिंग डिजिटली कि डिजिटल टूल की मदद से मैं ऑडिट करूंगा। और ये है डिजिटल ऑडिट कि जो भी अब समझो बेसिक एग्जाम्पल अपन यही लेके चलेंगे अपन पूरे के पूरे में कि एंटिटी ने सेप लगाया, एसएपी जो होता है सेप लगाया यहाँ पे, सेप या फिर ओरेकल जो लगाया अकाउंटिंग के लिए। तो अब एसएपी ओरेकल तो बहुत कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स बड़ी बड़ी रिपोर्ट निकालता है, बड़े बड़े अकाउंटिंग संभाल लेता है, बड़ी बड़ी चीजें अप्रूवल संभाल लेता है। तो अपन को देखना है कि एसएपी ओरेकल बिल्कुल सही तो चल रहा है ना, अपन जो बैलेंस शीट निकाले, ट्रायल बैलेंस निकाले, अकाउंटिंग कर रहे, डेप्रिसिएशन ऑटोमेटिक लगता है एसएपी में, तो डेप्रिसिएशन जैसे ऑटोमेटिक लगता है तो क्या डेप्रिसिएशन सही तो लग रहा है ना। पहले तो क्या मैनुअल कैलकुलेट करते हैं डेप्रिसिएशन एक्सेल वगैरह पे या हाथों से, तो अब एसएपी ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर देता है डेप्रिसिएशन की क्या लाइफ है क्या वो है, डाल दो आप, वो ऑटोमेटिक सब कुछ कर देगा। तो ऑडिटर को चेक करना पड़ेगा क्या एसएपी सही तो कर रहा है ना कैलकुलेशन डेप्रिसिएशन की रिपोर्ट्स वगैरह जो भी रिपोर्ट कर रहा है। तो ये तो ये डिजिटल ऑडिट हो गया। पर हालांकि आईसीआई ने दोनों टॉपिक को थोड़ा बहुत मिक्स एंड मैच कर दिया, इसका टॉपिक ऊपर डाल दिया, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर दिया इन्होंने, तो वो तो चलो थोड़ा बहुत अपन एडजस्ट कर लेंगे।
तो चलो अपन शुरू करते हैं। Digital audit is a placing assurance on effectiveness of IT system कि आईटीनेस अपन को ना कितना अश्योर कर सकते हैं कि भाई जो आईटी सिस्टम है, मतलब जो एसएपी लगा हुआ है वो कितना अच्छा है, वो कितना अच्छा है, आईटी सिस्टम कितना अच्छा है। तो क्योंकि आजकल एनटीटी बहुत सारे टेक्निकल टूल्स वगैरह यूज ले रही है ना, बहुत सारे टूल्स हो गए, एनटीटी वेबसाइट हो गई, बहुत सारे सॉफ्टवेयर यूज ले रहे हैं, तो वो आईटी सिस्टम एनटीटी का कितना अच्छा है, अपन कितना उसका अश्योरेंस ले सकते हैं। Review their technology related control, plus उनके टेक्नोलॉजी रिलेटेड कंट्रोल क्या क्या अपन को देखना पड़ेगा। अगर आपने एसएपी लगाया हुआ है तो आपका डाटा तो क्या इंटरलिंक कनेक्टेड है, पूरा इंटरनेट से कनेक्टेड है, हंड्रेड परसेंट बहुत सारे जन एक्सेस कर सकते हैं। कोई चीफ हो गया तो मतलब हैकर आ गया, हैकर ने डाटा चुरा लिया, कोई अनऑथराइज एक्सेस हो गया, किसी ने भी कंप्यूटर खोल लिया तो हैकर से एंटीवायरस प्रोटेक्ट करेगा, आपको एंटीवायरस रखना पड़ेगा कि वायरस वगैरह नहीं आ जाए। प्लस आपको ये भी देखना पड़ेगा कि इसके ऊपर आईडी पासवर्ड लगा रखी कि हर कोई आके एक्सेस ना कर पाए, तो आईटी रिलेटेड कंट्रोल भी लगाओ, आईडी पासवर्ड लगाओ, हैकर एंटीवायरस करो, कोई ले नहीं जाए। तो अपन को अश्योरेंस देखना है कि अपन अपन को देखना है डिजिटल ऑडिट का मतलब है डिजिटल ऑडिट प्लेसिंग अश्योरेंस कि अपन कितना इफेक्टिवनेस, मतलब कितना अश्योर कर सकते हैं कि आईटी सिस्टम कितने इफेक्टिव है, अपना आईटी सिस्टम कितने इफेक्टिव है। प्लस अपन को देखना है टेक्नोलॉजी रिलेटेड क्या क्या कंट्रोल लगा रखी है, कंपनी एंटीवायरस ले रखा है, आईडी पासवर्ड डाल रखे हर एक सिस्टम को लॉगिन करने के लिए फलाना ढीकरा, ताकि क्या गैप और रिस्क है वो अपन को पता पड़ जाए। ठीक है, तो क्या गैप एंड रिस्क अपन को पता चल रहा है। तो मीनिंग है इसकी placing assurance on effectiveness of IT system के आईटी सिस्टम जो भी एंटीना लगा रखा है उसके अपन कितना अपन रिलाई कर सकते हैं एसएपी वगैरह पे, और उसके क्या टेक्नोलॉजी रिलेटेड कंट्रोल लगा रखे हैं। अब उसका की फीचर्स क्या क्या होंगे भाई, की फीचर्स के होंगे, अब इसकी मैंने ट्रिक दे रखी है यहाँ पे याद करने के लिए। तो भाई मतलब क्या फीचर्स क्या होंगे टेक्नोलॉजी रिलेटेड डिजिटल ऑडिट वगैरह के लिए। तो एक बेसिक है, अगर आपने कोई न्यू टेक्नोलॉजी लगाई तो एक स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमेट करने के लिए लगाई। पहले क्या, पहले मैनुअल काम कर रहे थे, पहले अपन मैनुअल काम कर रहे थे, हर एक काम मैनुअल है, पहले एक पेपर बनेगा फिर उसको उसको भेजेंगे, मतलब अप्रूवल करना है। एक बेसिक एग्जांपल ले लो, पहले अगर परचेस करना था तो परचेस करना था तो पहले पीओ बनाते थे, परचेस ऑर्डर बनाते थे, फिर परचेस ऑर्डर पहले कोई बंदा अप्रूव करता था ऑर्गेनाइजेशन, तो ये फिजिकल बन रहा है, परचेस ऑर्डर हाथ से बनाया, फिर एक कोई बंदा अप्रूव कर रहा है, पहले पीआर बनता है परचेस रिक्विजिशन, ये एक पेपर बनता है कि किस डिपार्टमेंट को क्या क्या रिक्वायरमेंट है, उसको अप्रूव करने के लिए पीओ बनाया, फिर मतलब पीआर से पीओ बना, तो सब मैनुअली हो रहा है, फिजिकली कोई साइन कर रहा है, फिर उस पेपर को उधर दे रहे हैं, फिर वो पीओ पे साइन कर रहा है, फिर पीओ के बाद तीन टेंडर मंगा रहे कोटेशन, वो उसको साइन कर रहा है, फिर पेमेंट करना है नहीं करना वो चेक पे साइन कर रहा है, हर एक चीज ऐसे अप्रूव कर करके एक एक कर रहे थे। अब क्या, अब किसी चीज को ऑटोमेट करना था कि यार ये इतना सब कुछ नहीं करना, अब एसएपी लगा दो, एसएपी लगा दो, एसएपी के अंदर पीआर भी ऑनलाइन बन जाएगा, पीआर को फिजिकल मूवमेंट नहीं कराना, अभी ऑटोमेटिक प्रोसेस बन गया, पीआर से पीओ ऑटोमेटिक बन जाएगा, पीओ से तीन टेंडर ऑटोमेटिक अपने आप पहुंच जाएंगे, बस वहां पे टिक टिक करना, टिक टिक टिक, तो ऑटोमेटिक हो गया पूरा का पूरा काम। या फिर कोई भी ऐसी मैनुअल कैलकुलेशन थी, पहले कोई ऐसी मैनुअल कैलकुलेशन थी भारी जो बिल्कुल हाथों से करनी पड़ती थी, अब उसको ऑटोमाइज करना था। तो मेन तो टेक्नोलॉजी का यही तो काम है कि पहले इतनी सारी ऑटोमेट, उतनी सारी मैनुअल टेक्नो मैनुअल कैलकुलेशन करनी पड़ती थी, अब उन सबको ऑटोमाइज करना, उन सबको ऑटोमाइज करना, हर एक बंदा इतने इतने काम नहीं कर सकता भाई बार बार इतनी मैनुअल। तो अब सिस्टम के अंदर रूल सेट कर दिए कि पहले ये परफॉर्म करना है, फिर ये परफॉर्म करना है, फिर ये परफॉर्म करना है, तो ऑटोमेटिक सब कुछ हो जाएगा, ऑटोमेटिक सब कुछ हो जाएगा।
तो न्यू टेक्नोलॉजी गई लगी, क्यों न्यू टेक्नोलॉजी? ताकि कोई भी स्टैंडर्ड प्रोसेस अपना ऑटोमेट कर सके, उसको स्टैंडर्ड प्रोसेस ऑटोमेट, कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी लाए तो क्यों लाए, ताकि अपना कोई स्टैंडर्ड प्रोसेस था उसको ऑटोमेट कर सके, बार बार मैनुअल नहीं होगा, ताकि टाइम कॉस्ट दोनों सेव हो सके, टाइम कॉस्ट दोनों सेव हो सके। तो अब ऑडिटर, एज एन ऑडिटर मैं क्या करूंगा, कोई भी नई टेक्नोलॉजी लाई, क्या करा मैनेजमेंट ने कोई भी नई टेक्नोलॉजी लाई कि स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमेट कर सके, क्योंकि मैनेजमेंट बोला कि हमारा टाइम और कॉस्ट सेव हो जाएगा, कॉस्ट के एम्प्लॉय को निकाल देंगे जो इतने सारे काम करते थे, अब सिस्टम परफॉर्म कर लेगा, प्लस टाइम भी बहुत कम हो जाएगा। तो अब एज एन ऑडिटर मैं क्या करूंगा, उसका कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा। ये याद करा रहा हूं मैं तुमको, ट्रिक दे रहा हूं। अब मैं एज एन ऑडिटर मैं उसका कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू रिव्यू करूंगा, रिव्यू करूंगा, उस पर करूंगा कि रिलायबल ओपिनियन दूंगा, रिव्यू करूंगा। मैं क्या करूंगा, उस जो एसएपी उन्होंने नहीं लगाई, एसएपी पे मैं उसको रिव्यू करके उस एसएपी पे रिलायबल ओपिनियन दूंगा, उस एसएपी को एसएपी को अच्छे से रिव्यू करूंगा कि सारी रिपोर्ट सही निकल रही है, फिर उस पर रिलायबल ओपिनियन दूंगा ताकि ऑडिटी इन्फॉर्म डिसीजन ले सके, ताकि ऑडिटी को पता पड़ सके हमारा एसएपी सही चल रहा है नहीं चल रहा है, डिसीजन ले सके। तो मैं पहले पढ़ा पढ़ाता हूँ, देखो तुमको कि कोई भी नई टेक्नोलॉजी लाया, कोई भी नई टेक्नोलॉजी लाए लाया मैनेजमेंट स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमेट करने के लिए, स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमेट करने के लिए न्यू टेक्नोलॉजी को भी मैनेजमेंट लाया, स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमेट कर सके ताकि कॉस्ट और टाइम सेव हो सके, ताकि कॉस्ट और टाइम सेव हो सके। तो एज एन ऑडिटर मैं क्या करूंगा, उसको कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा, मैं उसको कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा, मैं उसको कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा कि सामने कि मैं उसको कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करके ओपिनियन दूंगा, कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करके रिलायबल ओपिनियन दूंगा ताकि वो इन्फॉर्म डिसीजन ले सके, ताकि वो इन्फॉर्म डिसीजन ले सके, ठीक है। तो न्यू टेक्नोलॉजी, अब न्यू टेक्नोलॉजी आएगी, अब कोई भी एसएपी लगाया तो एसएपी से न्यू टेक्नोलॉजी आई तो भाई अच्छी बात है ना। अब ऑडिटी जो है ना, ऑडिटी को बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी रहेगा तो कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा ऑडिटी का कि मैनुअल काम करने में तो एरर हो सकते थे, तो अगर नई टेक्नोलॉजी आ गई तो नई टेक्नोलॉजी को एक बार ऑडिटर ने ऑडिट भी कर लिया, एसएपी लगाया और ऑडिटर ने ऑडिट भी कर लिया, तो उसका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाएगा, चलो अब हमारी गलतियों की कोई चांस नहीं है, मैनुअल एरर भी नहीं होगा, प्लस हमारा सिस्टम भी सही चल रहा है, ऑडिटर ने ये भी बता दिया। New technology, standardize process, allow the control to be implemented mitigate, कि मतलब कोई भी ऐसा स्टैंडर्डाइज प्रोसेस बना दिया कि पहले मैनुअल करता था पूरा प्रोसेस, अब वो पूरा प्रोसेस एक स्टैंडर्ड कर दिया कि पहले ये होगा, पहले ये होगा, पहले ये होगा, पहले होगा, पहले होगा, फिर ये होगा, और वो सब कुछ ऑटोमेट कर दिया, पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर दिया कि अब एक क्लिक पे पूरा काम हो जाता है, दस जनों के पास जाने की जरूरत नहीं है। Save time cost and effort, सीधी बात है भाई, टाइम कॉस्ट वगैरह एफर्ट सब कुछ बच जाते हैं, अब सब कुछ ट्रांजेक्शन फटाफट एक क्लिक के अंदर हो जाता है नई टेक्नोलॉजी से। Comprehensive review of technology, technology को बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिवली रिव्यू करना पड़ेगा अपन को पूरा पूरा कि कहाँ कहाँ पे टेक्नोलॉजी अपने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को अफेक्ट कर रही है, क्या कर रही है, तो वो सब अपन को करना पड़ेगा, ठीक है। रिलायबल ओपिनियन मतलब मैं एज एन ऑडिटर मैं खुद भी एश्योर हो जाऊंगा कि कोई बंदा मैनुअल काम कर रहा है तो एरर की चांसेस है, मैनुअल काम कर रहा है तो एरर की चांसेस है, पर अब एक बार सिस्टम लगा दिया ना तो सिस्टम मैंने एक बार चेक कर लिया तो जिंदगी भर अब वो सही चलने वाला है। तो मेरे को भी एज एन ऑडिटर भी मैं मेरे को अच्छा लगेगा कि अब भाई आपने ऑटोमेटिक पूरा काम कर दिया तो मैनुअल एरर के चांसेस कम हो गए, तो मैं ओपिनियन ज़्यादा रिलायबल दे पाऊंगा, मैं रिलायबल ऑडिट रिपोर्ट दे पाऊंगा। इन्फॉर्म डिसीजन, ताकि ऑडिटी भी एक इन्फॉर्म डिसीजन ले सके जब भी टेक्नोलॉजी डाटा निकलेगा उसका। Digital strategy, future of a digital strategy, adopting new technology, AI robotic, मतलब अब अपन को न्यू डिजिटल स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी क्योंकि हर एक कंपनी हर एक कंपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोट वगैरह यूज ले रही है, तो अपन को उस हिसाब से ऑडिट करनी पड़ेगी। तो इसके ये फीचर्स हो गए। तो भाई कैसे फीचर को याद कैसे करना था अपन को, अपन को इसको याद करना था सर।
कि जैसे कोई भी कंपनी ने एसएपी लगाई, एसएपी लगाई, बहुत सारे मैनुअल टास्क थे, मैनुअल टास्क को, बहुत सारे मैनुअल टास्क को एक स्टैंडर्ड प्रोसेस में ला के उसको ऑटोमाइज करना था, कि स्टैंडर्ड प्रोसेस थे बहुत सारे, उसको ऑटोमाइज करना था, तो ठीक है ना। तो कोई भी नई टेक्नोलॉजी है, जैसे एसएपी अपन को याद रखना है कि कोई कंपनी नई एसएपी लगवा रहा है, एसएपी या फिर ऐसा कोई भी नया टूल लगा रहा है, तो कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी लाए स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमाइज करने के लिए, कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी लाए स्टैंड, कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी आए स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमाइज करने के लिए, कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी आए स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमाइज करने के लिए, ताकि टाइम और कॉस्ट सेव हो सके, बाकी ताकि टाइम और कॉस्ट सेव हो सके, ताकि टाइम एंड कॉस्ट सेव हो सके। तो अब एज एन ऑडिटर मैं उसका कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा कि वो टेक्नोलॉजी सही है या नहीं है। तो मैं एज एन ऑडिटर उस टेक्नोलॉजी का रिव्यू करूंगा ताकि मैं रिलायबल ओपिनियन दे सकूं उस टेक्नोलॉजी पे कि एसएपी भाई आपका सही है या नहीं, मैं उसका रिलायबल ओपिनियन दे सकूं। तो एज एन ऑडिटर मैं उसका कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा। पहले तो ये क्या करा मैनेजमेंट ने लगाई न्यू टेक्नोलॉजी लाई स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमाइज करने के लिए ताकि टाइम एंड कॉस्ट सेव हो सके। फिर एज एन ऑडिटर मैं उसका कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा कि एज एन ऑडिटर मैं उसका कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा और ओपिनियन दूंगा कि वो सही है या नहीं, और ओपिनियन दूंगा कि सही है नहीं है। फिर मैंने जैसे बता दिया सही है नहीं है, तो ऑडिटर अपना इन्फॉर्म डिसीजन ले लेगा, ऑडिटर अपना इन्फॉर्म डिसीजन ले लेगा, ठीक है। तो अब ये वाला दिक्कत पता है सर इन दो चैप्टर में क्या करी जो मैं आपको बोल रहा हूँ, डिजिटल ऑडिट वाले में और एक ईएसजी वाले में, इतने सारे पॉइंटर दे दिए, इतने सारे पॉइंटर दिए, पता ही नहीं पड़ा भाई क्या क्या याद करो, और ऐसे कोई भरोसा नहीं कुछ भी दे दे, इससे मुझे याद कराने में इस चैप्टर को टाइम लग जाएगा। हाँ चलो कोई बात नहीं, अब करेंगे है जो है ये। अब एडवांटेज क्या होगा न्यू टेक्नोलॉजी लाने का, एडवांटेज क्या होगा, और प्लस उस टेक्नोलॉजी की एक बार ऑडिट करा लो, उसका एडवांटेज क्या होने वाला है। लोअर कॉस्ट ऑफ ऑडिट, क्योंकि अब नई टेक्नोलॉजी आ गई, पर पहले क्या दस जने मैनुअल काम करते थे, दस जने का आप मैनुअल काम, मुझे मेरे को ऑडिट टीम भी बहुत ज्यादा चाहिए होती थी कि यार हर एक बंदा मैनुअल काम कर रहा है तो सबका काम एक एक करके सारा का सारा काम चेक करो। पर मेरे को अब डिजिटल ऑडिट मैंने कर ली कि इनका अब तो क्या ऑटोमेटिक सिस्टम आ गया, तो अब एसएपी ही पूरा काम करने वाला है, एसएपी पूरा काम, तो मेरे को बस एक बार एसएपी को देख लेना है, तो मेरा ऑडिट का टाइम भी तो कॉस्ट कम हो गया कि मेरे को दस जने चेक करने के लिए नहीं चाहिए, मुझे दस जने चेक करने के लिए चाहिए कि सारा काम चेक करो, तो मुझे केवल दो बंदे ही चाहिए, वो केवल एक बार टेक्नोलॉजी चेक कर लेंगे, टेक्नोलॉजी सही चले मतलब सारा काम अपने आप सही हो रहा है, तो मेरी ऑडिट की कॉस्ट भी कम हो जाएगी, ऑडिट की कॉस्ट भी कम हो जाएगी, इफेक्टिवनेस और इफिशियंसी तो बढ़ी जाएगी, अच्छी बात है भाई, सीधी बात है, नई टेक्नोलॉजी आएगी, पूरा प्रोसेस जो मैनुअल था उसको ऑटोमाइज कर देगा, आप सब कुछ अच्छा अच्छा चलेगा, जल्दी काम होगा, तो इफिशियंसी इफेक्टिवनेस दोनों बढ़ जाएगी, मतलब कम टाइम में अच्छा काम हो जाएगा, कम टाइम में अच्छा काम हो जाएगा। क्वालिटी मतलब कम टाइम में ऑडिट की क्वालिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि अब क्या बहुत सारा वॉल्यूम ऑफ डाटा पहले मुझे मैनुअली चेक करना पड़ता था, अब वो सब मेरे को पता पड़ गया कि भाई मैंने सिस्टम को चेक कर लिया। देखो पहले क्या दस तरह की रिपोर्ट बंदा मैनुअल बना था, तो मुझे दस की दस रिपोर्ट, दस के दस बैकग्राउंड, बार बार हर साल जितनी बार वो रिपोर्ट बनी सब चेक करना पड़ता था। पर अब क्या हो गया, मुझे पता है दसों बार वो रिपोर्ट इस एसएपी के थ्रू ही बनी है, तो मेरे को बस केवल एसएपी को चेक करना है कि सब कुछ सही बन, एसएपी सही है या नहीं, एसएपी सही तो सारी रिपोर्ट भी सही होगी। तो मेरे को क्या है, मैसिव डाटा वॉल्यूम डाटा में एक मतलब जो बड़ा बड़ा मैसिव डाटा होता है वो भी मैं क्विकली इवेल्युएट कर सकता हूँ। ऑडिट की क्वालिटी बढ़ जाएगी। रिस्क असेसमेंट, अब मेरा क्या काम रहेगा, क्योंकि अब मेरा क्या बाकी काम से फोकस हट गया, बाकी काम से फोकस हट गया, तो मैं अब रिस्क को अच्छे से असेस कर पाऊंगा बाकी जगह ध्यान लगा के कि अब डाटा वगैरह मिल गया सब कुछ, कि रिस्क किस जगह ज्यादा हो सकती है उस जगह मैं ज्यादा फोकस दूंगा, तो मैं रिस्क असेसमेंट अपना अच्छे से कर लूंगा। बेटर एनालिटिक्स, सीधी बात है ना यार, नई टेक्नोलॉजी आ गई तो एनालिटिक्स एनालिसिस में अच्छे से कर पाऊंगा, एक्सेल आ गया, पावर बीआई आ गया, चार्ट फ्रॉम वगैरह सब कुछ बता देगा, आजकल की हर एक तरीके से ट्रेंड बता देगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खुद डिटेक्ट कर देगा कि भाई यहाँ पे कोई तो गड़बड़ है, पहले हर हर साल सेल, हर महीने सेल पाँच सौ पाँच सौ पाँच सौ की हो रही थी, इस बार पचास लाख की सेल कैसे हो गई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खुद डिटेक्ट कर लेगा, एनालिटिक्स बहुत अच्छे से हो जाएगा, एनालिटिक बढ़ जाएगा, एनालिटिकल कैपेबिलिटी बढ़ गई, जैसे एआई खुद पता कर सकती है कोई भी फाइनेंशियल डाटा में फ्रॉड आया तो, तो ये सब हो जाएगा। तो डिजिटल ऑडिट से ये सब फायदा हो गया अपन को। तो ठीक है भाई, अब इसका एडवांटेज को अपन को कैसे याद करें भाई, कम पैसों में एंड कम टाइम में अच्छी ऑडिट हो जाएगी। अब जैसे डिजिटल ऑडिट मतलब नई टेक्नोलॉजी आई तो नई टेक्नोलॉजी के अपन को क्या फायदे हो रहे हैं, एडवांटेज क्या हो रहे हैं नई टेक्नोलॉजी के भाई, कम पैसों में कम टाइम में अच्छी ऑडिट हो जाएगी, कम पैसों में कम टाइम में अच्छी ऑडिट हो रही है, क्योंकि रिस्क मैं पहले से एनालाइज कर चुका हूँ, क्योंकि रिस्क मैं पहले से एनालाइज कर चुका हूँ, मतलब ऐसे भी लगाने के जो रिस्क थे ना मैं पहले से एनालाइज कर चुका हूँ भाई। कम टाइम में, कम रुपए में और कम टाइम में, कम पैसों में और कम टाइम में, कम रुपए मतलब लोअर कॉस्ट और कम टाइम में मतलब इफिशियंसी इफेक्टिवनेस, कम टाइम मतलब इफिशियंसी एंड इफेक्टिवनेस। तो कम पैसों में कम टाइम में, मतलब मैं ट्रिक बता रहा हूँ उसके मीनिंग कुछ और कुछ होता है, ये मैं पहले उनको समझा चुका हूँ ना, ये तो समझा दिया, अब ट्रिक का मेरा और कुछ मतलब होगा यहाँ पे ट्रिक याद कराने के लिए। कम पैसों में और कम टाइम में अच्छी ऑडिट की क्वालिटी होगी, कम पैसों में और कम टाइम में अच्छी ऑडिट हो जाएगी, अच्छी और बेटर ऑडिट क्वालिटी, कम पैसों और कम टाइम के अंदर अच्छी ऑडिट हो जाएगी, क्योंकि मैं रिस्क तो पहले से एनालाइज कर चुका हूँ, रिस्क तो मैं पहले से एनालिटिक कर सकता हूँ, रिस्क तो मैं पहले से एनालाइज कर चुका हूँ। तो कम पैसों में मतलब लोअर कॉस्ट के अंदर और कम टाइम में मतलब इफिशियंसी इफेक्टिवनेस कम में अच्छी है, मतलब तो कम पैसों में कम टाइम में बेटर ऑडिट क्वालिटी होगी, बेटर ऑडिट क्वालिटी होगी, क्योंकि मैं रिस्क तो पहले से एनालाइज कर चुका हूँ, रिस्क को पहले से एनालाइज कर चुका हूँ, इंप्रूव रिस्क असेसमेंट और बेटर एनालिटिक्स, ठीक है ना। तो ये अपना एडवांटेज हो गया। Consideration and challenge of audit, consideration and challenge of audit, digital audit का मतलब अपन लगा दिए, फायदे पढ़ लिया अपन ने, फीचर पढ़ लिया भाई, फीचर पढ़ लिया कि न्यू टेक्नोलॉजी लाए, स्टैंडर्ड प्रोसेस को ऑटोमाइज कर सके, जिससे टाइम एंड कॉस्ट सेव हो जाएगी, टाइम एंड कॉस्ट सेव हो जाएगी। अब मैं उसका कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करूंगा ताकि मैं उसका एक रिलायबल ऑडिट ओपिनियन दे सकूं, ताकि सामने वाला ऑडिट ही उस पर एक इन्फॉर्म डिसीजन ले सके। यहाँ पे अपन इसका एडवांटेज पढ़ लिया कि कम पैसों में कम समय के अंदर अच्छी ऑडिट हो जाएगी, क्योंकि मैं रिस्क में पहले से एनालाइज कर सकूँ। अब उसकी कुछ डिजिटल ऑडिट मतलब नई टेक्नोलॉजी ला रहे हैं, नई एसएपी ला रहे हैं, या ऐसा कुछ भी नए सॉफ्टवेयर लगा रहे हैं, तो हर के बूंस एंड बेंस, तो जैसे नए सॉफ्टवेयर वगैरह ला रहे हैं, तो सीधी बात है कोई वायरस आ जाएगा, या फिर दस जनों को जॉब से निकालना पड़ेगा, या फिर पहले बंदों को मैनुअल, बहुत पुराने पुराने अकाउंटेंट रख रखे, बहुत पुराने पुराने अकाउंटेंट को अब तो मैनुअल काम करने की आदत है, अब उनको कहाँ एसएपी वगैरह चलाना सिखाएंगे, कहाँ पूरी डिजिटल चीजें सिखाएंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिखाएंगे, नए नए अलग अलग तरह के भयंकर भयंकर टेक्नोलॉजी आ गई, तो कैसे कहाँ सिखाएंगे उन लोगों को। तो बहुत सारे चैलेंजेस भी आते हैं भाई, सीधी बात है। तो आपको ये चीजें दिमाग में रख, क्या चीजें ध्यान में रखनी है कि चैलेंज क्या क्या हो सकते हैं डिजिटल ऑडिट के। तो कभी भी आपको ऑटोमाइजेशन करना है, कोई भी चीज को ऑटोमाइज करना है, तो ये चीज ध्यान में रखनी है। चेंज डिफिकल्ट होता है, हर एक इंसान के लिए चेंज डिफिकल्ट होता है भाई, सीधी बात है।
हर एक इंसान के लिए चेंज डिफिकल्ट होता है। पहले दस सालों से सेम बंदा काम करते आ रहा है, यार कहाँ नई चीज सीख के कहाँ नया वापस से काम करूँ, अभी हाथ सेट हुआ हुआ है ना उस पर, तो हर चीज के लिए। तो अब ये चीज हमेशा चेंज हमेशा डिफिकल्ट होता है, तो ये बात कभी अंडर एस्टिमेट करना। Plus target the right process, एक राइट प्रोसेस चुनो को आपको किस चीज को ऑटोमेशन करने की जरूरत है। आप हर किसी को ऑटोमेट मत करने बैठो, किस चीज को पहले समझो कि यार इस चीज के अंदर मैनुअल चांसेस एरर ज्यादा है, या इसकी मैं क्वालिटी बढ़ा सकता हूँ, इंप्रूव कर सकता हूँ कोई नया ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर लाके, तो किस प्रोसेस को मैं ऑटोमाइज कर सकता हूँ। तो जिस भी प्रोसेस को ऑटोमाइज कर सकता हूँ पहले उसका स्टैंडर्ड बनाओ, पहले उसका एक मतलब ऑटोमाइज करने के पहले पहले उसका स्टैंडर्ड बनाओ कि तुम चाहते क्या हो, कि पहले कैसा काम हो क्या हो। पहले माइंड मैप बनाओ, हाथों से लिखो कि पहले ये होना चाहिए, फिर ये होना चाहिए, फिर ये होना चाहिए, पहले ये होना, एक स्टैंडर्डाइजेशन सेट करो, पहले स्टैंडर्डाइज सेट करो, उसके बाद ऑटोमेशन कर लिया। तो स्टैंडर्डाइज करो बिफोर ऑटोमेशन, पहले स्टैंडर्ड एक प्रोसेस बना लो, उसके बाद आप स्टैंडर्ड प्रोसेस को किसी कंसल्टेंट को दे दो, जो भी आईटी का कंसल्टेंट है कि भाई ऐसा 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 होना चाहिए, अब तो ये तेरी बना के दे दे हमको ऐसा सॉफ्टवेयर। पहले देखो कि बेनिफिट क्या होगा, पहले क्या देखना पड़ेगा आपको कौन कि बेनिफिट क्या होगा ऑटोमाइज करने का, कि मैं क्या बेनिफिट चाहता हूं ऑटोमाइज करने से, कि मैं इसको ऑटोमाइज कर मेरी कॉस्ट सेव हो जाएगी, या फिर ये काम और अच्छे से होगा, क्वालिटी बढ़ जाएगी, या फिर कॉस्ट कम ज्यादा होगी। तो बेनिफिट क्या होगा तुमको पहले ये सोच के रखो कि ऑटोमाइज करने के बाद पहले बेनिफिट क्या होगा। तो ये सब चीजें कंसिडरेशन में आ रही है कि क्या कंसिडरेशन है, कि आप कभी भी ऑटोमेशन करने की सोच रहे हो तो पहले यही चीजें सोच लो। Not a standalone solution, केवल कोई एक पार्ट को डिजिटल करना मतलब ऐसा ऑटोमेशन नहीं है, बहुत सारे चीजों को लिंक करना पड़ेगा ऑटोमाइज करना है तो ये स्टैंडर्ड सॉल्यूशन नहीं हो सकता। प्लस सिक्योरिटी रिस्क तो है ही होगी, आप कुछ भी चीज ऑटोमाइज कर रहे हो, ऑनलाइन कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, हैकर आके आपका डाटा चुरा सकते हैं, कोई भी आईडी पासवर्ड डाल के बिना आईडी पासवर्ड को आपको हैक कर सकता है, ऐसे बहुत सारे एंटीवायरस वायरस आ सकते हैं, तो ये चीजों में तो आपको रिस्क तो हमेशा होगी ही होगी, ठीक है। तो ये चीजें आप पहले ही ध्यान में रख लेना, आप कभी भी आप ऑटोमाइज कर रहे हो आपके कोई ऑर्गेनाइजेशन को, तो ये चीजें आप पहले ही ध्यान में रख लो, भाई ये चीजें हमारे ऑर्गेनाइजेशन में दिक्कत आ सकती है। तो इसको याद कैसे करना है भाई, क्या चैलेंजेस आ सकते हैं भाई। माना कि चेंज डिफिकल्ट है, माना कि चेंज डिफिकल्ट है, मानो सब मानते हैं चेंज डिफिकल्ट है, पर अगर सही प्रोसेस पे, पर अगर सही प्रोसेस पे लगाया ना तो बहुत बेनिफिट है। माना कि ऑटोमेशन के लिए वैसे माना कि यार बहुत बहुत डिफिकल्ट है चेंज, पर अगर सही प्रोसेस पे लगाया तो बहुत बेनिफिट है, बहुत बेनिफिट है। पर सामने वाला बोलेगा क्या बेनिफिट, मैं मैं उसको समझा रहा हूँ कि भाई माना कि चेंज डिफिकल्ट है, मेरे पुराने अकाउंटेंट को समझा रहा हूँ, मेरे पुराने अकाउंटेंट को समझा रहा हूँ माना कि चेंज डिफिकल्ट है, पर सही प्रोसेस पे अपन ने ऑटोमेशन लगा लिया ना तो बहुत बेनिफिट, तो बहुत बेनिफिट, सही प्रोसेस पे ऑटोमेशन लगा। तो सामने वाला बोल रहा है ए क्या बेनिफिट है, ए क्या बेनिफिट है, सिंगल सॉल्यूशन तो है नहीं, सिक्योरिटी रिस्क भी होगी सर, हर कोई आके डाटा आपका चोरी करके ले जाएगा, ऑनलाइन है पूरा का पूरा डाटा, ए क्या बेनिफिट है, कोई सिंगल सॉल्यूशन तो है नहीं, सिक्योरिटी रिस्क भी होगी। तो मैं उसको समझा रहा हूँ, मुझे काउंटर आर्ग्यूमेंट दे रहा है, तो चैलेंजेस वगैरह यही तो आ रहे हैं, मैं उसको समझा रहा हूँ और मुझे काउंटर आर्ग्यूमेंट दे रहा है। ऐसे अपन को याद करना है। मैं बोल रहा हूँ माना कि चेंज डिफिकल्ट है, पर अगर सही प्रोसेस पे, सही प्रोसेस पे अपन ने लगाया ना, सही प्रोसेस पे, प्रोसेस रिलेटेड दो पॉइंट है, तो बहुत बेनिफिट, तो बहुत बेनिफिट है।
तो मैं उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि माना कि चेंज डिफिकल्ट है पर सही प्रोसेस पे लगाया, राइट प्रोसेस पे, राइट प्रोसेस पे और प्रोसेस इंटरेस्ट पे, माना कि चेंज डिफिकल्ट है पर अगर सही प्रोसेस पे लगाया ना तो बहुत बेनिफिट, तो बहुत बेनिफिट है, सही प्रोसेस पे लगाया तो बहुत बेनिफिट है। बोला क्या क्या बेनिफिट है, क्या बेनिफिट है, कोई स्टैंडअलोन सॉल्यूशन तो है नहीं, आपका डाटा और चोरी हो जाएगा, सिक्योरिटी रिस्क है। कोई स्टैंडअलोन सॉल्यूशन तो है नहीं, आपका डाटा और चोरी हो जाएगा, सिक्योरिटी रिस्क है, आपका डाटा और चोरी हो जाएगा, सिक्योरिटी रिस्क है भाई, ठीक है ना। तो ये वो इसको मैंने उसको समझाया, उसने मुझे समझाया, तो ये अपन को ऐसे याद रखना। Auditor will obtain an understanding of management implementation and oversight new technology area including the following। तो मतलब ऑडिटर को ना अंडरस्टैंड करना है मैनेजमेंट ने जो भी नई टेक्नोलॉजी लगाई, कैसे लगाई, तो उसको क्या क्या चीजें अंडरस्टैंड करनी, क्या क्या चीजें अंडरस्टैंड करनी है ऑडिटर को, कि जब भी कोई मैनेजमेंट नई टेक्नोलॉजी लगा रहा है, क्या क्या कर रहा है, तो ऑडिटर को क्या चीजें दिमाग में रखनी है, भाई ऐसे भी लगा रहा है जब भी क्या कर रहा है, कि भाई मुझे बस सीधी बात है, मुझे देखना है internal control system and process सही है, internal control system and process सही है, क्या देखना है as an auditor, internal control system and process सही है, internal control system and process सही है, internal control system and process की अंडरस्टैंडिंग लेनी, मतलब internal control system and process सही है, internal control system and process सही है। तो मुझे क्या देखना है, internal control system and process सही है, internal control system and process सही है। तुम गोला मार लो, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम एंड प्रोसेस सही है, ट्रिक है, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम एंड process सही है, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम प्रोसेस सही है। तो भाई मुझे ये देखना है कि भाई जो भी न्यू टेक्नोलॉजी लाई वो मेरे इंटरनल कंट्रोल, जो ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनल कंट्रोल लगा रखा है उस पर कहाँ कहाँ पे इंपैक्ट करेगी। कि आप पहले तो मैनुअल काम होता था पीओ को अप्रूव करने का, फिर टेंडर को चेक करने का कि कहाँ पे कम ज्यादा प्राइस है, क्या है, एंटीवायरस है नहीं है, फलाना, मतलब सब कुछ पहले तो मैनुअल काम होता था। अब हम न्यू टेक्नोलॉजी ले आए कि अब सब कुछ एक एक क्लिक के अंदर काम होगा, सब कुछ उसके अंदर होगा, तो आपके इंटरनल कंट्रोल जो भी थे वो कहाँ कहाँ पे अफेक्ट हो जाएंगे, न्यू टेक्नोलॉजी से इंटरनल कंट्रोल कहाँ कहाँ पे अफेक्ट हो जाएंगे ऑडिटर को वो समझना पड़ेगा। प्लस जो भी जो भी आपकी changes in the way of entity development maintain करो वेदर कि मतलब जो भी नई आप जो चीज लाए हो ना, मतलब नया जो सिस्टम लाए हो, तो वो जो भी उसके उसके अगेंस्ट क्या नए रिस्क आ सकते हैं और नए रिस्क पे क्या कंट्रोल चाहिए। नया रिस्क आ सकते हैं कि जो भी आप नए, एक तो आपके इंटरनल कंट्रोल पे क्या इंपैक्ट आएगा, प्लस जो भी इंपैक्ट आया, मतलब जो भी आपने नया सिस्टम लगाया उससे क्या क्या नए रिस्क और नए कंट्रोल आपको चेंज होंगे। जो भी आपने सिस्टम लगाया ना तो उस पर क्या क्या new risk and new control चाहिए होंगे, मतलब इसकी वजह से ये, ये नए रिस्क आ जाएंगे कि आपने जैसे पहले तो मैनुअल काम था तो ठीक था, अब आपने नया लगा दिया, आपने सब कुछ प्रोसेस इंटरनेट से लिंक कर दिया, इंटरनेट से लिंक कर दिया तो वायरस कभी भी आ सकते हैं, तो नई रिस्क क्या हो गई, वायरस आना। कंट्रोल क्या चाहिए होंगे, एंटीवायरस लगाओ। तो आप जब पहले तो क्या देखना था कि आपके इंटरनल कंट्रोल को कहां कहां पे इफेक्ट करेंगे, फिर इसकी वजह से क्या क्या नई रिस्क आ जाएगी और क्या क्या उसके लिए न्यू कंट्रोल चाहिए होंगे। फिर न्यू एक्टिविटी और चेंज इन द एग्जिस्टिंग, कि आपके कोई भी प्रोसेस जो भी आपके अब मतलब आपने नया चीज लिया है तो आप कोई नया सिस्टम लिया है तो पहले वाला प्रोसेस आपका सेम काम नहीं करेगा ना, आपको प्रोसेस भी बदलने पड़ेंगे कि पहले ये होता था, ये होता था, अब ये होगा, अब ये होगा। तीन जनों की रिक्वायरमेंट ही नहीं है वहां पे, उसकी अगर टेक्नोलॉजी आ गई, केवल दो जनों की रिक्वायरमेंट है, तो आपका पूरा प्रोसेस भी बदल गया, तो आपका पूरा प्रोसेस भी बदल दिया।
तो ऑटोमाइजेशन हो गया मैनुअल टास्क का, स्टाफिंग लेवल पे इंटरनल कंट्रोल, तो आपका पूरा प्रोसेस ही बदल जाएगा न्यू टेक्नोलॉजी से। तो ऑडिटर को ये सब समझना पड़ेगा कि इंटरनल कंट्रोल पे कहाँ कहाँ चेंज आएगा, न्यू रिस्क न्यू कंट्रोल कहाँ कहाँ हो सकते हैं, प्रोसेस कहाँ कहाँ पे चेंज हो सकते हैं। तो मुझे क्या समझना है, internal control system and process, internal control system and process, internal control पे क्या इफेक्ट आएगा, न्यू सिस्टम की वजह से न्यू रिस्क और न्यू कंट्रोल क्या रहेगा, और कौन कौन से प्रोसेस, कौन कौन से प्रोसेस पे क्या क्या चेंज हो जाएंगे नई टेक्नोलॉजी की वजह से, कौन कौन से प्रोसेस चेंज होंगे, ऑडिटर ये सब समझेगा ऑडिट के लिए, ठीक है ना। तो ये भी हो गया अपना। ऑडिटिंग डिजिटली, ऑडिटिंग डिजिटली अभी अपने ऊपर पढ़ा था कि नया एसएपी लगाया तो उसका एसएपी की ऑडिट करनी है। अब यहाँ पे वहां पे तो क्या ऑर्गेनाइजेशन ऑटोमेट हो रही है, तो भाई ऑर्गेनाइजेशन जब ऑटोमेट हो रही है, ऑर्गेनाइजेशन नए नए टूल ला रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ला रही है, एसएपी ला रही है, नए से नए ला रही है, तो मैं ऑडिट करने वाला पुराने जमाने का ऑडिटर तो नहीं रह सकता। तो अब बोलते हैं भाई ऑडिटर तुझे भी नई डिजिटल टेक्नोलॉजी ऑप्ट करनी पड़ेगी, ऑडिट करने के लिए तुझे भी नए नए सॉफ्टवेयर यूज लेने पड़ेंगे, कार्ड जो होते हैं कंप्यूटर असिस्टेड टेक्निक, तू भी नया नया माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल यूज ले, पावर बीआई यूज ले, केएमआई यूज ले, मतलब फलाने का जो भी नए नए टूल्स होते कि वो फ्रॉड ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर ले टूल्स, मेरे को डाटा डालना है वो सब कुछ रिकंसाइल ऑटोमेटिक चल ले। जैसा बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं कि आप ट्रायल बैलेंस उस सॉफ्टवेयर में अपडेट कर लो और जितने भी आपके लेजर्स है, जितने भी लेजर्स है वो सारे उसके अंदर अपडेट कर लो, तो ट्रायल बैलेंस और लेजर को चेक कर लेगा, प्लस लेजर के साथ सारी बैलेंस शीट भी चेक कर लेगा। तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं कि आप सब चीजें अपलोड कर लो, वो सब रिकंसाइल कर लेगा कि हाँ भाई सही है, सारे डाटा मैच हो रहे हैं इससे लेजर से ट्रायल बैलेंस से। ऐसे बहुत सारी चीजें सॉफ्टवेयर आती है। या फिर पावर बीआई आती है, आपको ग्राफिकल प्रेजेंटेशन दे देगा, डाटा उधर डाल दो ग्राफिकल प्रेजेंटेशन दे देगा आपको पूरे के पूरे डाटा की कि भाई सेल्स पहले इतनी इतनी इतनी, इस बार टर्नओवर इतना, इस बार असेट इतना है, तो यहाँ पे गलती हो सकती है, सब कुछ ऐसे चार्ट फॉर्मेट वगैरह के अंदर दे देगा। तो वो नई नई टेक्नोलॉजी यूज आप ऑडिट करने के लिए। तो using of advancement in technology, आपको ऑडिट करते हो एडवांस टेक्नोलॉजी यूज लो ताकि इफेक्टिव और इफिशिएंट वे में ऑडिट हो जाए, मतलब अच्छी तरीके से कम टाइम में, अच्छी तरीके से कम टाइम में इफेक्टिव और इफिशिएंट ऑडिट हो जाए आपकी, ठीक है ना। तो न्यू टेक्नोलॉजी हेल्प करेगी आपको कैप्चर डाटा करने में, प्रोसेस को ऑटोमाइज करने के लिए। पहले दस आर्टिकल को बिठा रखा था, एक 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 चीज चेक करते हैं, आपको सॉफ्टवेयर लिया उस वजह दस आर्टिकल की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक सॉफ्टवेयर लगा दो डायरेक्टली, तो आपका ऑटोमेट हो जाएगा पूरा प्रोसेस, वो एनालाइज भी कर लेगा इन्फॉर्मेशन प्लस सॉफ्टवेयर क्लाइंट की। आजकल बहुत अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर आ गए सब करने के लिए। तो ऑडिटर से क्या एक्सपेक्टेशन है, ऑडिटर से क्या एक्सपेक्टेशन रहेगी भाई? ऑडिटर से बस ये एक्सपेक्टेशन रहेगी जहां जहां पे भी आपको टेक्नोलॉजी की जरूरत पड़ रही है, मतलब कि आपको नहीं आती हो टेक्नोलॉजी तो किसी एक्सपर्ट को हायर करने की जरूरत है क्या, किसी एक्सपर्ट को हायर करने की जरूरत है क्या। मतलब जहां जहां पे भी सामने वाला, समझो सामने वाला क्लाइंट बहुत भयंकर भयंकर सॉफ्टवेयर यूज ले, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, समझो कोई टेस्ला की ऑडिट करने चले गया, टेस्ला की ऑडिट, टेस्ला में तो रोबोट हो रहा है, सब कुछ है, तो आपको देखना पड़ेगा रोबोट सही डाटा प्रोसेस कर रहा नहीं कर रहा। अब टेस्ला ने तो पता लगा अकाउंटेंट भी रोबोटिक रख रखे है, सॉफ्टवेयर सब कुछ डाटा डालो, एक्चुअल परचेज इनवॉइस चढ़ाओ, परचेज इनवॉइस से ऑटोमेटिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन रहा है, मतलब सब कुछ ऑटोमेटिक करेगा। तो अपन को तो इतनी चीज नॉलेज ही नहीं भाई जितनी वहां पे भाई साहब इलोन मस्क को है, अपन को नहीं आता तो उसके बराबर को किसी को रखना पड़ेगा ना कि भाई तू एक्सपर्ट को रखना पड़ेगा, अपन को नहीं आता तो किसी एक्सपर्ट को रखेंगे। एज एन ऑडिटर मैं एक्सपर्ट करूंगा कि भाई मेरे को इतनी टेक्नोलॉजी की इतनी है मेरे को नॉलेज भाई, तो मेरे को एक्सपर्ट रखना पड़ेगा कि इनका जो भी सॉफ्टवेयर डिजाइन हुआ हुआ है काम करने के लिए वो सॉफ्टवेयर सही से काम तो कर रहा है ना। हो सकता है सॉफ्टवेयर में बहुत बार बग हो, अपन डाल रहे परचेस का अमाउंट पाँच लाख, वो पकड़ रहा हो पचास हज़ार सॉफ्टवेयर का अमाउंट, सॉफ्टवेयर में कोई बग हो या फिर उसका क्लासिफिकेशन गलत बचा रहा हो, सॉफ्टवेयर में बहुत सी गलतियाँ हो सकती है ना, तो वो सब चीज़ें चेक करने के लिए तो मुझे देखना पड़ेगा कि ऑडिट टीम को क्या एक्सपर्ट रखने की जरूरत है क्या, जिसके पास राइट लेवल ऑफ, जिसके पास एक्सपर्ट हो उस टेक्नोलॉजी के लिए, जैसे robot process automation, AI, blockchain, ये बातें पढ़ेंगे अपन। Automate the enhance existing process, भाई मुझे भी एक तो एक्सपर्ट रखने की जरूरत है क्या, पहले मैं देखूंगा, प्लस मुझे भी नई नई टेक्नोलॉजी लानी है ताकि मैं एग्जिस्टिंग प्रोसेस हो, मेरे एग्जिस्टिंग प्रोसेस ऑडिट करने के अब उनको मैं भी ऑटोमाइज कर सकूँ। मैं भी पुराने जमाने जैसे पन्ने पलट पलट के ऑडिट नहीं करूंगा, एक एक चीज़ें खुद टिक टिक करके चेक कर रहा हूँ, मैं खुद हाथों से चार्ट बना रहा हूँ, ऐसा नहीं भाई, ऐसा नहीं कर सकता। अब मुझे भी नई एग्जिस्टिंग प्रोसेस लानी पड़ेगी। इवॉल्विंग स्कोप ऑफ ऑडिट, अब मुझे स्कोप ऑडिट में पहले मैं प्लानिंग प्लानिंग करता था ना, ऑडिट की प्लानिंग कर रहा हूँ कि पहले ये करना है, ये कवर करना है, फिक्स असेट कवर करनी है, लाइबिलिटी कवर करनी है, रेवेन्यू कवर करना है। अब मुझे वहां पे एक और डालना पड़ेगा कि टेक्नोलॉजी भी कवर करनी है, टेक्नोलॉजी भी कवर करनी है और किस तरीके से कवर करनी है, मेरे को कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करनी है, क्या करनी है, वो स्कोप ऑडिट में मुझे ये भी डालना पड़ेगा। ठीक है, तो ऑडिटर से क्या एक्सपेक्टेशन रखना है आपको इस जमाने के अंदर कि भाई वो एक्सपर्ट को इन्वॉल्व करे, अपने एग्जिस्टिंग प्रोसेस को ऑटोमेट करे और स्कोप ऑफ ऑडिट के अंदर वो डाले टेक्नोलॉजी। की फीचर एडवांटेज क्या होंगे कि भाई मैं मैं ऑडिट करते हूँ नए नए डिजिटल टूल्स यूज लूंगा, तो एडवांटेज क्या होंगे भाई, अगर मैं नए टूल यूज ऑडिट करते हो तो जल्दी जल्दी काम हो जाएगा, क्योंकि ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ऑटोमेशन से फटाफट काम हो जाएगा, जल्दी जल्दी काम हो जाएगा। मैं आर्टिकल वगैरह करूंगी ना, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, मतलब आदमी तो इनएफिशिएंट होते हैं, ऑटोमेशन से फटाफट काम हो जाएगा, ऑडिट क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाएगी, ऑटोमेशन से फटाफट काम हो जाएगा, ऑडिट क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाएगी, ऑडिट क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाएगी, रिस्क सारी ट्रांसपेरेंट होगी। अब रिस्क सारी ट्रांसपेरेंट होगी, अब रिस्क सारी ट्रांसपेरेंट होगी, सॉफ्टवेयर ढूंढ के दे देगा सारी के सारी रिस्क, तो रिस्क सारी ट्रांसपेरेंट होने वाली है। तो ठीक है ना भाई। तो भाई ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, फर्स्ट पॉइंट ये होगा, सेकंड वाला ये होगा, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ऑटोमेशन से ऑडिट क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाएगी, ऑटोमेशन से ऑडिट क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाएगी, क्योंकि रिस्क अब क्योंकि अब रिस्क सारी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, रिस्क सारी रिस्क सारी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, क्वालिटी हो गई, ठीक है ना। ऑटोमेशन से भाई साहब देखो, ऑटोमेशन से अपन क्या रिस्क, सॉरी ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, तो भाई ह्यूमन पे डिपेंडेंसी कम हो जाएगी, ह्यूमन पे अपन डिपेंडेंस कम रहेंगे, अब सारी टेक्नोलॉजी पे डिपेंड होंगे, क्योंकि ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, टेक्नोलॉजी से इफिशियंसी बढ़ जाएगी, फटाफट काम होगा अब टेक्नोलॉजी से, अपन को इतना दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा। तो ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, टेक्नोलॉजी ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं। अब ऑटोमेशन से ऑटोमेशन से ऑडिट क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाएगी, ऑटोमेशन से। अब भाई पूरा का पूरा काम ऑटोमेटिक हो गया तो मैनुअल डाटा एक्सट्रैक्ट करना, मैनुअली चेक करना, मैनुअल एरर होना बहुत कम हो जाएगी ये सारी चीजें। तो मैन ह्यूमन ओ सॉरी ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, तो हम मैनुअल तो मैं ऑटोमेशन लगा लूंगा, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं तो ऑटोमेशन लगाया, तो उस वजह से मेरी ऑडिट की क्वालिटी इंप्रूव हो गई, उसमें से ऑडिट की क्वालिटी इंप्रूव हो गई क्योंकि रिस्क भी ट्रांसपेरेंट हो गई, क्योंकि अब रिस्क भी ट्रांसपेरेंट हो गई तो इंप्रूव ऑडिट की क्वालिटी इंप्रूव हो जाएगी। क्योंकि पहले मेरे को क्या सैम्पलिंग करनी पड़ती थी, अभी भी ऐसे सैम्पलिंग ही करते हैं, दस लाख इनवॉइस में दस लाख चीज़ें एक साथ चेक नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मुझे मैनुअल चेक करनी पड़ेगी, पर कोई ऐसा ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर लगा दिया कि दस लाख चीज़ें मुझे दस लाख लेजर वहाँ पर अपलोड करने हैं सॉफ्टवेयर में, वो सब कुछ चेक करके दे देगा, तो भाई मैं सैम्पलिंग से पूरा फुल पॉपुलेशन की तरफ बढ़ सकता हूँ ना, पूरा का पूरा। तो ये ये सैम्पलिंग से फुल पॉपुलेशन भी बढ़ सकता हूँ, तो मैं ऑडिट टीम के एनालिसिस कर सकती है मेन काम के अंदर, मेन काम पे फोकस करो, क्लेरिकल काम मत करो। तो ऑडिट की क्वालिटी इंप्रूव हो गई क्योंकि रिस्क सारी ट्रांसपेरेंट हो गई, रिस्क सारी ट्रांसपेरेंट हो गई। अब वही बेटर रिस्क असेसमेंट मतलब अब ऑडिटर ना फोकस कर सकता है रियल चैलेंजेस पे, मैनुअल काम तो उसने ऑटोमाइज कर दिया, मैनुअल चीज, अब उसको मेन काम पे फोकस करना है। ट्रांसपेरेंसी बढ़ गई, सारी की सारी ट्रांसपेरेंसी बढ़ गई कि अब टेक्नोलॉजी आ गई ना, टेक्नोलॉजी में ऑडिट ट्रेल आता है। ऑडिट ट्रेल का मतलब क्या होता है? ऑडिट ट्रेल का मतलब होता है कि पहले एक काम करा था ना, कोई भी एंट्री पास करी, समझो जनरल एंट्री पास करी, किसी ने भी जनरल एंट्री पास करी, तो कब इस जनरल एंट्री की कौन सी डेट क्या थी, किस बंदे ने पास करी, इसको कब मॉडिफाई करी, इसको कब डिलीट करी, इसको कब वापस से रीपास करी, हर एक चीज़ का लॉग बनता आ रहा है कि पहले सिस्टम में ये हुआ, फिर ये चेंज हुआ, फिर ये चेंज हुआ, फिर ये चेंज हुआ, हर एक चीज़। तो कभी भी अगर मैनुअल, कभी भी कोई ऑडिटर, ऑडिटी जो ऑडिट करवा रहा है रिलायंस लिमिटेड, अगर कोई घपला करे ना ऐसे कि एंट्री को डिलीट मार रहा है, कर रहा है, मॉडिफाई कर रहा है, तो अपन सब लोग चेक कर सकते हैं कि भाई ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ। ये ऑडिट लॉग होता है, ऑडिट ट्रेल भी बोलते हैं जिसको, ठीक है ना भाई। तो इसके एडवांटेज क्या होने वाला है भैया? एडवांटेज होने वाला है कि मैं डिजिटल टेक्नोलॉजी लिया है ना ऑडिट करने के लिए, तो भाई ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, तो ह्यूमन पर अपनी डिपेंडेंसी कम हो जाएगी क्योंकि तो इनएफिशिएंट होते हैं, मतलब यहाँ पे एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। ह्यूमन तो इनएफिशिएंट होते हैं, तो मैं ऑटोमेशन कर दूंगा, तो मैं ऑटोमेशन कर दूंगा, तो मैं ऑटोमेशन कर दूंगा, इससे मैनुअल एरर का काम हो, तो इसमें ऑडिट की क्वालिटी बढ़ जाएगी, ऑडिट की क्वालिटी बढ़ जाएगी क्योंकि रिस्क रिस्क अब साइड ट्रांसपेरेंट हो गई, रिस्क अब साइड ट्रांसपेरेंट हो गई, बेटर रिस्क असेसमेंट और increase transparency, better risk assessment and increase transparency. Consideration in auditing digitally. अब आपको ऑडिट, अब आपको डिजिटल ऑडिट करनी है, मतलब सॉरी डिजिटल तरीके से ऑडिट करनी है, डिजिटल टॉपिक के ऊपर वाला तरीके, ऊपर वाला था, डिजिटल तरीके से ऑडिट करनी है, तो आपको क्या क्या ध्यान रखना पड़ेगा, क्या क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई मेरे को ये सब चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है, कौन सी टेक्नोलॉजी मुझे चाहिए, और मेरे पास जो बंदे हैं, मैं डिजिटल ऑडिट तो कर रहा हूँ, मेरे पास पड़े पुराने जमाने के सीए, बहुत पुराने पुराने दस दस बीस बीस तीस तीस साल पुराने वाले, उनको तो डिजिटल चीज़ें आती नहीं, तो मैनुअल काम करना आते हैं, तो मुझे बंदों को अपस्केल भी करना पड़ेगा क्या, तो मुझे क्या देखना पड़ेगा कि यार मेरे को डिजिटल ऑडिट करने के लिए कोई भी सॉफ्टवेयर आ रहा हूँ ना, तो यार मुझे देखना पड़ेगा क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है, क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है यार, ये ये प्रॉब्लम आ सकती है, और मुझे कौन से सॉफ्टवेयर की जरूरत है, क्योंकि डिजिटल ऑडिट के लिए भी हजार तरह का सॉफ्टवेयर आता है, आपको कौन सा यूज लेना है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल यूज लेना है, पावर बीआई यूज लेना है, फलाना क्या यूज लेना है, तो मेरे को मेरे लिए कौन सा सॉफ्टवेयर सूटेबल होगा, ये चीज सोचनी पड़ेगी। क्या मैं जो भी सॉफ्टवेयर आ रहा हूँ मेरे बंदों को चलाना आएगा क्या, वो मेरे बंदों को चलाना आएगा क्या, तो भाई मुझे देखना पड़ेगा क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है नई टेक्नोलॉजी टूल के अंदर, क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है और उससे मेरे को क्या क्या बेनिफिट होगा, क्या क्या बेनिफिट होगा।
कौन सी टेक्नोलॉजी चाहिए, कौन सी टेक्नोलॉजी चाहिए, क्योंकि नंबर ऑफ टूल्स मार्केट के अंदर अवेलेबल है बहुत सारे वेंडर के, तो कौन सा सॉल्यूशन मेरे वाले मेरे वाले ऑडिटर मतलब मेरी ऑडिट फर्म के लिए सही है, पीडब्ल्यूसी के जो भी हो, तो मेरी ऑडिट फर्म के लिए कौन सा वाला सही रहेगा सॉफ्टवेयर, वो चूज करना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ मुझे कंसिडर करनी पड़ेगी, क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है, कौन सा सॉफ्टवेयर मुझे चाहिए होगा, मैं जो भी सॉफ्टवेयर ला रहा हूँ मेरे बंदों को चलाना आएगा क्या, तो उनको अप स्किल करना पड़ेगा, उस बंदों को अप स्किल करना पड़ेगा कि उस टेक्नोलॉजी को कैसे चलाना है, उसको ट्रेनिंग डेवलपमेंट मुझे देना पड़ेगा। अब एक लास्ट वाला पॉइंट अलग से याद रख लेना कि रेंज ऑफ ऑटोमेटेड सॉल्यूशन, कि बहुत सारे तरह के ऑटोमेटेड सॉल्यूशन अवेलेबल है मार्केट के अंदर, बहुत कम सोफिस्टिकेटेड से हाई सोफिस्टिकेटेड, मतलब बहुत कॉम्प्लेक्स से लेकर कम कॉम्प्लेक्स तक। कोई माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, कोई जाके हायर देन के एक्सेल बी भी है हायर सॉफ्टवेयर में, तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर है मुझे। तो मुझे ना मेरे रिपीटेटिव टास्क को ऑटोमेट करना है, और क्या मैं रिपीटेटिव टास्क मुझे नहीं करना है, वो सॉफ्टवेयर करके दे दे, तो उसके लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर है, मतलब बहुत सारे रेंज के सॉफ्टवेयर है। रेंज दे रखी किस किस तरीके के, आपको क्या करना है, मैक्रोस लगाने हैं, बीपीए लगाना है, आरपीए लगाना है, आईपीए लगाना है। इसको मैं थोड़ा थोड़ा सा बता देता हूँ तुमको क्या क्या होता है। ये मैक्रोज होता है rule based automation. Rule based automation क्या होता है, मैक्रोज कि अपन ने कोई स्टैंडर्ड प्रोसेस डिफाइन कर दिया कि पहले तुझे यहाँ पे क्लिक करना है, जैसे एक्सेल के अंदर मैक्रोज होता है, किसने यूज दिया तो पहले तुझे इस सेल माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, यहाँ पे कैलकुलेशन दे रखी है, कोई भी कैलकुलेशन मेरे को बार बार करनी है, पहले इसको ऐड कर रहा हूँ, फिर मैं इसको ऐड कर रहा हूँ, फिर मुझे ये लाना है, फिर ये जो भी आएगा उसको डिवाइड बाय ट्वेंटी करना है, फिर ये जो भी आएगा इसको मुझे मल्टीप्लाई बाय एट्टी करना है। ये मैंने बार बार मैनुअल करना पड़ रहा है मुझे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में। अब मैं क्या करूँगा, इसका एक रूल बेस्ड सेट कर दूंगा कि यहाँ पे जो भी फिगर होगा ना, तुझे अब एक रूल बना दिया, पहले ये ऐड होगा, फिर ये ऐड होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा, मैंने रूल बना दिया, तो मुझे बार बार ये फॉर्मूला नहीं लगाना, प्लस करके इक्वल टू फिर डिवाइड बाय ट्वेंटी, फिर अब मुझे बार फॉर्मूला लगाना। अब यहाँ पे जो भी फिगर होगा ना, यहाँ पे मैं एक मैक्रोस नाम का एक, एक टिक लगा दूंगा, एक बटन हो जाएगा, यहाँ पे एक बटन आ जाएगा, बटन। अब मुझे बस यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे मुझे क्लिक करना है, ये पूरा का पूरा रूल बन चुका है कि यहाँ पे जो भी होगा ना उसके साथ पूरी कैलकुलेशन ही ऑटोमेटिक आ जाएगी। तो मुझे केवल एक क्लिक करना है, यहाँ पे पूरे केवल क्लिक से पूरा का पूरा काम ऑटोमाइज हो जाएगा। केवल मैक्रोस बन जाते हैं कि आपको बस आपके डाटा को, ट्रायल बैलेंस को आपको डालना है, ट्रायल बैलेंस पे पटक दो, फिर आप बटन बना दो, एक बटन बना दो, पूरा का प्रोसेस डिफाइन कर दो, ट्रायल बैलेंस से कौन सा लेजर किधर जाएगा क्या जाएगा, आप उस पर क्लिक कर दो, पूरा का पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनकर रेडी हो जाएगा पूरा का पूरा। क्लिक कर दो कि पहले इस वाले लेजर को इधर ग्रुप करना है, इस वाले को इधर ग्रुप करना है, इस वाले को अमाउंट को इधर डालना है, इस वाले अमाउंट को, पूरा का पूरा कि एक बार मैनुअल आपको उस पर रूल सेट करना है, पहले ये होगा, पहले होगा, पहले होगा, तो एक रूल बेस सेट हो जाता है। बीपी होता है बिजनेस प्रोसेस ऑटोमेशन, कि पूरे के पूरे प्रोसेस को, पूरे के पूरे वर्कफ्लो को सब कुछ बदल दो, पूरे के पूरे बिजनेस का जितना भी प्रोसेस है सब कुछ, एग्जिस्टिंग बिजनेस प्रोसेस जितना भी उसको री इंजीनियर करना, सब कुछ बदल देना, ऑटोमाइज कर देना, सब कुछ अलग। ये रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमाइजेशन कि कोई एक स्पेसिफिक प्रोसेस, कोई भी एक स्पेसिफिक प्रोसेस जो आपको ऑटोमेट करना है रोबोट वगैरह के जरिए, कि यार ये वाला बहुत मैनुअल टास्क है, इसके इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को मुझे ऑटोमाइज करना है। यहाँ पे तो क्या है, बिजनेस प्रोसेस ऑटोमेशन पूरा का पूरा एग्जिस्टिंग प्रोसेस सारे के सारे भयंकर तरीके से बदल दिए। यहाँ पे कोई भी एक रिपीटेटिव काम अपन को बार बार करना था, लेबर के तरीके से बार बार करना पड़ा, बार बार, तो एक स्पेसिफिक प्रोसेस को ऑटोमाइज कर दिया अपन ने यहाँ पे। जैसे परचेज पेबल को अपन ने ऑटोमाइज कर दिया, यहाँ पे तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन ही एक तरीके से ऑटोमाइज कर दिया अपन ने, मतलब बहुत सारे चेंज कर दिया। ये इंटेलिजेंस प्रोसेस ऑटोमेशन ये होता है आईपीए, मैक्रोस हो गया, बीपीए हो गया, आरपीए हो गया, ये होता है आईपीए इंटेलिजेंस प्रोसेस में। कि यहाँ पे जो अपन ने ये पढ़ा ना आरपीए।
किसी भी चीज को ऑटोमाइज करना, अब उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगा दो, दिमाग लगा दो, दिमाग लगा दो, दिमाग लगा दो। जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किसमें अभी चैट जीपीटी बहुत चल रहा है, चैट जीपीटी कि भाई जो भी मैं काम कर रहा हूं ना वो चैट जीपीटी उससे खुद सीख के काम कर लेगी, चैट जीपीटी खुद सीख जाएगी। जैसे रोबोट होते हैं बहुत सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले, जब मैं जो भी डाटा दे रहा हूँ ना तो बार बार मेरे बिहेवियर को देख के, डाटा को देख के वो काम खुद सीख जाएगी, तो उसमें लर्निंग प्रोसेस भी आ गया। यहाँ पे तो मैंने जिसको बोला है वो का वही करेगा, कभी डेविएट नहीं होगा, कभी कोई नई चीज बोल दी ना तो कर ही नहीं पाएगा। यहाँ पे इंटेलिजेंस प्रोसेस ऑटोमेशन में अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगा दी, अब वो खुद चीजें समझना शुरू हो जाएगा, खुद डाटा को आइडेंटिफाई करना शुरू हो जाएगा, पैटर्न एनालाइज करेगा, पैटर्न एनालिसिस करके वो बता देगा कि यार इस बार दस परसेंट सेल इंक्रीज हुई तो फ्रॉड की चांसेस है वो है, तो ये पैटर्न को खुद लर्न करेगा ओवर द टाइम, खुद ओवर द टाइम देखेगा कि हो सकता है इस बार सेल्स इंक्रीज हुई है तो खुद देख लेगा कि हाँ सेल्स तो इंक्रीज हुई है, तो इसके साथ साथ C O G S cost of goods sold भी इंक्रीज होनी चाहिए थी पर वो नहीं हुई, तो मतलब फ्रॉड है कहीं ना कहीं पे, तो वो खुद समझेगा, चीजें खुद समझना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो मैक्रोस, बीपीए, आरपीए और आईपीए, मैक्रोस, बीपीए, आईपीए और आरपीए, मैक्रोस, बीपीए, आरपीए और आईपीए हो गया आपका ये। तो ये रेंज ऑफ ऑटोमेशन अवेलेबल है मार्केट के अंदर। भाई एडवांटेज और चैलेंजेस क्या क्या है ऑडिटिंग डिजिटली के अंदर, ये ऊपर तुम पढ़ लेना। बस इसके अंदर ये है कि आईसीएआई ने हिंट दे रखा है, केवल हिंट दे दिया कि ये हिंट है, बाकी refer the topic number two, ICAI ने मॉड्यूल के अंदर ये दिया हुआ है। तो रेफर द टॉपिक नंबर टू के अंदर मतलब ये वाला टॉपिक था ऑडिटिंग डिजिटली का। पर जो ये यहाँ पे दिया है ना इन्होंने एडवांटेज और चैलेंजेस, ये तुम पढ़ोगे ना तो ये डिजिटल ऑडिट जो अपने फर्स्ट टॉपिक पढ़ा और सेकंड पढ़ा ऑडिटिंग डिजिटली, उनका मिक्सचर मिक्सचर दे रखा है, उनका थोड़ा मिक्सचर मिक्सचर दे रखा है, ठीक है। मतलब तुमको समझ में आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं, इंप्रूव इफिशियंसी बढ़ जाएगी, क्वालिटी अच्छी हो जाएगी, कॉस्ट कम हो जाएगी, रिस्क असेसमेंट बढ़ जाएगा। तो ये हिंट में दे रखा है इसे, तो ये तुम उसको इलोबरेट करके लिख देना वहाँ पे ऊपर। ऑटोमेट इन्वायरमेंट को समझना, भाई कहीं पे भी अगर आप ऑडिट करने जा रहे हो तो वहां पे ऑटोमेटिक इन्वायरमेंट, सब चीजें ऑटोमेटिक हो रही है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑटोमेटिक बन रहे हैं, कोई रोबोट काम कर रहा है वहां पे, क्या क्या टेक्नोलॉजी लगा रखी है, वो कहीं ना कहीं अपने ऑडिट में इंपैक्ट करेगी ही करेगी ना, फाइनल डाटा फाइनेंशियल डाटा में इंपैक्ट करेगा, कैसे करेगा वो सब करेगा। तो एज एन ऑडिटर मुझे उसको समझना पड़ेगा, एज एन ऑडिटर मुझे समझना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि ये यहाँ पे बोला क्वेश्चन बोल रहा है कि इसको समझना ऑप्शनल है, समझने की जरूरत नहीं। नहीं भाई, आप कहीं पे ऑडिट करने जा रहे हो तो सारी ऑटोमेटिक टेक्नोलॉजी, क्या सॉफ्टवेयर यूज ले रहे हो, क्या ले रहे हो, उसको समझना कंपलसरी, सबको समझना कंपलसरी है। आपको क्या करना है भाई, समझना उसको कंपलसरी हो जाता है। तो भाई मुझे क्या क्या देखना है, understand the way in which entity relies upon the ITT, कि मेरे को क्या करना है कि मुझे ना ये पूरा आंसर है इसका, यहाँ से लेके यहाँ तक। इलस्ट्रेशन जनरली कोई नहीं लिखता है, यहाँ तक ही मान लो तुम इसका आंसर। इलस्ट्रेशन कभी याद नहीं रहती, एक आधा याद जाता दे देना। तो मुझे देखना है कि understand the way in which entity relies upon the IT, कि आईटी पे कैसे रिलाई करती है, मुझे अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि एंटिटी आईटी को कहाँ कहाँ पे यूज लेती है, किस किस काम के अंदर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मदद लेती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए, परचेज ऑर्डर प्रोसेस करने के लिए, किस चीज़ के अंदर आईटी पे रिलाई करती है, तो ताकि मुझे रिस्क पता पड़े कि अगर परचेज ऑर्डर आईटी के थ्रू बन रहे तो ये ये रिस्क हो सकती है, यहाँ पे वायरस आ सकता है, यहाँ पे गलत अमाउंट डल सकता है, यहाँ पे गलत अमाउंट प्रोसेस हो सकता है, तो ये सब मुझे देखना पड़ेगा। तो अंडरस्टैंड द वे कि आईटी पे कितना रिलाई करती है। तो ये तीन सौ पंद्रह भी तो था रिस्क को असेस करना, रिस्क को असेस करना, तो अपन यहाँ पे रिस्क ही तो ढूंढ रहे हैं, तो अपन देखेंगे कि आईटी को कहाँ, एंटिटी कहाँ कहाँ पे आईटी पे रिलाई करती है। फिर understand how IT is used.
The entity help in identify control over the IT process, कि जहां जहां पे आईटी यूज होता है वहां वहां पे कौन कौन से कंट्रोल लगा रखे हैं एंटिटी ने, वो भी अपन को देखना पड़ेगा। तो अपन को देखना पड़ेगा complexity of IT environment help the team to understand entity environment, कि जहां जहां पे अगर ज्यादा कॉम्प्लेक्स है आईटी सिस्टम, ज्यादा कॉम्प्लेक्स है तो क्या मुझे, मुझे मुझे देखना पड़ेगा कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स आईटी सिस्टम है, मैं तो नहीं कर पाऊंगा, मुझे एक्सपर्ट रखने पड़ेंगे, थोड़ा आईटी के इंजीनियर वगैरह रखने पड़ेंगे, मेरे बस की बात नहीं है ये ऑडिट करना, मेरे बस की बात नहीं है ये ऑडिट करना। तो मुझे सबसे पहले देखना पड़ेगा कहाँ कहाँ पे आईटी पे एंटिटी रिलाई करती है, उस पर कहाँ कहाँ पे कंट्रोल है, कहाँ कहाँ पे आईटी पे एंटिटी रिलाई करती है, कहाँ कहाँ पे कंट्रोल है, और ये सब करना मेरे बस की बात नहीं है, कॉम्प्लेक्सिटी है बहुत सारी, मुझे एक्सपर्ट रखना पड़ेगा, ठीक है। तीन स्टेजेस इसका कुछ नहीं है, पहले अंडरस्टैंड करो कि आईटी कहाँ कहाँ पे यूज लेती है, फिर अपन को आइडेंटिफाई करना है कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी कंट्रोल रिस्क हो सकती है, फिर उसको असेस करना है, उस रिस्क को असेस करना है, ठीक है। तो आईटी को पहले अंडरस्टैंड करो कहाँ कहाँ पे रिस्क कंट्रोल हो सकती है, कहाँ कहाँ पे रिस्क होगा, उस रिस्क को असेस करो ये। और अब ये वाला भी इस आंसर का पार्ट ही है कि मुझे ये सारी चीज़ें समझनी है, ये सारी चीज़ों पे मुझे ध्यान देना है कि एंटिटी के आपको इंटर जो भी आईटी सिस्टम है आपको क्या क्या समझना है। मुझे देखना है एंटिटी कौन सा सॉफ्टवेयर कौन सा हार्डवेयर यूज लेती है, कौन सा सॉफ्टवेयर कौन सा हार्डवेयर यूज लेती है, कौन सा एप्लीकेशन यूज लेती है और कौन सा हार्डवेयर मतलब कौन से आईटी के इंफ्रास्ट्रक्चर कंपोनेंट एंटिटी यूज लेती है, प्लस एसपीसी, आईटी का सॉफ्टवेयर हार्डवेयर, यहाँ पे ट्रिक लिख लो तुम, आईटी का software hardware and SPC, IT का सॉफ्टवेयर हो गया अपना, एप्लीकेशन कौन कौन सी यूज लेती है कंपनी, कंपनी का आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, कौन कौन सी यूज लेती है, plus SPC, plus SPC, plus SPC, IT कौन सा सॉफ्टवेयर हार्डवेयर यूज लेती है प्लस एसपीसी, आईटी कौन सा कंपनी कौन सा सॉफ्टवेयर हार्डवेयर यूज लेती है प्लस एसपीसी, कंपनी कौन सा सॉफ्टवेयर हार्डवेयर यूज लेती है प्लस एसपीसी, कंपनी कौन सा सॉफ्टवेयर हार्डवेयर यूज लेती है प्लस एसपीसी, कंपनी कौन सा सॉफ्टवेयर हार्डवेयर यूज लेती है प्लस एसपीसी। कि कंपनी का ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर क्या है कि भाई यहाँ पे चीफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाला बंदा है, उसके नीचे सीआईएसओ काम कर रहा है, उसके नीचे टेक्नीशियन काम कर रहे हैं, तो कौन किसको रिपोर्ट करता है, कैसे करता है, ये सीईओ को रिपोर्ट करता है, उसका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर क्या क्या है, आईटी रिलेटेड पॉलिसीज क्या क्या है कि पासवर्ड होने चाहिए, पासवर्ड कम से कम पंद्रह डिजिट के होने चाहिए, हर तीन महीने में पासवर्ड बदलने पड़ेंगे आपको, कौन कौन से आपने आईटी रिस्क और कंट्रोल हो सकते हैं कि रिस्क ये है कि वायरस आ सकता है तो अपने कंट्रोल लगा रखा है कि एंटीवायरस लगा दो, तो कौन कौन से रिस्क और कंट्रोल हो सकते हैं, ठीक है ना। आईटी कौन कौन सा सॉफ्टवेयर हार्डवेयर यूज होता है, एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर तो हो गया, एप्लीकेशन और हार्डवेयर कौन सा हो गया, IT infrastructure plus SPC, structure policy control, structure policy control, structure policy control, structure policy control. तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट देखा था कि आईटी कहाँ कहाँ पे एंटिटी आईटी पे रिलाई करती है, कहाँ कहाँ पे उस वजह से रिस्क देखेंगे। फिर उसके बाद जहाँ जहाँ पे एंटिटी रिलाई करती है वहाँ वहाँ पे कंट्रोल तो लगा रखे हैं ना, और अगर आईटी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है तो मुझे एक्सपर्ट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तीन स्टेज कौन से हो गए, अंडरस्टैंड करना एंटिटी को, आइडेंटिफाई करना रिस्क और कंट्रोल, और असेस करना कि कौन सी रिस्क कहाँ पे कितना अफेक्ट कर सकती है। फिर ऑटोमेटिक कंट्रोल में आपने पढ़ा hardware software, software hardware SPC, software hardware SPC, application IT infrastructure, structure policies and control. और ये जितना भी ऑडिटर करेगा ना, ये सब अंडरस्टैंडिंग ले रहा है, अभी तक इन चीजों की अंडरस्टैंडिंग ले रहा है, उसको डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा ऐसे टू थर्टी के अकॉर्डिंग। ऐसे टू थर्टी डॉक्यूमेंटेशन बोलता है ना, हर चीज का डॉक्यूमेंटेशन करना है, तो आपको ये भी डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ेगा।
तब ये जैसे ये इस तरीके से डॉक्यूमेंट कर सकता है कि भाई एंटिटी यूज लेती है सैप का सॉफ्टवेयर अकाउंटिंग के लिए, ये एक इंटीग्रेटेड एप्लीकेशन है। किसके लिए यूज आता है? ये इंटीग्रेटेड एप्लीकेशन है, पूरे पूरे ऑर्गेनाइजेशन को इंटीग्रेट कर देता है, इन्वेंट्री मैनेज कर, इन्वेंट्री से लेके फाइनेंस डिपार्टमेंट को, सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट को, सबको इंटीग्रेट कर रखा है इसने। डाटाबेस कौन सा है इस पर? ओरेकल का डाटाबेस यूज लेती है। ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? एचपी का है, यूनिक्स का कौन सा है? नेटवर्क कौन सा यूज लेती है? लैन या फिर वैन, मतलब वायर से कनेक्टेड है सिस्टम या फिर वाईफाई से कनेक्टेड है। स्टोरेज और सर्वर कहाँ पे? एचपी का सर्वर यूज ले रखा है इन्होंने डाटा ऑनलाइन स्टोर करने के लिए। ये ऐसी चीजें तुमको ऐसे याद करने की जरूरत नहीं है, ये एक कोई भी एग्जांपल याद कर सको तो कर लेना, बाकी याद करने की जरूरत नहीं है भाई। रेयरली आ सकता है एग्जाम, एग्जाम में आने में तो कुछ भी आ सकता है, पर कोई मतलब नहीं है। यहाँ तक आंसर हो गया तुम्हारा, बहुत काफी है, पर एक कोई भी याद करना हो तो कर लो। Key area for an auditor to understand IT environment. IT environment को तुमको समझने के लिए मतलब कौन कौन से IT environment as an auditor तुमको कौन कौन से एरिया समझने हैं, कौन कौन से की एरिया जो तुमको समझने हैं आईटी एनवायरनमेंट को समझने के लिए। तो ये वाला टॉपिक था ना, ये वाला टॉपिक इनसे लिंक होना चाहिए था कि मतलब यहाँ पे भी तो मैंने ऑडिटर अंडरस्टैंड कर रहा था ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट को कि उसको सॉफ्टवेयर हार्डवेयर एसपीसी करना, पर ये आईसीआई ने भाई साहब एक और बार डाल दिया कि इसको एक अलग से एक और दे दिया कि कौन कौन से एरिया, अगर तुमको एरिया पूछ ले तो इधर बाकी जाना है, और बाकी अगर ये वाला क्वेश्चन आ जाए कि उसको क्या क्या समझना है नॉर्मली, तो automated environment related, sorry automated environment related question आ जाए तो ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट में तुमको इधर जाना है, ठीक है। और आईटी एनवायरनमेंट का क्वेश्चन आ जाए तो इधर आना है। तुम पूछोगे सर डिफरेंस क्या ज़्यादा, ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है, आईसीआई पागल बना रही है। आईटी एनवायरनमेंट और ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट क्या है भाई, सेम ही तो है। तो ठीक है चलो, जैसे व्हाट आर द स्टेजेस, कौन कौन से इन्वॉल्व में आईटी एनवायरनमेंट को समझने के लिए और क्या की कंसिडरेशन ऑडिटर को रखने हैं। तो स्टेजेस अपन ऊपर पढ़े ना, बस वो एक्सप्लेन कर देना, अंडरस्टैंड आइडेंटिफाई असेस, एक्सप्लेन नहीं बस नाम लिख देना, understand identify assess are the three stages. अब भाई अपन को क्या क्या कंसिडरेशन ध्यान रखनी है आईटी एनवायरनमेंट को अंडरस्टैंड करते वक्त, अपन को देखना है कौन सी टीसीएस कंपनी, टीसीएस कंपनी में क्या क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है। यहाँ पे लिख दो टीसीएस कंपनी, टीसीएस कंपनी वो भी तो आईटी रिलेटेड कंपनी, तुमको पता हो तो बहुत अच्छा एग्जांपल तुमको यहाँ से ही याद जाएगा। टीसीएस कंपनी भी तो आईटी रिलेटेड है, तो टीसीएस कंपनी में कहा क्या फ्लो में क्या क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, टीसीएस कंपनी के अंदर क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, टीसीएस कंपनी में क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी, टीसीएस कंपनी में क्या flow and complexity, TCS company में क्या flow and complexity, T से टेक्नोलॉजी, सी से कंट्रोल, एस से सिस्टम, ये तो हो गया टीसीएस। टीसीएस कंपनी में क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, ये कॉम्प्लेक्सिटी हो गई, ये फ्लो हो गया। टीसीएस कंपनी में क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है ये तुमको समझना पड़ेगा। क्या समझना पड़ेगा? टीसीएस कंपनी में क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, क्या समझना पड़ेगा तुमको? टीसीएस कंपनी में क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है। तो अब एज एन ऑडिटर मुझे क्या समझना पड़ेगा? एज एन ऑडिटर मुझे एक हर एक फ्लो ऑफ ट्रांजेक्शन मुझे पूरा का पूरा समझना पड़ेगा, हर एक फ्लो ऑफ ट्रांजेक्शन मुझे समझना पड़ेगा कि आईटी सिस्टम जो भी आपका प्रोसेस कर रहा है पूरा डाटा, तो कैसे प्रोसेस हो रहा है। तो जैसे एसएपी, एसएपी का पूरा फ्लो समझना पड़ेगा कि एसएपी में डाटा से फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइनल बनता कैसे भाई, क्योंकि जैसे कोई परचेस कर रहा है तो पहले पीआर भी एसएपी में रेस हुआ, परचेस रिक्विजिशन किसी ने रेस करा, फिर परचेस ऑर्डर किसी बना पीआर से, परचेस ऑर्डर के बाद सामने वाले का इनवॉइस आया, सामने वाले का इनवॉइस आया, पर इनवॉइस आने के पहले सॉरी जीआरएन हुआ, उस गुड्स को जो भी परचेस करा तो उसका गुड्स रिसीप्ट नोट कि हाँ भाई गुड्स हमारे आ गया है, गुड रिसिप्ट हो गया, वो जीआरएन बना, जीआरएन से सामने वाले का अपन ने इनवॉइस चढ़ाया, वो इनवॉइस का पेमेंट हुआ, तो पूरा का पूरा फ्लो के साथ, पूरा का पूरा परचेस पेबल का पूरा का पूरा फ्लो कैसे था, फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन। तो वो फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन आपको समझना पड़ेगा, ऑडिटर को आइडेंटिफाई अंडरस्टैंड करना पड़ेगा nature of number of specific IT application, कौन कौन सी आईटी एप्लीकेशन कैसे फ्लो करती है डाटा को, पूरे प्रोसेस पूरे के पूरे प्रोसेस को, मतलब आईटी एप्लीकेशन कैसे पूरे डाटा को फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन कैसे होता है, तो अपन को ये समझना पड़ेगा, फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन पूरा समझना पड़ेगा एज एन ऑडिटर। तो क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, क्या फ्लो टीसीएस कंपनी में क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है इस आईटी एनवायरनमेंट के अंदर कि भाई ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, तुमसे नहीं हो रहा तो एक्सपर्ट को उठा के लाओ, ठीक है ना। तो वो डिपेंड करेगा कौन सी एप्लीकेशन कितनी कॉम्प्लेक्स है, क्या है, तुमको नहीं समझ में आ रहा है तो एक्सपर्ट को लाना पड़ेगा। तो मैं से एज एन ऑडिटर मुझे देखना पड़ेगा कि क्या क्या फ्लो और कॉम्प्लेक्सिटी है टीसीएस ऑर्गेनाइजेशन में। फ्लो अपने समझ लिया, कॉम्प्लेक्सिटी देख ली, फिर TCS TCS technology control system, technology control system, तो सिस्टम से देखते हैं भाई कौन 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 सा सिग्निफिकेंट सिस्टम आईटी यूज ले रही है, कौन सा सिग्निफिकेंट सिस्टम यूज ले रही है आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, कौन सा सिग्निफिकेंट सिस्टम की कंपनी कौन कौन सी आईटी एप्लीकेशन, कौन कौन सा आईटी के इंफ्रास्ट्रक्चर यूज ले रही है जिससे वो क्लास ऑफ ट्रांजेक्शन, कोई भी ट्रांजेक्शन को फाइनली अपने अकाउंटिंग सिस्टम में, मतलब फाइनली फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ला सके। कौन कौन से इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर कंप्यूटर के हार्डवेयर ही समझ लो, कौन से हार्डवेयर वगैरह यूज ले रही है, आईटी एप्लीकेशन में एसएपी ले लो, एंटीवायरस ले लो, कोई से भी एसएपी, टैली वगैरह उठा, ओरेकल उठा लो, तो कौन कौन से सिग्निफिकेंट सिस्टम एंटिटी यूज ले रही है ताकि वो सिग्निफिकेंट क्लास ऑफ ट्रांजैक्शन को पूरे अकाउंट बैलेंस डिस्क्लोजर को स्टार्टिंग से लेके उठा के पूरे सॉफ्टवेयर में ला सके, एसएपी वगैरह के अंदर से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन सके। कंट्रोल, सी से कंट्रोल, कौन से कौन से मैनुअल और ऑटोमेटेड कंट्रोल है, मतलब मिक्स भी हो सके, कोई एंटिटी मैनुअल कंट्रोल भी लगा सकती है, ऑटोमेटिक कंट्रोल भी लगा सकती है। ऑटोमेटिक कंट्रोल के अंदर लगा दिया कि कोई भी ट्रांजैक्शन, कोई भी ट्रांजैक्शन पाँच आपका पे अमाउंट लिखना है तो अमाउंट केवल न्यूमर फिगर, न्यूमेरिक फिगर्स में रखना है तो फील्ड चेक लगा दिया। अगर आप न्यूमेरिक फिगर के अलावा आप कहीं पे भी वर्ड में लिख देना आपने कि A B C five lakh twenty thousand, आपने F Y F I V E करके फाइव लिख दिया, एफ आई वी ई करके, तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा, ऑटोमेटिक कंट्रोल है। मैनुअल कंट्रोल में ये होगा कि पहले तो मैनुअल कंट्रोल में आपको देखना पड़ेगा कि उसने कहीं पे भी रिपोर्ट निकाल के देखना पड़ेगा, कहीं पे भी एफ आई वी ई लिखा तो नहीं है ना, उसने मैनुअली चेक करना पड़ेगा। एक तो ऑटोमेटिक कंट्रोल हुआ, एक मैनुअल कंट्रोल हुआ है अपन का। तो ऑटोमेटिक मैनुअल कंट्रोल कुछ भी हो सकता है। तो क्या मैनुअल आपने, क्या ऑर्गेनाइजेशन जो ऑटोमेटिक सिस्टम लगा तो लिया है, तो अब ऑर्गेनाइजेशन ने जो भी आपने लगाया है सिस्टम उसकी रिस्क आइडेंटिफाई करके ऑटोमेटिक और मैनुअल सिस्टम लगा, कंट्रोल लगाओ तो सही ना उसको कि कहीं पे भी कुछ गलती ना हो। तो दोनों का मिक्सचर लगाना बेस्ट रहता है, दोनों का मिक्सचर लगाना हमेशा बेस्ट रहता है कि ऑटोमेटिक प्लस मैनुअल लगा के मिक्स करके लगा दो कहीं पे।
अब कौन कौन सी टेक्नोलॉजी आईटी यूज ले रही है, कौन कौन सी टेक्नोलॉजी कंपनी यूज ले रही है कि जिससे अपना फाइनेंशियल रिपोर्टिंग बिल्कुल अच्छे से हो। तो अंडरस्टैंड करो टेक्नोलॉजी को कि वो एंटिटी का जो भी इंफॉर्मेशन सिस्टम है, इंफॉर्मेशन स्टार्टिंग से लेके एंड तक जो फ्लो हो रहा है, पूरा परचेज रिक्वेशन रेस करने के एंड तक पेमेंट तक, परचेज के लिए रिक्वेशन करा तो परचेज पीओ बना, जीआरएन हुआ, जीआरएन का इनवॉइस आया, इनवॉइस वगैरह चेक करा, फिर फाइनली किसी ने पेमेंट अप्रूव करा, सब कुछ, फिर वेंडर को पेमेंट हुआ। तो परचेज पेमेंट पूरी जो प्रोसेस हुई वो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एक्टिविटी में कैसे आ रही है, रिस्क कहाँ कहाँ पे हो सकता है। अगर कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी है तो एक्सपर्ट को यूज़ लो आप, भाई आपके बस की बात नहीं है। तो जैसे कुछ टेक्नोलॉजी के एग्जांपल दे रखे हैं, अपन नीचे पढ़ेंगे, robotic, IoT, IoT, internet on thing, artificial intelligence, drone, blockchain, ये नीचे है सब कुछ, ये नीचे कचरा भर रखा है इसे इनके नाम पे। तो जो चीज़ समझनी चाहिए एग्जैक्ट कि इसको कैसे यूज़ लेना है, क्या करना है, जो असली में ऑडिटर को कैसे यूज़ लेना है वो डाल के नहीं, इन्होंने बस थोड़ा थोड़ा थ्योरेटिकल ज्ञान चेप दिया और उस ज्ञान के अंदर भी भाई जो रिलेवेंट चीज़ें थी आदि वो नहीं उठाई, समझना कैसे वो नहीं उठाया। मैं गूगल से पढ़ रहा हूँ एक एक चीज़ें, भाई क्या होता है ये बायोटिक के अंदर, इसके अंदर क्या होगा, एआई के अंदर क्या होगा, मैं एक एक चीज़ें पढ़ के बता रहा हूँ तुमको। कुछ नहीं भाई, कुछ नहीं हो सकता। आईसीआई का पहली बार चैप्टर बनाया ना आईसीआई की, इसलिए कोई गलती गलती तो है ही, पर ठीक है चलो छोड़ो, कुछ नहीं बोल सकते। तो भाई मुझे एज एन ऑडिटर मुझे क्या समझना है, आईटी, आईटी के अंदर कौन कौन सी एरिया समझना है, मुझे देखना टीसीएस के अंदर क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी, टीसीएस के अंदर क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, टीसीएस के अंदर technology control and system, technology control and system, technology control and system, technology control and system, TCS technology control and system, क्या फ्लो एंड टेक्नोलॉजी है मुझे अंडरस्टैंड करना है पूरे फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन, क्या फ्लो एंड टेक्नोलॉजी है, क्या टीसीएस के अंदर क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी, क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी है, तो कॉम्प्लेक्सिटी कितना है आईटी एनवायरनमेंट का, आईटी एनवायरनमेंट का कॉम्प्लेक्सिटी कितना है, कौन सा सॉफ्टवेयर एक दूसरे से कितना इंटरलिंक है, भयंकर कॉम्प्लेक्स क्या है, तो टीसीएस के अंदर क्या फ्लो एंड कॉम्प्लेक्सिटी, ये हो गया अपना। Identify the risk arising from the uses of IT, कि अब आईटी को यूज करने से कहाँ कहाँ पे कैसी कैसी कितनी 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 रिस्क हो सकती है, आपको वो आइडेंटिफाई करनी है कि भाई मैं अगर आईटी यूज ले रहा हूँ तो बहुत सारी रिस्क भी होगी, कोई एंटीवायरस नहीं होगा अपने पास तो वायरस घुस जाएंगे, अपना डाटा चोरी हो जाएगा, ऑनलाइन पेमेंट वगैरह कर रहा हूँ, पहले मैनुअल फिजिकल कैश के लिए ऑनलाइन कर रहा हूँ, हो सकता है पेमेंट गलत अकाउंट में ट्रांसफर हो जाए, कोई हैकर हैक कर ले आईडी पासवर्ड को, ऐसा बहुत सारे तरह की रिस्क हो सकती है। तो उस रिस्क से, उस रिस्क को अपन को मेनली ऑडिटर को देखना क्यों है, क्योंकि उससे अपने फाइनेंशियल इंप्लीकेशन भी होंगे, फाइनेंशियल इंप्लीकेशन भी होंगे। समझ लो कोई डाटा चोरी हो गया, कोई डाटा चोरी हो गया, अब वो फाइनेंशियल फ्रॉड कर लेगा उस डाटा से, अपने बैंक के डाटा चोरी हो गया, या फिर कोई कस्टमर का आईडी का, कस्टमर का डाटा, वेंडर का डाटा चोरी हो गया, तो कस्टमर वेंडर अपन पे केस कर सकते हैं कि तुमने हमारा पर्सनल डाटा किसी को बेच कैसे दिया, हमने बेचा नहीं भाई वो चोरी हो गया, तो फ्रॉड का केस अपन पे लिटिगेशन कर सकते हैं। ऐसे कुछ भी केस हो जाए, अपना आईटी सिस्टम उन्होंने हैक कर लिया, आईटी सिस्टम हैक कर लिया, अपना पूरा का पूरा वो हैक कर लिया, अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट सब ओपन ही नहीं हो रही, बुक्स ऑफ अकाउंट सब ओपन ही नहीं हो रही, बोले कि हमको दस करोड़ रुपए दो उसके बाद ही हम देंगे, हैकर ने ऐसा बोला दस करोड़ रुपए दो तभी हम आपका सिस्टम ओपन करके देंगे। तो बहुत सारी चीज़ें, तो अपनी बुक्स पे भी अकाउंट आएगा तो दस करोड़ रुपए का पेमेंट होगा और गलती से ओपन नहीं हुआ तो हम इसकी ऑडिट कैसे करेंगे, सारा ट्रांजेक्शन की ऑडिट भी नहीं हो पाएगी, बुक्स ही मिट जाएगी। तो उसकी बहुत सारे फ्लो, मतलब अपने को आईटी रिस्क वगैरह चेक करनी पड़ेगी इस चक्कर के अंदर कि आईटी रिस्क क्या क्या हो सकती है और कैसे उसको मैनेज करती है एंटिटी।
How to identify IT risk, ये तो कुछ नहीं, बेसिक एग्जांपल है कि भाई हर एक आईटी एप्लीकेशन में कुछ ना कुछ रिस्क होती है। जैसे अगर अब ज़्यादा रिस्क कब होगी, ज़्यादा रिस्क, मोर रिस्क कब होगी, जब आईटी के अंदर ज़्यादा ऑटोमेटिक चीज़ें लगा रखी है अपन ने, automatic application control are higher, कि जब अपन ने ज़्यादा वॉल्यूम कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा है, वॉल्यूम और कॉम्प्लेक्सिटी की सारी सारी चीज़ें ऑटोमाइज कर रखी है, तो आईटी रिस्क ज़्यादा हो सकती है। मैनेजमेंट ज़्यादा रिलाई कर रहा है कंट्रोल पे, मैनेजमेंट ज़्यादा रिलाई कर रहा है कंट्रोल पे कि वो फिजिकल चीज़ें ना करके, मतलब मैनुअल चीज़ें ना करके ऑटोमेटिक कंट्रोल पे ज़्यादा रिलाई कर रहा है। तो अब ये बेसिक चीज़ छोड़ो। अब ये यहाँ पे अच्छा है, मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे तो मार्क करो इंपॉर्टेंट, यहाँ पे मार्क करो, मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है ये। कि अब रिस्क क्या क्या हो सकती है आईटी आईटी की चीज़ें यूज़ करने से। भाई बेसिक चीज़ें कि डाटा, आपका डाटा, मैंने बोला ना डाटा, डाटा गायब हो सकता है, डाटा पे कोई अनऑथराइज एक्सेस कर ले, डाटा को कोई डिलीट कर दे, डाटा लॉस हो जाए, या फिर आपका जो सिस्टम है एसएपी वगैरह समझ लो, एसएपी वगैरह के अंदर कोई भी चेंज कर दे, छेड़खाने खा जाए, टेली वगैरह के अंदर कोई मास्टर डाटा चेंज कर दे सिस्टम वगैरह पे, या एसएपी वगैरह किसी ने हैक कर लिया, आप अपन को चलाने ही नहीं दे रहा, तो अपन को जब या तो कोई अनऑथराइज चेंज कर दे, या फिर आप अपन को चेंज कुछ करना है तो अपन तो एसएपी चला ही नहीं पा रहे, एसएपी चला ही नहीं पा रहे, या फिर उसके अलावा कभी भी हैकर ने कुछ हैक कर लिया, आप अपन ऐसे भी चला ही नहीं पा रहे तो अपना डाउन टाइम आ गया, कोई सर्वर फेल हो गया, आप अपन उस वजह से अपना डाटा एक्सेस नहीं कर पा रहे, सर्वर फेल हो गया, डाउन टाइम आ गया कि भाई कोई सर्वर फेल हो गया, उसको रिपेयर होगा जब तक अपन कुछ नहीं कर सकते। तो अब ये सारी चीज़ें अपन को देखनी पड़ेगी। तो सर डाटा के रिलेटेड पॉइंट हो गए, सिस्टम के रिलेटेड चेंज हो गए point, IT application related, IT application related हो गए, डाटा के रिलेटेड हो गए। मतलब अब वो इसके अंदर कि आईटी पर्सनल को एक्सेस दे दिया उसकी औकात से ज़्यादा, आईटी पर्सनल को इतनी एक्सेस देने की जरूरत नहीं है, जो भी आईटी के बंदे होते हैं ना उनको इतनी एक्सेस देनी दी थी। अब आईटी के बंदों को सारा एक्सेस दे दिया, अब आईटी के बंदे को किसी को गुस्सा आ गया किसी भी चीज़ को लेके, वो पूरा का पूरा डाटा उड़ा देगा, आपका डाटा का पूरा पूरा उड़ा देगा। तो आईटी आईटी पर्सन को जितना एक्सेस देना नहीं था ना उससे ज़्यादा दे दिया, कि इसको ड्यूटी परफॉर्म करने के लिए तो कम एक्सेस नहीं आता, बस कि मैं उससे ज़्यादा दे दिया। मैनुअल इंटरवेंशन ज़्यादा होगा कि कोई ऑटोमेटिक चीज़ कर रखी है पर कोई बार बार मैनुअल काम कर रहा है कि यार ये ऑटोमेटिक तो सब कुछ सही हो रहा है पर मेरे को तो फ्रॉड करना है, मेरे को तो फ्रॉड करना है, मैं एम्प्लॉय, तो मैं उस पर बार बार मैनुअल इंटरवेंशन कर रहा हूँ। कोई फेलियर वगैरह आ जाए, इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन रिस्क मतलब कभी क्या बहुत सारी चीज़ें इंटरलिंक, उसके अंदर बहुत सारे सॉफ्टवेयर वगैरह कनेक्शन, सारे पीसी आपस में कनेक्टेड है, कभी एक पीसी के अंदर अगर वायरस आया तो सब पीसी के अंदर वायरस आ जाएगा, तो वो चीज़ के अंदर हो गया कि एक पीसी सिस्टम अगर फेलियर हुआ तो बाकी सारे सिस्टम को भी फेलियर कर देगा। रिस्क एंड रेगुलेटरी कंप्लायंस ज़्यादा होती है। रिस्क एंड रेगुलेटरी कंप्लायंस की अगर आईटी में आप जैसे जैसे आप आईटी में बढ़ाते जा रहे हो, आईटी सिस्टम लेते आ रहे हो, तो आपको बहुत सही कंप्लायंस और ज़्यादा फॉलो करनी पड़ेगी। या फिर आपने कोई सिस्टम लगाया था, आईटी का पूरा का पूरा सिस्टम ही बना दिया बहुत महंगा रुपये वगैरह लगा के कि अपन को फॉलो करना है। पहले समझ लो एक लीज होता था ना, लीज अकाउंटिंग, लीज अकाउंटिंग का कोई लगाते पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता था, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। अब वो अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से कोई सॉफ्टवेयर बनाया था, अब पूरा का पूरा लो एंड रेगुलेशन चेंज होकर इंड एएस 116 आ गया, इंड एएस 116 आ गया, तो अपन ने तो ये बनाया था पूरा अलग से, अब पूरा 116 आ गया, तो भयंकर कॉस्ट लग जाएगी। अपन ने पूरा सॉफ्टवेयर बनाया, पूरा का पूरा लो एंड रेगुलेशन चेंज हो गया, तो हमको नया सॉफ्टवेयर बनाना पड़ जाएगा।
स्केलिंग मतलब क्या होता है? स्केलिंग मतलब कुछ नहीं, अगर एक सिस्टम डाटा का लोड नहीं ले पाता है ना तो बाकी दूसरे सिस्टम को अपन कनेक्ट कर देते हैं कि तेरी रैम और रोम हम इस सिस्टम में यूज लेंगे। एक सिस्टम की रैम और रोम दूसरे सिस्टम में एक बार कनेक्ट कर देते हैं कि ताकि हैवी डाटा लोड वगैरह प्रोसेस कर पाए, स्केलिंग। ठीक है, तो अब याद कितने पॉइंट करने हैं भाई? हर एक के अंदर, हर एक के अंदर मैं बोल रहा हूँ, हर एक के अंदर मैक्सिमम पांच से छह पॉइंट अपन को याद करने हैं। याद कितने करने हैं? पांच से छह पॉइंट, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन पांच या छह मार्क्स का ही आएगा, पांच या छह मार्क्स का आएगा मैक्सिमम क्वेश्चन। तो सर बाकी के पढ़ने हैं क्या? हाँ भाई पढ़ने सारे, पढ़ने सारे क्यों है? क्योंकि एमसीक्यू किसी भी पॉइंट से आ सकता है कि ये वाला पॉइंट होगा नहीं होगा, आंसर में वो पूछ लेगा ऐसा, तो एमसीक्यू किसी भी पॉइंट से आ सकता है। पर याद कितने करने भाई? याद जो करने ना, याद केवल पांच से छह ही करने, तो इतना लोड मत देना, पांच छह तो मैं तुमको यूं ही याद करा दूंगा। तो कहाँ कहाँ पे रिस्क हो सकते हैं? दो डाटा रिलेटेड, दो सिस्टम रिलेटेड, कि भाई डाटा पे किसी ने अनऑथराइज एक्सेस कर लिया, डाटा पे किसी ने अनऑथराइज एक्सेस कर लिया, डाटा पे किसी ने अनऑथराइज एक्सेस कर लिया, हैकर वगैरह डाटा पे जबरदस्ती पहुंच गया उठा के, डाटा का लॉस हो गया, डाटा का लॉस हो गया भाई, डाटा का लॉस हो गया, डाटा का अनऑथराइज एक्सेस तो कर लिया उन्होंने, बहुत चेंज कर लिया, डाटा को ले लिया, या फिर डाटा को डिलीट ही मार दिया, डाटा को डिलीट कर दिया, करप्ट कर दिया हैकर वगैरह के अंदर। तो डाटा पे या तो किसी ने अनऑथराइज एक्सेस कर लिया, फिर डाटा को डिलीट कर दिया, डाटा को रिलेटेड। फिर अब डाटा जो सिस्टम में होता है ना, डाटा किसमें होता है? सिस्टम, सिस्टम मतलब आईटी एप्लीकेशन, आईटी एप्लीकेशन में भी किसी ने अनऑथराइज चेंज कर दिया, जैसे डाटा पे अनऑथराइज था ना, जैसे आईटी एप्लीकेशन में अनऑथराइज चेंज कर दिया, या फिर उसको किसी ने लॉक कर दिया गलत आईडी पासवर्ड लगा के, तो अब मेरे को, मैं उसमें चेंज कर ही नहीं पा रहा हूँ, failure to make change, failure to make change, चार पॉइंट हो गया, डाटा को अनऑथराइज एक्सेस, डाटा पे लॉस। फिर यहाँ पे सिस्टम के अंदर भी अनऑथराइज एक्सेस, या फिर डाटा पे जब मुझे चेंज करना था, या तो सिस्टम किसने चेंज कर दिया, या तो किसने चेंज कर दिया गलत तरीके से, या फिर मुझे जब चेंज करना था मैं चेंज कर ही नहीं पाया, तो चार पॉइंट ये हो गए ना, तो दो डाटा रिलेटेड, दो सिस्टम रिलेटेड हो गए। आईटी पर्सनल को औकात से ज़्यादा एक्सेस दे दिया, फिर मैनुअल इंटरवेंशन, आईटी पर्सनल को औकात से ज़्यादा इंटरवेंशन दे दिया, मैनुअल इंटरवेंशन, या फिर रिस्क ऑफ डाउन टाइम कि किसी हैकर ने अगर सर्वर वगैरह फेल कर दिया तो डाउन टाइम हो गया, अब इतने टाइम तक मैं काम कर ही नहीं पाऊंगा। तो ये पाँच छः पॉइंट तो तुम्हारे यूं ही बन जाएंगे, चार ये हो गए, इसमें से एक दो कोई भी याद कर लो, ठीक है, एक इंटीग्रेशन रिस्क का याद हो, रिस्क को रेगुलेटरी कंप्लायंस याद हो, ठीक हो, वरना पाँच छः पॉइंट याद करने अपने वो हो गए, ठीक है। तो ये रिस्क ऐसे अराइज हो सकती है किसी भी आईटी सिस्टम के। How to identify IT dependency impacting the audit, कि अपन को कैसे आइडेंटिफाई करना है कि ये कोई भी आईटी डिपेंडेंसी, कोई भी आईटी के अंदर, मतलब पूरी पूरी ऑर्गेनाइजेशन आईटी पे डिपेंडेंट है ना, पूरी ऑर्गेनाइजेशन आईटी पे डिपेंडेंट है ना, तो अपन को क्या क्या देखना है कि क्या क्या चीजें आईटी पे डिपेंडेंट है, कि भाई रिवेन्यू बुकिंग जो प्रोसेस है ना, पूरा रिवेन्यू बुकिंग इनका पूरा आईटी पे डिपेंडेंट है, कि आईटी के अंदर ही रुपए आते हैं, पूरे के पूरे ऑनलाइन रुपए आते हैं, उस ऑनलाइन रुपए जितने आए उस हिसाब से रेवेन्यू बुक होता है, तो पूरा का पूरा सिस्टम प्रोसेस ऑटोमाइज है कि जितने रुपए उनके अकाउंट में आएंगे उस हिसाब से ऑटोमेटिक एंट्री पड़ जाएगी, उस हिसाब से ऑटोमेटिक रेवेन्यू बुक हो जाएगा। तो कहाँ कहाँ पे एंटिटी डिपेंडेंट है आईटी के ऊपर, वो अपन को देखना पड़ेगा एज एन ऑडिटर, मुझे देखना पड़ेगा, एज एन ऑडिटर मुझे देखना पड़ेगा। तो मुझे देखना पड़ेगा कि एंटिटी है ना, एंटिटी कहाँ कहाँ पे आईटी पे रिलाई कर रही है पूरी की पूरी, how IT integrated with entity business model, उस पर क्या क्या रिस्क हो सकती है, क्या क्या रिस्क हो सकती है कि जब पैसा आएगा तो पता लगा पैसा नहीं आया, या फिर आईटी सिस्टम में कोई गलत डाटा प्रोसेस कर दिया, गलत अमाउंट का प्रोसेस कर दिया, तो क्या क्या रिस्क हो सकती है वहाँ पे।
तो मुझे ये सब समझना पड़ेगा ताकि मैं इफिशिएंट और इफेक्टिव ऑडिट कर सकूं। तो आईटी पे कितनी ऑर्गेनाइजेशन कितनी हद तक आईटी पे डिपेंडेंट है वो मुझे समझना पड़ेगा, उस हिसाब से मैं ऑडिट प्लानिंग करूंगा ना मेरी कि यहाँ पे आईटी पे यहाँ या डिपेंडेंट है तो मैं उस हिसाब से पेश करूंगा, ठीक है। तो आईटी ये क्वेश्चन आया हुआ है एसएम के अंदर दिया हुआ है। आईटी डिपेंडेंसी कब क्रिएट होती है? जब आईटी का सिस्टम अपन यूज लेते हैं। आईटी मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मतलब ऑटोमेटिक प्रोसेस यूज लेते हैं ट्रांजैक्शन को initiate, authorise, record, process, report करने के लिए। ट्रांजैक्शन इनिशिएट भी हुआ, ऑथोराइज भी हुआ, रिकॉर्ड भी हुआ, प्रोसेस भी हुआ, फाइन फाइनली रिपोर्टिंग करना मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना, सब कुछ ऑटोमेटिक तरीके से हो रहा है, सब कुछ ऑटोमेटिक तरीके से हो रहा है। उस वक्त पर आईटी डिपेंडेंसी आ सकती है। आईटी डिपेंडेंसी के टाइप क्या क्या है? पांच तरीके, पांच टाइप दे रखे हैं आईटी डिपेंडेंसी के। तो अब बिल्कुल इसको याद कैसे करना है भाई? पूरा का पूरा जग किस पर डिपेंडेंट है? जय सिया राम, जय सिया रामचंद्र। तो जय सिया राम, जय सिया राम। तो सिया रामचंद्र पे पूरा का पूरा डिपेंडेंट है, पूरा का पूरा जग, जीवन, सब कुछ सिया रामचंद्र पे डिपेंडेंट है। बोलो जय सिया राम, तेज बोलो जय सिया राम, ठीक है। तो पूरा का पूरा ये जगत सिया रामचंद्र पे डिपेंडेंट है, पूरा का पूरा ये जगत सिया रामचंद्र पे डिपेंडेंट है भाई। एस आई ए रामचंद्र का, रामचंद्र का आर सी, ठीक है ना। तो सिया रामचंद्र की जय। तो सिया रामचंद्र पे पूरा का पूरा आईटी डिपेंडेंसी से क्या आना चाहिए? सब कुछ डिपेंडेंट है सिया रामचंद्र पे। ये क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लगता है क्योंकि भाई राम जी का नाम आ गया, इंपॉर्टेंट तो होना ही होना है। तो सिया रामचंद्र पे पूरा का पूरा जग डिपेंडेंट है, अपन को ऐसे याद रखना है, सिया रामचंद्र पे पूरा का पूरा जग डिपेंडेंट है जी। तो अब भाई सिक्योरिटी, हाँ जी, तो अपन आईटी पे किस तरीके से डिपेंड हो सकते हैं? तो सिक्योरिटी, अपन ने जो भी सिक्योरिटी सिस्टम लगा रखा है ना पूरा आईटी पे डिपेंडेंट है। अपन मैनुअल कुछ भी नहीं देख रहे, पूरी की पूरी सिक्योरिटी आईटी पे। अपन ने पूरा जो सिस्टम लगा रखा है ना, सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज वगैरह, वो आईटी पे, आईटी के भरोसे छोड़ रखा है। अपन डिपेंडेंट है, मतलब सिक्योरिटी पूरी डिपेंडेंट है आईटी पे, अपन मैनुअल कुछ नहीं देख रहे। सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी कि अपन ने सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी आईटी के हिसाब से लगा रखी है कि ये ट्रांजेक्शन के लिए ये बंदा अप्रूव करेगा, फिर इसका एक बार ट्रांजेक्शन इसने अप्रूव कर दिया, फिर ये बंदा अप्रूव करेगा, फिर इसने अप्रूव करा, फिर ये बंदा अप्रूव करेगा। तो एक बंदा मतलब तीन जने एक ट्रांजेक्शन को अलग अलग टुकड़ों में अप्रूव करेंगे। तो ये केवल आईटी में सिक्योरिटी है, मैनुअल अब साइन वगैरह नहीं देखेंगे। अब आईटी के अंदर ही है, पहले ये बंदा टिक कर देगा तो ये जैसे इसने अप्रूव करा, ये अप्रूवल के लिए ऑटोमेटिक सिस्टम है प्रोसेस दूसरे बंदे के पास चल जाएगी पेमेंट के लिए। फिर उसने अप्रूव करा, जैसे अकाउंटेंट ने अप्रूव करा पेमेंट, अकाउंटेंट के पास सीनियर अकाउंटेंट के पास जाएगी, सीनियर अकाउंटेंट के पास फाइनेंस मैनेजर के पास जाएगी, अकाउंटेंट के लिए अप्रूवल, अब वो फिर फाइनेंस मैनेजर के पास के बाद सीएफओ के पास जाएगी। तो तीन चार जने जो अप्रूव कर रहे हैं ना, सब आईटी पे डिपेंडेंट है, सबने इधर टिक करा इधर टिक करा, गलती से किसी ने टिक नहीं करा और सब कुछ ऑटोमेटिक हो गया, वायरस के थ्रू टिक हो गया ऑटोमेटिक, तो, तो अपन तो पूरा इस पर डिपेंडेंट है। तो सिक्योरिटी अपने पूरा उस पर डिपेंड करेगा। सी आर राम, आई से इंटरफेस, इंटरफेस मतलब कोई भी अपन सॉफ्टवेयर यूज ले रहे, एप्लीकेशन यूज ले, एक डाटा को दूसरे डाटा दूसरे सिस्टम में डाटा ट्रांसफर करने के लिए, वो सब कुछ ऑटोमेटिक कर रहे हैं, मैनुअल अपन कुछ भी नहीं कर रहे, तो अपन उस पर डिपेंडेंट है पूरा का पूरा, एक प्रोसेस से दूसरे प्रोसेस में डाटा ट्रांसफर करना, लाइक सब लेजर से जनरल लेजर में ट्रांसफर करना, जनरल लेजर से टीबी में ट्रांसफर करना, मतलब जनरल लेजर में अपन ने जेवी पास करी, जेवी से जनरल लेजर ऑटोमेटिक बन गया, टीबी ऑटोमेटिक बन गई, टीबी से फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑटोमेटिक बन गया, सब कुछ ऑटोमेटिक होता जा रहा है, डाटा एक जगह से दूसरे के ट्रांसफर ऑटोमेटिक हो रहा है, इंटरफेस उस पर डिपेंडेंट है। ऑटोमेटिक कंट्रोल, ऑटोमेटिक कंट्रोल भी यहाँ पे आ गया।
कि कोई भी कंट्रोल अपन सब कुछ उस पर डिपेंडेंट है। वैसे जो मैं तुमको उधर एग्जाम जैसे ऑटोमेटिक कंट्रोल का इधर एक डुप्लीकेट कस्टमर का चेक कि मतलब कोई भी कस्टमर या फिर रीजनेबलनेस चेक कि कोई भी कस्टमर को अपन ने डाल दिया कि ये जो अकाउंटेंट है ना, ये अकाउंटेंट पांच लाख के ऊपर का प्रोसेस चेक नहीं करता, पांच लाख का रीजनेबल लगा रखा है कि ये अकाउंटेंट कोई भी पांच लाख के ऊपर का पेमेंट अप्रूव नहीं कर सकता है। तो जैसे ही पांच लाख के ऊपर का अकाउंट है वो क्लिक कर ही नहीं पाएगा, वो क्लिक कर ही नहीं पाएगा, अपन ने ऐसा कंट्रोल लगा रखा है, वो क्लिक कर ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो अपन ने purchase order approval work flow इधर डाला हुआ है, ऑटोमेटिक कंट्रोल में इधर आ जाएगा। सिक्योरिटी के अंदर अपन ने सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी देख लिया। फिर एक report S I A security interface automatic control, S I A security interface automatic control, security interface automatic control, security interface automatic control, S I A C R Ramchandra, C R Ramchandra, R से रिपोर्ट, जो भी सिस्टम जनरेटेड रिपोर्ट, जो भी आईटी ने, आईटी सिस्टम ने जो भी जनरेट करी अपन उस पर डिपेंडेंट है, पूरा अपन उस पर डिपेंडेंट है, अपन पूरा उस पर डिपेंडेंट है। तो अपन को उस पर जो भी सिस्टम से जो भी जनरेट होगी ना रिपोर्ट, तो अपन उस पर टीओडी करेंगे, सब्सटेंटिव एनालिटिकल प्रोसेस करेंगे, वो सब करेंगे। जैसे अब क्या कस्टमर एजिंग, वेंडर एजिंग, कि कस्टमर एजिंग मतलब डेटर एजिंग, डेटर ने कितने डेटर का पैसा एक साल से ऊपर बाकी है, दो साल के ऊपर बाकी है, तीन साल के ऊपर बाकी है, तो ये सारी रिपोर्ट हमको सिस्टम ही निकाल के देगा, तो अपन उस पर डिपेंड हो गए, सिस्टम पर डिपेंड हो गया उसको लेके। कैलकुलेशन, कोई सिस्टम डायरेक्ट सिस्टम ही कैलकुलेट कर रहा है पूरा का पूरा। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने दिया depreciation by SLM, SLM method पे, डब्ल्यूडी मेथड पे अपन को मैनुअल नहीं कैलकुलेट करना डेप्रिसिएशन, अब वो सिस्टम ही कैलकुलेट करके दे रहा है, तो अपन यहाँ पे डिपेंडेंट हो गया उस पर। तो C R Ramchandra, S से सिक्योरिटी, आई से इंटरफेस, एस आई ए, ए से automatic control, security interface automatic control, C R Ramchandra, R C, R से, आर से रिपोर्ट, सी से कैलकुलेशन, आर से रिपोर्ट, तो अपन डिपेंडेंट किस पे, सी आर रामचंद्र पे। तो अब आईटी डिपेंडेंसी, जो भी अपन आईटी डिपेंडेंसी पढ़ा ना, उस पर आईटी डिपेंडेंसी की वजह से क्या क्या रिस्क हो सकती है, उसको अपन रिस्क को कैसे रिस्पॉन्ड करना है, क्या क्या रिस्क होती है उसको रिस्क को कैसे रिस्पॉन्ड करना है। बेसिक इतना इंपॉर्टेंट लगता नहीं है, पर हाँ ठीक है चलो, क्योंकि ऊपर हर चीज़ पर अपन आईटी पे डिपेंडेंट है, रिपोर्ट वहाँ से आएगी, कैलकुलेशन वो कर रहा है, तो हो सकता है कभी रिपोर्ट गलत आ जाए, कभी कैलकुलेशन गलत आ जाए, कभी आईटी सिस्टम फेल हो जाए, ऐसा कुछ, तो क्या क्या हो सकता है। तो मुझे बस और कुछ नहीं करना, मुझे बस एंटिटी से पूछना है, मैनेजमेंट से पूछना है कि मैनेजमेंट तू कैसे रिस्पॉन्ड करता है इस आईटी, जो सामने वाला रिलायंस लिमिटेड उससे पूछना है कि तेरे को भी तो भाई रिपोर्ट सही चाहिए होती ना, तू कैसे इस पर रिस्क आइडेंटिफाई करके कैसे रिस्पॉन्ड करता है, तेरे पास क्या प्लान है, कभी रिपोर्ट गलत आएगी तो तू कैसे चेक करेगा इसको, कैसे रिस्पॉन्ड करेगा उसको। पहले तो मैनेजमेंट तो तेरा प्लान बता। मैनेजमेंट बोलेगा मैंने आईटीजीसी लगा रखा है, क्या लगा रखा है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जनरल कंट्रोल। इसको क्या बोलता है, आईटीजीसी मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जनरल कंट्रोल, कि मैंने आईटी रिलेटेड बहुत सारे जनरल कंट्रोल्स लगा रखे हैं, मैंने सॉफ्टवेयर लगा, मैंने एंटीवायरस लगा रखा है, फायरवॉल लगा रखा है, कभी कोई वायरस नहीं आ पाएगा कि मेरी रिपोर्ट गलत आ जाए। कैलकुलेशन के लिए भी मैंने जनरल कंट्रोल लगा रखे हैं कि भाई ये कैलकुलेशन वापस ये चीज़ जना चेक करेगा, ये वाला सॉफ्टवेयर इधर चेक करेगा। आईटी पॉलिसीज मैंने बहुत स्ट्रॉन्ग बना रखी है, तो आईटी रिलेटेड मैंने कुछ जनरल कंट्रोल लगा रखे। तो मैनेजमेंट बोलेगा मैनेजमेंट ने बहुत सारा आईटीजीसी लगा रखे, इंटरनल कंट्रोल लगा रखे, इंटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे जनरल कंट्रोल लगा रखे, इंटरनल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे जनरल कंट्रोल करके। तो मैं ना एज एन ऑडिटर, मैनेजमेंट बोलेगा मैंने आईटीजीसी लगा रखे, तो मैं ऑडिटर बोलूंगा मैं उसको टेस्ट कर रहा हूं, मैं उसको टेस्ट करूंगा, आईटीजीसी को टेस्ट करूंगा।
मैं आईटीजीसी पे रिलाई नहीं करूंगा अगर किसी पे कंट्रोल नहीं लगा रखे, अगर किसी पे कंट्रोल नहीं लगा रखे तो मैं आईटीजीसी पे रिलाई नहीं करूंगा। तो भाई मैनेजमेंट ने क्या बोला कि मैंने आईटीजीसी लगा रखे, तो मैं बोलूंगा ठीक है मैं उसको टेस्ट करता हूँ, ठीक है मैं आईटीजीसी को टेस्ट करता हूँ, एज एन ऑडिटर मैं आईटीजीसी को टेस्ट करता हूँ। तो भाई मैं उस पर रिलाई नहीं करूंगा अगर किसी पे कंट्रोल नहीं लगा रखे, आईटी इन्वायरमेंट पर कहीं पे कंट्रोल नहीं लगा तो उस पर रिलाई नहीं करूंगा। और फिर ये फर्स्ट पॉइंट ऐसे याद करना, सेकंड इसको करना, थर्ड ये करना, मतलब प्रोसेस बता रहा हूँ तुमको, ये प्रोसेस हो गया पूरा का पूरा। फिर ऑडिटर को ना IT dependency relevant to audit, जो जो आईटी के सिस्टम अपने ऑडिट के लिए रिलेवेंट है वो वो चीजें ध्यान से देखनी है कि ये वाला सिस्टम डायरेक्ट एसएपी या फिर टेली सॉफ्टवेयर है तो तो डायरेक्ट अपने ऑडिट के लिए रिलेवेंट है ना, क्योंकि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग जो होता है बैलेंस शीट वो डायरेक्ट उससे ही बनती है। अगर कोई ऐसा आईटीजीसी हुआ जो अपने ऑडिट रिलेटेड नहीं है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग रिलेटेड नहीं, तो बाहर में जब उनका धंधा संभालने के लिए लगा रखा है उन्होंने कोई इंटरनल वो कोई भी कंट्रोल या फिर ऐसा कुछ ऑटोमेटिक सिस्टम, मेरे को उससे काम नहीं, मेरे जहाँ फाइनेंशियल सिस्टम डायरेक्टली इनडायरेक्टली कहीं भी, भी अफेक्ट हो सकता है, तो मैं वो चीज़ें चेक करूँगा। आईटी डिपेंडेंसी जो मेरे ऑडिट के लिए रिलेवेंट है वो मुझे देखना पड़ेगा, ठीक है। मैंने जो बोला मैं आईटीसी लगा रखा है, मैं आईटीसी चेक करूंगा और मैं उस पर रिलाई नहीं करूंगा, उस पर कोई कंट्रोल नहीं है तो। और बाकी मुझे कौन सा आईटी डिपेंडेंसी चेक करने पड़ेंगे जो मेरे लिए रिलेवेंट हो ऑडिट के लिए। साइबर रिस्क अटेंड करना, भाई वही cyber risk, cyber fraud, cyber crime जो होते हैं वो हैकर वाले, वायरस वाले, वो सारे, अब वो अपन सारे पढ़ेंगे, वो सारे पढ़ेंगे। साइबर रिस्क क्या हो सकता है सर, साइबर रिस्क क्या होता है, कुछ एग्जांपल के साथ बताओ। ये आईसीआईएसएम ने क्वेश्चन दे दिया, कोई इतना बड़ा आंसर लिखेगा क्या वहाँ पे एग्जाम में बैठा बैठा पागल जैसे इसके हर तू एसएम के अंदर स्टेटमेंट में हर कुछ दे रखा है, मतलब क्वेश्चन के नाम पे। तो मैंने यहाँ पे नोट दे दिया कि लेंथ और पॉइंट कितने लिखने हैं वो मार्क्स के हिसाब से डिपेंड होगा। चार पांच मार्क्स का क्वेश्चन है, दो तीन मार्क्स का है, तो दो एक पॉइंट लिख देना, तीन एक लिख देना, वो उस हिसाब से तुम देख लेना, ठीक है। तो भाई साइबर रिस्क होता क्या है, कोई भी साइबर अटैक करे, कोई भी अपनी कंपनी पे साइबर अटैक करे, जो हैकर वगैरह अटैक करते हैं, वायरस डाल देते हैं, डाटा चुराने की कोशिश करते हैं, फिशिंग करते हैं, अपने से फाइनेंशियल फ्रॉड करते हैं, अपने से अकाउंट वगैरह आईडी पासवर्ड हैक कर लेते हैं, वो सारी चीज़ें। तो साइबर अटैक कभी भी कोई अनऑथराइज एक्सेस करे अपने कंप्यूटर सिस्टम वगैरह पे, ताकि अपने डाटा को डैमेज कर सके, स्टील कर सके, चुरा सके, अल्टर कर सके, डिस्ट्रॉय कर सके डाटा को, तो वो साइबर अटैक हो गया। अनऑथराइज एक्सेस होना कंप्यूटर सिस्टम, अनऑथराइज एक्सेस होना कंप्यूटर सिस्टम, अनऑथराइज एक्सेस होना कंप्यूटर सिस्टम। तो कुछ common type of cyber attack ICAI ने दे रखे हैं यहाँ पे, ठीक है, बेसिक चीजें, ऐसा कुछ है नहीं। मालवेयर, अब ये जो है ना मालवेयर, डिनायल ऑफ फिशिंग, ये अलग अलग तरीके हैं डाटा को चोरी करने के लिए। अब ये नहीं कि ये इससे बिल्कुल डिफरेंट है, ये इससे बिल्कुल डिफरेंट है। तो भाई मालवेयर ना डीओएस डिनायल ऑफ अटैक से भी हो सकता है, मालवेयर फिशिंग से भी हो सकता है, मालवेयर स्पूफिंग से भी हो सकता है, और स्पूफिंग फिशिंग के साथ भी हो सकती है, सब आसपास में इंटरलिंकिंग है। तो ये मत सोचना कि यार सर उसमें डिफरेंस क्या है, इसमें डिफरेंस क्या है, नहीं भाई मालवेयर उन्होंने नाम दिया, मालवेयर फिशिंग के थ्रू भी डाल सकते हैं, मालवेयर स्पूफिंग के थ्रू भी डाल सकते हैं, और डिनायल ऑफ सर्विस के थ्रू भी डाल सकते हैं, फिशिंग और स्पूफिंग भी एक साथ करी जा सकती है। तो ये सब चीजें इंटरलिंक है। बस एग्जाम में अगर स्पेसिफिक कोई क्वेश्चन आ जाए, जनरली स्पेसिफिक क्वेश्चन में इतना ध्यान रखना, मेरे को लगता है ऐसे केस सिनेरियो पूछ सकती है और एमसीक्यू पूछ सकती है, और उसमें पूछेगी कि ये ये हुआ है, अब तुम बताओ इसके अंदर ये रैंसमवेयर है, ट्रोजन है, मोबाइल ट्रायल है, क्या है ये, ऐसे पूछ सकती है ऐसे एमसीक्यू वगैरह में। तो उस हिसाब से अपन को पढ़ना है ये।
मालवेयर क्या होता है, बहुत बेसिक लैंग्वेज के अंदर मालवेयर एक तरह का वायरस होता है, एक तरह का वायरस होता है जो अपने मोबाइल या फिर कंप्यूटर में डाल दिया जाता है। उस वो वैसे मोबाइल कंप्यूटर में गया तो आपको पता भी नहीं पड़ेगा, आपकी इंफॉर्मेशन सारी उसके पास जाती रहेगी, उस बंदे के पास, सामने वाला जो भी हैकर उसके पास आती रहेगी। जैसे रैंसमवेयर क्या होता है, ये देखो मालवेयर मालिशियस सॉफ्टवेयर होता है, कोई भी तरह का प्रोग्राम या फिर कोड, कोई भी तरह का प्रोग्राम या फिर कोड जो अपने हार्म के लिए होता है, अपने को हार्म पहुंचा सकता है। रैंसमवेयर क्या हो सकता है, रैंसमवेयर ये बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगता है, पहले बहुत चला था रैंसमवेयर तो, कि मतलब अपने डाटा को अपने कोई गलत सॉफ्टवेयर गलती डाउनलोड कर लिया ना, अपन इंस्टॉल कर लिया तो वो वायरस भी इंस्टॉल हो गया उसके साथ। अब वो क्या करेगा, हमने जितना भी कंप्यूटर का डाटा पूरा कंप्यूटर को बंद कर देगा, पूरा कंप्यूटर लॉक हो गया। सामने वाले हैकर की तरफ से आपको एक नोटिफिकेशन पॉपअप हो गई, बार बार कुछ नहीं चलेगा कि बोलेगा कि 1 करोड़ रुपए, 5 लाख रुपए, 10,000 रुपए जो भी, कि मेरे इस अकाउंट में ट्रांसफर करो, उसके बाद मैं आपका कंप्यूटर ओपन कर दूंगा। तो वो इनक्रिप्ट कर देता है सारी फाइलें, सारी फाइलें इनक्रिप्ट कर देता है। तो वो डिक्रिप्शन की तभी देगा, उसको डिक्रिप्ट करने की की तभी देगा जब आप उसको पेमेंट दोगे। तो रैंसमवेयर ये इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे। फाइललेस मालवेयर, आपको पता भी नहीं पड़ेगा आपने मालवेयर कब इंस्टॉल कर लिया। आपको कहीं पे ऐप सेक्शन में, सॉफ्टवेयर सेक्शन आप दोगे ना अनइंस्टॉल का कहाँ से करनी है ऐप्स की, क्या क्या ऐप्स है, वहाँ पर दिखेगा ही नहीं। वो एक हिडन मालवेयर होगा, हिडन मालवेयर होगा, आपको दिखेगा ही नहीं ईजिली। अब आपको पूरा मोबाइल या फिर कंप्यूटर पूरा फॉर्मेट करना पड़ेगा, ठीक है ना। आपको लगेगा कि ये बहुत लेजिटिमेट टू है, आपको लगेगा कि यार ये तो बहुत अच्छी चीज डाउनलोड कर रहा हूं मैं, वीएलसी प्लेयर डाउनलोड कर रहा हूं नॉर्मल, पर वो वीएलसी डाउनलोड करते करते मालवेयर आपने डाउनलोड करके इंस्टॉल कर दिया, आपको पता भी नहीं पड़ेगा। तो not require attacker to install, कोई भी कोड आपके सिस्टम में डायरेक्टली इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, वो छुपा हुआ रहेगा, फाइल लेस, कोई भी फाइल लेस है उसमें फाइल आपको दिखेगी नहीं कहीं पे। ट्रोजन, ट्रोजन होता है कि आपको बिल्कुल कोई अच्छा सॉफ्टवेयर डाउनलोड दिखेगा, लेजिटिमेटिव सॉफ्टवेयर दिखेगा। मतलब जैसे वीएलसी प्लेयर डाउनलोड करने आप गूगल पे गए थे, तो वीएलसी प्लेयर डाउनलोड करने आप गए थे वहां पे और आपको लगा कि हाँ मैं तो वीएलसी प्लेयर डाउनलोड कर रहा हूँ, पर असली के अंदर वो वीएलसी प्लेयर नहीं था, आपने जो इंस्टॉल कराना वो गलत मालवेयर इंस्टॉल कर दिया डाउनलोड करने के बाद। वो वीएलसी प्लेयर, इसलिए आपको वीएलसी की वेबसाइट से डाउनलोड करना चाहिए था। तो वो आप डिस्कस ही नहीं कर पाओगे कि असली वाला वीएलसी प्लेयर कौन सा था और लोकल वाला कौन सा था। फ्री डाउनलोड करने में पहुंच गए तो वो आपको फिर पीशिंग बैट वेबसाइट जो भी होती है ना, पीशिंग वेबसाइट, बैट वेबसाइट, जहाँ पे सट्टेबाजी करो, आप बना था यहाँ पे डाउनलोड करो, इसको डाउनलोड करो, उसे कभी डाउनलोड नहीं करनी चाहिए। मोबाइल मालवेयर कुछ नहीं, जो मोबाइल डिवाइसेस को टारगेट करने के लिए बना होता है, स्पेसिफिक मोबाइल डिवाइसेस को टारगेट करने के लिए। मोबाइल में मालशियस चीजें डाउनलोड करो, अनसिक्योर वाईफाई से आप कभी कनेक्टेड हो तो अनसिक्योर वाईफाई के थ्रू आपकी चीजें आपकी स्टेल कर लेगा डाटा, या फिर आपके मोबाइल में कोई मालवेयर भर देगा वो, ठीक है ना। तो रैंसमवेयर, फाइललेस मालवेयर, ट्रोजन और मोबाइल डाटा, ये पढ़ लिया अपन ने। अब डिनाइल ऑफ सर्विस, अब डिनाइल ऑफ सर्विस कुछ ही नहीं, कोई इतनी सर्विस करना, इतनी फॉल्स रिक्वेस्ट देना, कोई हैकर आपके सिस्टम पे इतनी फॉल्स रिक्वेस्ट देगा आपके कोई सर्वर पे कि इतनी उतने हजारों करोड़ों रिक्वेस्ट दे दी आपके सॉफ्टवेयर को फेल करने के लिए, तो आपका सिस्टम हजारों करोड़ों रिक्वेस्ट तो सहन ही नहीं कर पाएगा, आपका सॉफ्टवेयर डाउन हो जाएगा, ऑटोमेटिक सिस्टम आपका डाउन हो जाएगा, आपका सॉफ्टवेयर डाउन हो जाएगा। लाइक उसके आपकी वेबसाइट डाउन करनी है, हजारों लाखों करोड़ों क्लिक वो आपकी वेबसाइट पर करवा देगा एक डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक नाम से आती है, चीज आती है, तो वो डिनायल ऑफ सर्विस अटैक करा देगा, करोड़ों लोगों ने एक साथ क्लिक करने लग गए, आपको पूरा अमेजन का सर्वर ही डाउन हो गया, आपका अमेजन चलेगा नहीं, आपका अमेजन चलेगा नहीं। तो flood of the false request, flood network the false request, तो आप अपना रूटीन टाइम, रूटीन टास्क और रूटीन काम परफॉर्म ही नहीं कर पाओगे। तो इससे आपको डाटा का लॉस नहीं हुआ, डाटा का लॉस नहीं हुआ, पर वो अब आपको सॉफ्टवेयर आपका वो चलाने नहीं देगा, आपको एक घंटे तक आपकी वेबसाइट डाउन हो गया, एक घंटा आपकी वेबसाइट डाउन करके रख देगा। तो ऑर्गेनाइजेशन का टाइम कंज्यूम होगा और पैसा भी जाएगा उसको सही करने के लिए, उस अटैक से बाहर निकलने के लिए। बाकी इसमें डाटा का कोई लॉस नहीं हुआ है। पीशिंग, पीशिंग क्या होता है भाई, आपकी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन चुराना। अब ये मालवेयर के थ्रू भी हो सकता है, जैसे यहाँ पे आईसी ने इतने बोला है कि मालशियस फाइल या फिर आपको कोई भी ऐसी इंस्टॉल कर लिया आपने तो आपकी डाटा चुरा लेगा, आपका डाटा चुरा लेगा। विक्टिम के पास कुछ सेंसिटिव सेंसिटिव इंफॉर्मेशन चली जाती है विक्टिम का सेंसिटिव, तो अब email, SMS, phone, social media कहीं से भी मांग सकता है वो। जैसे ये होता है स्पेयर फिशिंग। अब इसके अंदर क्या होता है, एक मालशियस ईमेल आएगा, मालशियस ईमेल आएगा, उस ईमेल पे अगर आपने क्लिक कर दिया, उस ईमेल पे ईमेल आया आपके पास, ईमेल पे आपने क्लिक कर दिया इन्फॉर्मेशन पढ़ने के लिए, आपने गलत लिंक पे पहुंच गए आप, उस गलत लिंक पे पहुंचते फिर आपका डाटा उसके पास जा सकता है। वेलिंग, ये भी मुझे इंपॉर्टेंट लगता है। वेलिंग मतलब कोई भी सीनियर एग्जीक्यूटिव, सीनियर कंपनी के कंपनी के सीईओ, डायरेक्टर, उनके पास, उनके कंप्यूटर में उनके पास कोई डाटा रहता है, तो सीनियर कंप्यूटर, सीनियर एम्प्लॉयज को टारगेट करेंगे, सीनियर कंप्यूटर एम्प्लॉय पे टारगेट करेंगे, उनसे डाटा उनसे डाटा भरवाने की कोशिश करेंगे। बाकी पीशिंग और स्पूफिंग का मेन ऑब्जेक्टिव ये होता है, जैसे ये वाला जो है ये मैक्सिमम ऊपर सब में काम आएगा, डोमेन स्पूफिंग। जैसे किसी ने जो फेसबुक डॉट कॉम का पेज होता है ना, एफ बी डॉट कॉम का पेज, तो जैसे ही आप उस वेबसाइट को लॉगिन करोगे ना तो एफबी का जो पेज होता है ना बिल्कुल सेम टू सेम पेज दिखेगा आपको, सेम टू सेम पेज दिखेगा, पर असली में उसके लिंक में उसने गड़बड़ कर रखी है। मतलब वो एफबी का पेज तो उसने एग्जैक्ट उठा के डाल दिया कि एफबी का पेज ही है। अब आप यहाँ पे आईडी डाल दोगे लॉगिन करने के लिए, पासवर्ड डाल दोगे यहाँ पे लॉगिन करने के लिए, पर असली में वो आईडी पासवर्ड जो आप डालोगे ना वो एफबी का पेज नहीं होगा, वो असली में एक हैकर का बनाया हुआ फेक पेज है, जो आपको लगेगा कि असली में एफबी का पेज है, आप आईडी पासवर्ड डालोगे वो हैकर के पास पहुंच जाएगा। इसको कहते हैं डोमेन स्पूफिंग। तो जनरली तो वो यही होता है सब जगह, तो इसको डोमेन स्पूफिंग भी कहते हैं। पीशिंग भी इसी से रिलेटेड है। अब इतना डिटेल के अंदर अपन डीप में नहीं जाएंगे, पर पीशिंग भी इससे रिलेटेड है। तो स्पेयर पीशिंग के अंदर कोई ईमेल डाल दिया, ईमेल में आपने कोई इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी आपने गलती से जो आपको नहीं करनी चाहिए थी, आपको लगा कि सही डाटा मांग रहा है सामने वाला, आरबीआई से मेल आया, कहाँ से मेल आया वो सुना दिख रहा। वेलिंग मगरा टारगेट सीनियर एम्प्लॉय या फिर सी लेवल एग्जीक्यूटिव एम्प्लॉय को कि उनका पैसा वगैरह चुराना, उनसे इन्फॉर्मेशन वगैरह चुरानी है। Sorry, smishing, fraudulent text message आया कोई रेप्यूटेबल कंपनी से, मतलब आपको लगेगा कि यार ये जो टेक्स्ट मैसेज आया है ना वो तो मुझे आरबीआई ने भेजा, इनकम टैक्स ने भेजा, अमेजोन ने भेजा, पर असली में वो हैकर ने भेजा होगा। वो आपसे कोई डाटा मांग रहे होंगे, कोई लिंक पे क्लिक करा रहे होंगे, आपको आप वहाँ पे डाटा भी भेज दोगे या लिंक पे क्लिक भी कर दोगे, पर असली में वो हैकर ने भेजा था, वो अमेजोन का मेल नहीं। विशिंग, वॉइस फिशिंग, फोन कॉल वगैरह के थ्रू कोई भी आ जाएगा, आपका कॉल आएगा कि यार मैं एसबीआई से बोल रहा हूँ, एसबीआई बैंक से बोल रहा हूँ, आपका क्रेडिट कार्ड एक्सपायर होने वाला है तो मैं उसको अभी रिन्यू कर देता हूँ, नया क्रेडिट कार्ड भेज देता हूँ, आप आपके मेरे को बैंक डिटेल बता दो, तो वो उसको बोलेंगे विशिंग, उसको बोलेंगे विशिंग।
ठीक है सर। अपन ने पढ़ा रैंसमवेयर जो पैसे मांग के करता है, फाइललेस मालवेयर, ट्रो, ट्रो, ट्रोजन जो बैड वेबसाइट पर गलत आपने चीजें गलत चीजें डाउनलोड कर ली, मोबाइल मालवेयर। फिर डिनाइल ऑफ सर्विस आपने जो बार बार बहुत सारे रिक्वेस्ट किसी ने हैकर ने आपकी रिक्वेस्ट रेस कर दी। फिशिंग पढ़ा, उसमें आपने स्पेयर फिशिंग पढ़ा, स्पीयर फिशिंग पढ़ा, वो आपने ईमेल भेजा, स्पीयर फिशिंग से ईमेल भेजा। फिर मैं वेलिंग पढ़ा, वेलिंग, वेलिंग मतलब वेल, बड़े बड़े लोग, बड़े लोग, वेल मतलब बड़ा, वेल क्या होती है, बड़ी होती है ना वेल, तो टारगेटिंग सीनियर लेवल और सी लेवल एग्जीक्यूटिव। स्मिशिंग आपने पढ़ा कि कोई भी फ्रॉडुलेंट रेप्यूटेबल कंपनी बन के आपको मैसेज वगैरह कर रही है, अमेजन वगैरह बन के, पर वो अमेजन नहीं है इसलिए अंदर आपको कर रहा है, विशिंग फोन कॉल वगैरह पे करा। स्पूफिंग वही बोलेंगे ट्रस्टेड सोर्स, अपन को लगेगा ट्रस्टेड सोर्स से कुछ हुआ है, जैसे फेसबुक डॉट कॉम मैंने डोमेन स्पूफिंग बोला कि आपको एक बार तो लगेगा डोमेन, डोमेन और वेबसाइट, वेबसाइट आपको लगेगा कि असली में फेसबुक डॉट कॉम है, पर वो फेसबुक डॉट कॉम नहीं होगी, आप आईडी पासवर्ड डाल दोगे लॉगिन के लिए और वो हैकर के पास चली जाएगी। स्मू ईमेल स्पूफिंग वो भी ऐसे ही होगा, सेंडर का एड्रेस फोर्ज होगा, सेंडर के अंदर वो लिख देगा, कहीं भी उसने आईडी बना ली एक्स वाई जेड, मतलब एम्प्लॉय, एम्प्लॉय में से मतलब एम्प्लॉय हूँ तो मैं वहाँ पे बना दूंगा no reply at the rate Amazon, Amazon का जे ओ एन करके डॉट कॉम। अब मैंने कोई ये अमेज़न जेड ओ एन की जगह मैंने जे एन लगा दी, अपन कंफ्यूज रहेंगे, अपन को लगा कि अमेज़न असली है, तो अपन को सेंडर का एड्रेस, अपन को लगा कि अमेज़न से मिला है, अपन को लगा अमेज़न से मिला है, पर वो तो अमेजन जे ओ एन मतलब वो ठीक है ना, उससे मिला है। तो वो कोई भेज देगा कि अमेज़न से मिला है, आपके पास कोई गिफ्ट है तो आप गिफ्ट हम आपको फ्री में दे रहे हैं, आप इस लिंक पे क्लिक करके आपकी डिटेल भर दीजिए, बैंक डिटेल वगैरह, आपको शिपिंग चार्जेस पे करने हैं। आप गए शिपिंग चार्ज पे करने के चक्कर में आपका पूरा का पूरा बैंक बैलेंस खाली हो गया। तो आपको लगेगा अमेज़न से मेल आया, सेंडर का एड्रेस अमेज़न का, पर असली में अमेज़न का नहीं है, वो फेक हैकर का एड्रेस। फिर डोमेन स्पूफिंग और ईमेल स्पूफिंग। आपने मालवेयर पढ़ लिया, डिनाइल ऑफ सर्विस पढ़ लिया, फिशिंग पढ़ लिया, स्पूफिंग पढ़ लिया। आइडेंटिटी बेस्ड अटैक, अब अपन को इसके अंदर है कि आइडेंटिटी बेस्ड अटैक मतलब एक बार अपन ने कोई भी एक आईडी, एक आईडी पासवर्ड अपना कोई भी लीक हुआ, तो ये बेसिकली इसका कि एक आईडी पासवर्ड, तो अगर आप सेम आईडी पासवर्ड, आपने क्या, आपके दो बैंक अकाउंट है एसबीआई के और एक्सिस के, एसबीआई के एक्सिस, आपने एसबीआई के आईडी पासवर्ड और एक्सिस का आईडी पासवर्ड अगर सेम रख रखा है अगर आपने, ठीक है ना, इसके आईडी पासवर्ड अगर कॉम्प्रोमाइज हो गए, इसके आईडी पासवर्ड कॉम्प्रोमाइज हो गए, अब ना एक्सिस के अंदर भी वो हैकर सेम आईडी पासवर्ड लगा के आपका डाटा पैसे चुरा लेगा। तो वो क्या अपनी आइडेंटिटी फेक कर रहा है कि मैं ही हेमंत सोमानी हूँ या मैं ही एक्स वाई जेड बंदा हूँ। तो आपके आईडी पासवर्ड क्रेडेंशियल अगर कॉम्प्रोमाइज हो गए तो सेम आईडी पासवर्ड अगर मल्टीपल अगर आपने लगा रखे तो सबके डाटा उसके पास चला जाएगा। इनसाइडर थ्रेट मतलब किसी फॉर्मर, कोई पुराना एम्प्लॉय या फिर अभी जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय है उसी के पास कंपनी के आईडी पासवर्ड है, बैंक अकाउंट के, उसके पास बहुत सारी कॉन्फिडेंशियल डिटेल है, वो किसी के साथ मिल जाए, किसी के साथ मिल जाए और वो हैकिंग करना शुरू हो जाए कंपनी की, वो अपनी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन कंपनी के बैंक के आईडी पासवर्ड वगैरह किसी को शेयर कर दे, सेंसिटिव डाटा। डीएनएस, अब यार ना डीएनएस टनलिंग तो तुम्हारे को ऐसे दिया है ना, ऐसे ही उठा के जैसे हम बिल्कुल IT के भयंकर बंदे हैं। डीएनएस टनलिंग मेरे को पढ़ना पड़ा, डीएनएस टनलिंग मैं तुमको शॉर्ट में बताता हूँ, पढ़ना मेरे को डिटेल में तो बताऊंगा अभी। अब जैसे होता है तुमने किसी डोमेन पे क्लिक करा, तुमने किसी डोमेन पे क्लिक करा, जैसे www.fb.com पे, तो तुम जब fb.com पे क्लिक करोगे ना, क्लिक करोगे तो इसकी क्लिक करने के बाद डोमेन पे जब तुम क्लिक करोगे ना, इसकी रिक्वेस्ट जाती है एक सर्वर पे। अब वो डायरेक्ट पेज नहीं खुलेगा और डोमेन का, डोमेन का पेज नहीं खुलेगा, इस पे एक सर्वर पे रिक्वेस्ट जाएगी, इस पे एक सर्वर पे रिक्वेस्ट जाएगी। अब जैसे रिक्वेस्ट जाएगी ना, फिर तुम्हारे कंप्यूटर स्क्रीन पे ये सर्वर ना भेजेगा कि अब ये पेज सामने वाले बंदे को शो करो। जैसे आपने www.com का इस सर्वर पे रिक्वेस्ट जाएगी, एक सर्वर जाता है, फिर वो सर्वर बोलेगा कि ये वाला फेसबुक का पेज यहाँ पे खोल के दो इस जिस यूजर ने क्लिक करा। तो ये जो प्रोसेस हो रहा है ना, वहां पे कोई बीच में हैकर आके टांग अड़ा देगा। तो जैसे ये क्या सर्वर ने तो भेजा कि ये वाला पेज खोल के दो, अब हैकर कोई नया पेज डाल देगा, हैकर ये वाला पेज हटा के अपना खुद का कोई हैकर नया पेज इंसर्ट कर देगा कि ये सर्वर तो बोला ये वाला पेज ओपन करने दो, पर हैकर बीच में आ गया और हैकर ने बोला कि नहीं इसको ये पेज ओपन कराओ, ये पेज। तो सामने वाले यूजर को लगेगा कि अच्छा सर्वर ने ये रिक्वेस्ट दी क्यों, मैंने तो एफ बी डॉट कॉम डाला, तो हैकर ने बोला ये पेज हटा, हैकर ने बोला ये वाला पेज डाला, वहां पे आईडी पासवर्ड डाल देगा और आपका काम ही खत्म। वहाँ पे तो होता है डीएनएस टनल, एक टनल बना के घुसना, एक टनल बना के बीच में घुसना। ये साइबर अटैक है जो डोमेन नेम सर्वर को क्वेरी जैसे अपन देते हैं तो जैसे रिस्पॉन्स आएगा उसका, ये देखो रिस्पॉन्स आएगा उसका, तो उसके अंदर वो ट्रांसमिट कर देगा अपनी कुछ अनलिश मालवेयर वाली डाटा, जिससे वो डाटा एक्सट्रैक्ट कर दे। हाँ हाँ, मेरे को बड़ा पढ़ना पड़ गया इस चैप्टर को पढ़ाने के लिए तुमको। हम्म, क्या मैं भी आईटी का एक्सपर्ट थोड़ी ना हूँ भाई, सीधी बात है, कोई भी नहीं है यार, मतलब अपने मैं सीए में कौन होगा इतना। आईओटी बेस्ड अटैक, ये कुछ नहीं है, बाद में पढ़ाऊंगा तुमको आईओटी क्या होता है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स, किसी भी चीज को इंटरनेट से कनेक्ट करना, किसी भी चीज को इंटरनेट से कनेक्ट करना आईओटी होता है। लाइक मोबाइल डिवाइस इंटरनेट से कनेक्टेड, तो ये भी एक आईओटी डिवाइस है। गाड़ी अगर है, जैसे आजकल इलेक्ट्रिक, बाद में पढ़ाता हूँ चलो, तो इंटरनेट और डिवाइस अगर कहीं भी किसी भी चीज को अपन ने इंटरनेट से कनेक्ट कर दिया, वॉशिंग मशीन को, टीवी को, टीवी भी आजकल आईओटी से कनेक्टेड होती है, तो उस पर कोई भी साइबर अटैक हो सकता है, तो वो आईओटी बेस्ड अटैक है। साइबर रिस्क के स्टेजेस क्या क्या होते हैं, साइबर रिस्क के स्टेजेस क्या क्या होते हैं भाई? तीन थे क्या, मेरे को चार क्यों याद आ रहे थे, अच्छा नहीं तीन ही तो है यहाँ पे। हाँ, असेस इंपैक्ट मैनेज, साइबर रिस्क को असेस करो, साइबर रिस्क कहाँ कहाँ पे कैसे हो सकती है, साइबर रिस्क कहाँ कहाँ पे कैसे क्या क्या हो सकती है, उसको पहले असेस करो, ढूंढो अच्छे से, असेस करो उसका इंपैक्ट क्या हो सकता है, पहले तो उसको ढूंढो, फिर देखो कि उसका इंपैक्ट क्या क्या हो सकता है, उसको ढूंढो उसका इंपैक्ट क्या क्या हो सकता है, अब उसको मैनेज करो, उसको ढूंढो उसका इंपैक्ट क्या क्या हो सकता है, फिर उसको मैनेज करो, उसको ढूंढो असेस करो, उसको ढूंढो फिर उसका इंपैक्ट देखो, उसको ढूंढो उसका इंपैक्ट देखो, फिर उसका उसको ढूंढ को इंपैक्ट करो, उसको मैनेज करो, ढूंढो इंपैक्ट करो, असेस इंपैक्ट और फिर उसको मैनेज करो, असेस इंपैक्ट और मैनेज करो, ठीक है। असेस करके ढूंढा, फिर उसका इंपैक्ट देखा अपन ने क्या क्या इंपैक्ट हो सकता है, फिर उसको मैनेज करा, उसको मैनेज करा, असेस इंपैक्ट और मैनेज, असेस इंपैक्ट और मैनेज। तो आपको सबसे पहले असेस करना है। हर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कुछ कॉमन थ्रेट तो होते ही है, जैसे हर ऑर्गेनाइजेशन में कुछ कॉमन थ्रेट तो होती है, साइबर रिस्क कुछ होती है, तो कॉमन थ्रेट के अंदर इनसाइड, अंदर से एक सबके अंदर एक कॉमन चीज है, जैसे कॉमन थ्रेट होता है ना हर ऑर्गेनाइजेशन, तो सबके अंदर एक कॉमन चीज है, अंदर से सब हैंडसम होते हैं, अंदर से सब हैंडसम होते हैं, बाहर से कैसे भी हो पर अंदर से सब हैंडसम होते हैं, अंदर सब हैंडसम होते हैं, अंदर सब हैंडसम होते हैं, अंदर सब हैंडसम होते हैं। इनसाइड से, इनसाइड के अंदर सबके अंदर एक कॉमन चीज है, सब अंदर से हैंडसम होते हैं। हैंडसम को रैंसम कर दो, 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 हैंडसम को रैंसम कर दो।
अंदर सबके अंदर एक कॉमन चीज होती है, अंदर सब हैंडसम होते हैं, तो उसको रिस्क को असेस करना, रिस्क को असेस करना है। तो भाई अपन को देखना है कि कहाँ कहाँ पे रैंसमवेयर आ सकता है, कहाँ कहाँ पे रैंसमवेयर आ सकता है। ये रैंसमवेयर जो पैसा मांग के रुपए मांगता है, तो अपन को असेस करना है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रैंसमवेयर आने के चांसेस है, तो आपको एंटीवायरस लगाने ही लगाने पड़ेंगे। तो अपन असेस करेंगे हर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रैंसमवेयर आ सकता है। तो इनसाइड से सब, इनसाइड के अंदर सबकी कॉमन चीज है कि अंदर सब हैंडसम होते हैं। तो इनसाइड, इनसाइडर कमिटिंग मालशियस एक्टिविटी, जो कंपनी के अंदर के बंदे वही कोई मालशियस काम कर जाए, एम्प्लॉय वगैरह ऐसी कोई हरकत कर जाए, इनसाइड के अंदर सबके अंदर एक कॉमन चीज है, वो हैंडसम होते हैं। Common criminal using email phishing के कॉमन एक्टिविटी होती है सबके अंदर, कोई ईमेल फिशिंग भेज दे, कोई आईडी पासवर्ड डाल देने कि, तो आपको हर सबको ट्रेन करो कि भाई कोई भी ऐसा ईमेल आए तो आपको देखना पड़ेगा, हर किसी को रिस्पॉन्ड मत कर देना ऐसा कुछ, तो आपको ये चीज़ें उनको ट्रेन करना पड़ेगा। तो इनसाइडर के अंदर सबके अंदर एक कॉमन चीज होती है, common email phishing, common email phishing, अंदर सब हैंडसम होते हैं, तो रैंसम होते हैं, रैंसम आ सकता है यहाँ पे आपका समय रैंसम हो सकता है। तो ये साइबर इसको असेस करना कि ये ये चीज़ें तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जनरली हो ही सकती है। तो उसका इंपैक्ट क्या होगा, इसका इंपैक्ट क्या होगा, ये केवल आईटी पे इंपैक्ट नहीं करेगा, इसका पूरा बिजनेस लेवल पे, पूरे का पूरा बिजनेस लेवल पे इंपैक्ट करेगा। एंटिटी का रेपुटेशन लॉस भी हो सकता है कि इतनी बड़ी कंपनी पे आईटी डाटा हैक हो गया, कस्टमर की सारी इन्फॉर्मेशन लीक हो गई, हैकर के पास चले गई, गूगल पे पब्लिक कर दी हैकर ने सारी इन्फॉर्मेशन, तो उसका पूरा का पूरा एंटिटी का रेपुटेशनल लॉस भी आ सकता है। तो कभी भी अगर आप पे रिस्क हुआ तो उसका क्या इंपैक्ट आपका हो सकता है कि कभी डाटा हैक वगैरह हो गया तो क्या इंपैक्ट हो सकता है। तो भाई एक तो अपनी कॉस्ट लगेगी, जैसे रैंसमवेयर ने अटैक करा तो उसको पैसा देना पड़ता है ना, रैंसमवेयर को पैसा देना पड़ता है, अपनी कॉस्ट लगेगी अगर रैंसमवेयर ने अटैक करा तो। साथ में अपनी प्राइवेसी भी ब्रीच हो गई, सारी में पूरी प्राइवेसी भी तो ब्रीच हो गई, अपना पूरा पूरा डाटा चले गया, पूरा पूरा डाटा चले गया, पूरा डाटा उसके पास आ गया। तो अपने आईपी राइट भी उसके पास आ गए, जो इन, इन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के राइट होते हैं ना कुछ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के लिए ये राइट मेरा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का, वो राइट भी उसके पास चले गया। तो हो सकता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से पूरा धंधा चल रहा हो, अपना आईपी राइट्स वगैरह पूरा बिजनेस ही बंद कर दे, पूरा बिजनेस ही बंद कर दे, इसको बंद कर दो, बैंक को यहाँ पे बंद कर देना, पूरा बिजनेस बंद हो जाए। तो भाई अगर किसी ने अटैक करा, किसी ने अटैक करा तो आपकी कॉस्ट लगेगी, क्योंकि रैंसमवेयर तो पैसा मांगता है, रैंसमवेयर तो पैसा मांगता है, आपकी कॉस्ट लगेगी। प्लस प्राइवेसी की भी पूरी ठुक गई, प्राइवेसी की भी पूरी ठुक गई, आपका डाटा पूरा उसके पास, पूरा डाटा उसके पास चले गया। जैसे आईपी के राइट भी आपके उसके पास चले गया, आईपी के राइट भी उसके पास चले गया, तो हो सकता है ना बिजनेस बंद हो सकता है बिजनेस बंद हो जाए। कॉस्ट लगेगी क्योंकि उस रैंसमवेयर तो पैसा मांगा, रैंसमवेयर तो पैसा मांगेगा, साथ में हमने प्राइवेसी भी तो ठुक गई क्योंकि उसने सारा डाटा ले लिया, प्राइवेसी भी ठुक गई उसके पास सारा डाटा चले गया, आईपी राइट भी उसके पास चले गए, हो सकता है अपना बिजनेस बंद हो जाए। तो कॉस्ट क्या क्या लगेगी, रेगुलेटरी कॉस्ट, कुछ रेगुलेटरी कॉस्ट भी आप पे लग सकती है। रेगुलेटरी कॉस्ट लग सकती है कि आपका डाटा चोरी हो गया, कस्टमर ने आप पे केस कर दिया कि आपने मेरा डाटा सही से नहीं संभाला, आपका मेरा डाटा लीक कर दिया आपने, तो वो रेगुलेटरी कॉस्ट भी आप पे लग सकती है। फाइन्स एंड पेनल्टी लग सकती है, रेगुलेटरी कॉस्ट लग सकती है, फाइन्स एंड पेनल्टीज लग सकता है। रैंसमवेयर कभी भी किसी भी सिस्टम के अंदर आ सकता है, प्राइवेसी ब्रीच हो सकती है, कोई पर्सनल डाटा भी कंज्यूमर वगैरह का हैक हो सकता है, ठीक है, रैंसमवेयर हो सकता है। डाटा का लॉस होगा तो रेपुटेशन लॉस वगैरह भी आपका साथ में होगा। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आपकी थी वो चोरी हो सकती है, इसका सामने वाला कॉम्पिटिटर एडवांटेज उठा सकता है, बिजनेस इंटरप्ट हो सकता है आपका, ठीक है ना। तो कॉस्ट लग सकती है अगर आप इन्वेस्टिगेशन रेमेडिएशन एक्शन वगैरह हुआ कि इन्वेस्टिगेशन रेमेडी के लिए आपको कॉस्ट इनकर करनी पड़ सकती है।
तो भाई कॉस्ट लग सकती है अगर रैंसमवेयर ने, रेगुलेटरी कॉस्ट और फाइनेंशियल पेनल्टी कॉस्ट लग सकती है। अगर रैंसमवेयर ने अटैक करा तो अपनी प्राइवेसी की भी ठुक जाएगी और डाटा भी लीक हो जाएगा, ब्रीच ऑफ प्राइवेसी और डाटा लॉस हो सकता है आपका, आईपी राइट्स भी गए, उस वजह से बिजनेस बंद हो सकता है, बिजनेस इंटरप्ट हो सकता है। तो आपने सबसे पहले क्या पढ़ा, साइबर रिस्क। इनसाइड के अंदर सबके अंदर कॉमन चीज होती है कि रैंसमवेयर की सब अंदर से हैंडसम होते हैं। फिर अपने पढ़ा इंपैक्ट क्या होगा, पहले असेस करा, फिर अपने इंपैक्ट देखा, फिर अपने उसको मैनेज कैसे करा। अब अपन ने पढ़ लिया कि अब यही इंपैक्ट हो सकता है, अब इसको मैनेज कैसे करें, इसको मैनेज कैसे करें। भाई कुछ नहीं, इसको मैनेज करने के लिए रिस्क को समझो, पहले रिस्क को समझो, फिर क्या उसके अगेंस्ट अपने पास साइबर सिक्योरिटी है, जो भी रिस्क अपन ने असेस करी, इंपैक्ट करी ना, इंपैक्ट क्या क्या हो सकता है उसका, उस रिस्क को समझो, क्या उस रिस्क के अगेंस्ट अपने पास साइबर सिक्योरिटी है, क्या उस रिस्क के अगेंस्ट अपने पास कोई साइबर सिक्योरिटी है, क्या उस रिस्क का, अगर साइबर सिक्योरिटी है तो उस सिक्योरिटी को अलाइन करो, अगर साइबर सिक्योरिटी है, अगर साइबर सिक्योरिटी है तो उस रिस्क को अलाइन करो एंटिटी के ऑब्जेक्टिव से, कि एंटिटी का क्या ऑब्जेक्टिव है। पहले उस रिस्क को समझो क्या रिस्क है, क्या उस रिस्क के अगेंस्ट जो भी अपन को रिस्क मिली ना, क्या उस रिस्क के अगेंस्ट अपने पास कोई साइबर सिक्योरिटी है क्या, क्या उस रिस्क के अगेंस्ट अपने पास कोई साइबर सिक्योरिटी है क्या। अगर साइबर सिक्योरिटी है तो सिक्योरिटी को अलाइन करो ऑब्जेक्टिव से, सिक्योरिटी को अलाइन करो ऑब्जेक्टिव से, सिक्योरिटी को अलाइन करो ऑब्जेक्टिव से। फिर जो बची हुई रिस्क बची ना, बची हुई रिस्क बची, उसको कोई डॉक्यूमेंट कर लो अगेंस्ट कंट्रोल। थोड़ी बहुत रिस्क बची, बाकी तो साइबर सिक्योरिटी से अपन ने हटा दी ना पूरी रिस्क साइबर। अब जो बची हुई थोड़ी बहुत रिस्क पड़ी बची है ना, उसको डॉक्यूमेंट कर लो कि ये अपने को कितना इंपैक्ट और कर देगी, ये क्या ही इंपैक्ट कर लेगी, छोटी मोटी रिस्क बची अब तो। सबसे पहले तो अंडरस्टैंड करो, अपन को क्या करना है, अंडरस्टैंडिंग लेनी है holistic about the cyber risk, holistic understanding लेनी है साइबर रिस्क कहाँ कहाँ पे कैसी कैसी साइबर रिस्क हो सकती है, कैसे कैसे अंडरस्टैंड करती है, क्या उस साइबर रिस्क के अगेंस्ट अपने पास कोई साइबर सिक्योरिटी है क्या, असेस एग्जिस्टिंग आईटी और साइबर सिक्योरिटी अपने पास क्या क्या है उस रिस्क के अगेंस्ट। पहले रिस्क समझो कि कहाँ कहाँ पे साइबर रिस्क हो सकती है, कहाँ कहाँ पे साइबर रिस्क हो सकती है। अब उस साइबर रिस्क के अगेंस्ट, अब उस साइबर रिस्क के अगेंस्ट कहाँ कहाँ पे अपने को अपने पास साइबर सिक्योरिटी है, अब उस साइबर रिस्क के अगेंस्ट अपने पास कहाँ कहाँ पे साइबर सिक्योरिटी है, अब उस साइबर रिस्क के अगेंस्ट कहाँ कहाँ पे अपने पास साइबर सिक्योरिटी है। पहले अंडरस्टैंडिंग लो साइबर रिस्क की, फिर एग्जिस्टिंग आईटी के अगेंस्ट, तो अपने पास existing IT and cyber security कहाँ कहाँ पे। अब जो भी साइबर सिक्योरिटी है उसको अलाइन करो ऑब्जेक्टिव के साथ, अलाइन करो साइबर सिक्योरिटी को स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव के साथ, अलाइन करो साइबर सिक्योरिटी के ऑब्जेक्टिव के साथ। तो ये तीनों पॉइंट प्रोसेस के अंदर जा रहे हैं। फिर अब जो भी रिमेनिंग बची कि यार इतनी रिस्क तो है, इतनी तो मैं कंट्रोल से बाद में मिटिगेट कर लूंगा, डॉक्यूमेंट कर लो। हाँ भाई अंडरस्टैंड कर लो कि इतनी रिस्क तो मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ, एक्सेप्ट कर सकता हूँ, उसको डॉक्यूमेंट कर लो क्या ये मेरी कंपनसेटिव कंट्रोल इतनी रिस्क को तो कर लेंगे, मिटिगेट कर लेंगे, इतने कंट्रोल तो मेरे पास ये छोटी मोटी रिस्क को हैंडल कर देंगे। तो ऐसे अपन को मैनेज करना है कि अंडरस्टैंड करो कहाँ कहाँ पे रिस्क है, उसके अगेंस्ट कोई साइबर सिक्योरिटी है क्या, अगर साइबर सिक्योरिटी है तो उसको अलाइन करो उसको ऑब्जेक्टिव के साथ, और जो भी बची हुई थोड़ी बहुत रिस्क है जो मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ उसको डॉक्यूमेंट कर लो कि इतनी तो मेरे कंट्रोल मिटिगेट कर लेंगे। तो इसको मैंने मैनेज करना था। अपन क्या बताऊँ असेस कैसे करनी है, असेस के अंदर की भाई अंदर से इंटरनली सबके अंदर, इनसाइड के अंदर, इनसाइड के अंदर सबके अंदर एक कॉमन चीज है ईमेल फिशिंग वाली कि अंदर सब हैंडसम होता है, हैंडसम का रैंसम। फिर इंपैक्ट अपन ने पढ़ा था, कॉस्ट लगेगी साइबर सिक्योरिटी की कॉस्ट लगेगी, अगर रैंसम आ गया तो प्राइवेसी डाटा ब्रीच भी हो जाएगी, आईपी राइट पर चलेगा तो बिजनेस भी, बिजनेस की भी ठुक जाएगी। फिर अपन को देखना पड़ेगा कि मैनेज कैसे करना, उसको मैनेज कैसे करना है। फिर अपन ने ये तीनों पॉइंट हो गए अपने।
ये ऊपर वाला रिलेटेड पॉइंट है, refer stage two, refer stage two, ये अपने यहाँ पे पढ़ लिया कि साइबर अटैक जो है ना वो फाइनेंशियल सिस्टम को भी इंपैक्ट कर सकते हैं। साइबर अटैक हुआ, आईटी सिस्टम तो गया, आईटी का डाटा गया, तो अपन को ना यहाँ पे उसको बताना है कि अब आपको उसको कैसे असेस करोगे, कैसे असेस करोगे, तो मतलब क्या क्या इंपैक्ट हो सकता है अपने को। वो बोला कि क्या फाइनेंशियल डाटा पे इंपैक्ट होगा क्या आपका आईटी रिस्क है? हाँ भाई फाइनेंशियल डाटा पे भी तो इंपैक्ट होगा, अपन ने पढ़ा है, तो उस पर कॉस्ट लगेगी, ये सब ये था ना, रेगुलेटरी कॉस्ट लगेगी, प्राइवेसी चली जाएगी, डाटा लॉस हो जाएगा, तो इसका फाइनेंशियल इंपैक्ट भी तो होगा। तो अपन को केस टू ऊपर का स्टेज टू समझाना है। प्लस अपन को अटैकर के पास अथॉरिटी आ जाएगी अपना फाइनेंशियल रिकॉर्ड जो भी है ना, फाइनेंशियल ट्रेंड वगैरह, वो उसको मॉडिफाई कर सके। ऑटोमेटिक कुछ बिजनेस के रूल बने हुए कि डाटा ऐसे प्रोसेस होगा, ऐसे प्रोसेस होगा, ऐसे प्रोसेस होगा, वो उसको मॉडिफाई कर सकता है। ऑटोमेटिक कंट्रोल जिस पर मैनेजमेंट रिलाई कर सकती है उस पर भी, उसकी भी ठोक सकता है वो। तो risk of material misstatement FS पे हो सकता है, फाइनेंशियल सिस्टम पे भी इंपैक्ट करेगा करेगा अगर कोई साइबर अटैक होगा तो। मैं समझ रहा हूँ इसके अंदर बहुत सारे पॉइंट आ रहे हैं जो मैं तुमको बार बार याद करा रहा हूँ, ट्रिक कर रहा हूँ, आगे भी और आएंगे इसको, मैं तो ये भी बोल रहा हूँ आगे भी अभी आने वाले हैं, पर इसमें मेरे पास कोई ऑप्शन बचा नहीं है भाई। आईसीआई ने तुम्हारे साथ गेम करा, मैं कुछ नहीं कर रहा, मैं तो और याद करा रहा हूँ तुमको। अगर तुम खुद पढ़ते ना तो पता नहीं तुम्हारा क्या होता, कैसे याद करते, क्या करते हैं। मैंने तुम्हारे लिए ट्रिक वगैरह बना के सब रख तो रखी है। ये है सर कि है ना, डिस्क्राइब करो कि साइबर सिक्योरिटी फ्रेमवर्क है, कुछ फ्रेमवर्क होते हैं साइबर सिक्योरिटी के लिए, फ्रेमवर्क इंटरनल कंट्रोल टाइम, कि आपको क्या क्या चीज अपने साइबर सिक्योरिटी से मिटिगेट करने के लिए कुछ फ्रेमवर्क बना रखे हैं कि आपको ये फ्रेमवर्क आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रखना है ताकि कोई भी साइबर सिक्योरिटी आए तो आप उससे अच्छे से डील कर पाओ। तो भाई कुछ भी नहीं है, साइबर सिक्योरिटी फ्रेमवर्क आपको हर एक ऑर्गेनाइजेशन में कैसे रखने हैं। R R P D I, R R P D I तो मैंने यहाँ पे तुमको दे रखा है याद करने के लिए। Respond, recover, P D I, protect, detect, identify, protect, detect, identify. पर कोशिश करना इसको सीक्वेंस के अंदर लिखो, आइडेंटिफाई करना, प्रोटेक्ट, डिटेक्ट करना, फिर रिस्पॉन्ड, रिकवर करना, identify, protect, detect, respond, recover. इसको टोन के साथ याद कर सकते हो, इसको तुम कैसे याद कर सकते हो, टोन के साथ। Identify, protect, detect, respond, recover, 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 identify, protect, साथ बोलो भाई, identify, protect, detect, respond, recover, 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 identify, protect, detect, respond respond recover, identify, protect, detect, respond, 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 recover. Identify करना रिस्क को, तो सबसे पहले तो क्या करना पड़ेगा अपन को, ए बी सी जी। अब मुझे पता नहीं पड़ा था इसमें आईसीआई कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे क्वेश्चन एस एम के अंदर तो ये दे दिया पूरा पूरा, अब इतना बड़ा कोई आंसर लिखेगा थोड़ी ना भाई, तो मैंने तुमको इसके अंदर की भी ट्रिक दे दी। सबसे पहले ए बी सी जी तुमको याद रखना पड़ेगा, इसको मैं कुछ नहीं करता। A B C, A B C alphabetical order में एक जी और तुमको लगाना है कि मुझे कुल मिला के मुझे साइबर सिक्योरिटी रिस्क को असेस करना है कि कहाँ कहाँ पे रिस्क हो सकती है, कहाँ कहाँ पे रिस्क हो सकती है और कितना इंपैक्ट वो कर देगी अगर साइबर सिक्योरिटी रिस्क हुई तो। तो मुझे ढूंढना पड़ेगा पहले कि कहाँ कहाँ पे रिस्क हो सकती है, तो आइडेंटिफाई करना रिस्क को, रिस्क असेसमेंट प्रोसेस के अंदर मुझे ध्यान रखना पड़ेगा ए बी सी जी।
कि असेट के अंदर रिस्क हो सकती है तो मुझे असेट मैनेज करना पड़ेगा। असेट के अंदर क्या रिस्क होगी, जो भी डिजिटल असेट एंटिटी की पेटेंट राइट, कॉपीराइट वगैरह वो किसी ने चुरा लिए, पेटेंट चुरा लिए, कॉपीराइट चुरा लिए, कोई भी डिजिटल असेट एंटिटी ने क्रिप्टो करेंसी वगैरह रख रखी है वो चुरा ली, तो ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, पेटेंट, कॉपीराइट, ये असेट होती है। तो उस हिसाब से मुझे देखना पड़ेगा कि मुझे फिजिकली उसको बार बार मैनेज करना पड़ेगा। तो मुझे यहाँ पे क्या देखना पड़ेगा, रिस्क को मैनेज कैसे करना है, रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस। तो उसको मैं कैसे रिस्क को मैनेज करूंगा, तो मुझे आइडेंटिफाई करूंगा कि जो भी असेट है ना, असेट वगैरह है उसमें बार बार वेरीफाई करती रहूँगा, कॉपीराइट सही है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी सही है, किसी ने चुराया नहीं है, वो नहीं करा है। तो ए बी सी, बी से बिजनेस एनवायरनमेंट, बिजनेस का एनवायरनमेंट मुझे ऐसे रखना पड़ेगा कि मतलब सब कुछ अच्छे से डील कर सके, सब कुछ अच्छे से डील हो सके कि आईटी सिस्टम रिलेटेड कहाँ कहाँ पे रिस्क हो सकती है, क्या क्या कंट्रोल है बिजनेस के एनवायरनमेंट। मुझे सारे एम्प्लॉय को समझा समझा के रखूंगा कि यहाँ यहाँ पे रिस्क हो सकती है, ये कंट्रोल अपन को रखना है। तो पूरे बिजनेस का एनवायरनमेंट मैं अच्छे तरीके से रखूंगा आईटी रिलेटेड चीज़ों के लिए। ए बी सी, सी से कंडक्ट पीरियोडिक रिस्क असेसमेंट, हर पीरियड पे मैं रिस्क असेस करता रहूंगा कि कहाँ कहाँ पे मेरी आईटी से रिलेटेड रिस्क हो सकती है, क्या क्या इंपैक्ट कर सकती है। हर टाइम पे मेरे को ये रिस्क फ्रेमवर्क में ये सब चीज़ मुझे रखनी है कि मैं ये चीज़ करूंगा, असेट को मैनेज करूंगा प्रॉपर से, बिजनेस इन्वायरमेंट आईटी रिलेटेड अच्छा बनाऊंगा, पीरियोडिकली कि मैं रिस्क को असेस करूंगा, कंडक्ट पीरियोडिक रिस्क। ए से असेट मैनेजमेंट, ए से असेट मैनेजमेंट, ए से असेट मैनेजमेंट, ए से मैनेजमेंट, बी से बिजनेस एनवायरनमेंट, बी से बिजनेस एनवायरनमेंट, ए बी, ए से असेट मैनेजमेंट, बी से बिजनेस एनवायरनमेंट, सी से conduct periodical review, conduct periodical risk assessment, conduct periodical risk assessment, A B C G, G से गवर्नेंस, जी से गवर्नेंस कि भाई कहाँ कहाँ पे मतलब मुझे ऐसा गवर्नेंस सेट करना पड़ेगा, एंटिटी एज ए होल के ऊपर से गवर्नेंस ऐसा सेट करना पड़ेगा कि कभी भी कोई साइबर सिक्योरिटी रिस्क आई ना तो मेरे फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को कैसे इंपैक्ट कर सकती है। अगर ऐसी कभी भी रिस्क आई तो मेरे को पूरा डाटा सेट करना पड़ेगा। कभी भी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को मेरे डाटा ने हैक कर लिया, इनक्रिप्ट कर लिया, तो उसका मेरे पास कोई बैकअप रहेगा क्या अलग से, मैं उसको कैसे रिकवर कर सकता हूँ, उसका गवर्नेंस सेट करूंगा मैं। Management will able to recover the financial data, तो करेगा नहीं कर पाएगा, रेवेन्यू कैसे रिकॉग्नाइज करूंगा मैं, तो उसका एक गवर्नेंस स्ट्रक्चर पूरा मैं बना के तैयार रखूंगा, ठीक है। A B C G, asset recover, asset management, business environment, conduct periodical risk assessment और गवर्नेंस, ठीक है ना। तो ये A B C G, A B C फिर जी, ए बी सी जी, तो रिस्क को असेस करना, फिर प्रोटेक्ट करना, फिर क्या करूंगा, प्रोटेक्ट करूंगा। अब मुझे क्या है, एंटिटी को प्रोटेक्ट करना है, सेफ गार्डिंग ऑफ असेट, मेनली क्या मुझे प्रोटेक्ट करना है, प्रोसेस है, प्रोसेस करने की प्रोसेस का पे भी इंपैक्ट ना हो, plus safe guarding of asset, asset की असेट को सेफ गार्ड करना, असेट को सेफ गार्ड मुझे करना पड़ेगा। डाई लगा के प्रोटेक्ट कैसे करूंगा, कोई भी असेट गिर रही होगी मैं डाई लगा के प्रोटेक्ट कर लूंगा उसको। कोई भी असेट तुम्हारे मोबाइल गिर रहा है, वो असेट गिर रहा है, मैं डाई लगा के उसको कैच कर लूंगा, डाई लगा के कैच कर लूंगा। इसको याद ऐसे ही करना है, क्या करूँ यार, मेरे पास कोई हाथ में ही नहीं बचा ऑप्शन, इतनी चीजें याद करनी पड़ेगी क्योंकि मुझे नहीं पता भाई ऐसे यहाँ पे कैसे क्वेश्चन पूछ के गेम खेलेगा। इतने पॉइंट ऐसे को नहीं देने चाहिए थे, कचरा भर रखा है, पर ठीक है सर। डाई लगा के मैं प्रोटेक्ट कर लूंगा, डाई लगा के प्रोटेक्ट कर लूंगा, डाई लगा के प्रोटेक्ट कर लूंगा। तो मेरे को कैसे प्रोटेक्ट करना है, डाटा सिक्योरिटी लगानी है, डाटा सिक्योरिटी लगानी है, हर जगह डाटा की सिक्योरिटी लगानी है कि भाई कहीं भी, भी मतलब डाटा सिक्योरिटी जैसे एंटीवायरस वगैरह लगा दिया, डाटा प्रोटेक्ट रहे, जितनी भी मैं डाटा को प्रोटेक्ट करने के लिए सिक्योरिटी लगा सकता हूँ वो मुझे लगानी पड़ेगी कुल मिला के। D A double A double A I, D double A I, A से एक्सेस कंट्रोल, ए से एक्सेस कंट्रोल कि आईडी पासवर्ड लगा दो सिस्टम पे, हर कोई अनऑथराइज वाला बंदा आके उसको एक्सेस ना कर पाए सिस्टम को। डबल ए अवेयरनेस एंड ट्रेनिंग, अब मैं हर सारी टीम को अवेयरनेस की ट्रेनिंग देता रहूंगा बंदों को कि भाई तुम ऐसे ऐसे तरह के फ्रॉड होते हैं, ऐसी तरह की रिस्क होती है, तुम कभी भी हर किसी ईमेल का रिप्लाई मत कर देना, उन लोगों को अवेयरनेस और ट्रेनिंग देता रहूंगा। डी डाटा डाटा सिक्योरिटी, डी से डाटा सिक्योरिटी, डी से डाटा सिक्योरिटी, ए से एक्सेस कंट्रोल, ए से एक्सेस कंट्रोल, वापस ए से, ए से, वापस ए से क्या था अवेयरनेस एंड ट्रेनिंग, वापस ए से awareness and training, awareness and training, access control, awareness and training, डा डा ई ई, डाई से I, I information protection process and process, क्या मेरे को इन्फॉर्मेशन को कैसे प्रोटेक्ट करना है उसका एक प्रोसेसर बना के रखूंगा, उसका पूरा प्रोसेस और प्रोसेस बनाऊंगा कि मैं कैसे इन्फॉर्मेशन सिस्टम को अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकता हूँ। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक असेट मेरे पास जो जो भी है उसको मैं कैसे प्रोटेक्ट कर सकता हूँ, मुझे पूरा अच्छा सा प्रोसेस और प्रोसेसर बना के रखने पड़ेंगे। डाई लगा के मुझे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, डाई लगा के मुझे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। Data security, access control, awareness और इंफॉर्मेशन प्रोटेक्शन, ठीक है ना। D double A I, D double A I. Identify करा, identify protect detect, identify protect detect, identify protect detect, identify protect detect, identify protect detect. बाकी तो मैं तुमको सिनोनिम दे रखे यहाँ पे आर आर पी डी आई, इसको याद करने के लिए, पी डी आई के लिए, ये पी ए हो गया, आई ए हो गया, डी ए हो गया, आर आर पी डी आई, पर ऐसे इसको टोन से भी याद कर सकते हो। Identify protect detect, identify protect detect, protect हो गया अपना डिटेक्ट। अब डिटेक्ट मैं कैसे करूंगा, कुछ नहीं, साइबर सिक्योरिटी इसको मुझे टाइम टू टाइम मॉनिटर करना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ पे कैसी रिस्क हो सकती है, कोई नया सिस्टम लगाया तो कैसी रिस्क हो सकती है, कोई नया प्रोसेस लगाया, कोई नया टाइप का वायरस आया, तो मुझे कुल मिलाकर डिटेक्ट करना है, टाइम टू टाइम मैं मॉनिटर करता रहूंगा, हर चीज़ें मॉनिटर करता रहूंगा। तो मैं कंट्रोल प्रोसेसर लगाऊंगा आइडेंटिफाई करने के लिए कि कहाँ कहाँ पे साइबर सिक्योरिटी रिस्क हो सकती है और उसका क्या इंपैक्ट होगा मेरी एंटिटी पे, क्या इंपैक्ट होगा मेरी एंटिटी पे। तो मॉनिटर डिटेक्ट करूंगा मैं कि कहाँ कहाँ पे सिक्योरिटी ब्रीच हो सकते हैं, एंटीवायरस लगाऊंगा, फायरवॉल के लॉग चेक करूंगा, एंटीवायरस और फायरवॉल के लॉग चेक करूंगा। लॉग्स मुझे बताएंगे कि आपके पास ये वाला वायरस आया था और इस वायरस को हमने डील कर लिया, तो मुझे मॉनिटर करता रहूंगा कि अच्छा इस वेबसाइट से मेरे पास ये वायरस आया था, तो मैं अगली बार वो वेबसाइट चलाऊंगा या नहीं, तो वो लॉग्स चेक करता रहूंगा कि हाँ ये वाला वायरस आया था, वो मेरे एंटीवायरस ने डील कर दिया, तो मैं डिटेक्ट करता रहूंगा, मुझे कुल मिला के डिटेक्ट करनी है चीज़ें, ठीक है ना। तो आइडेंटिफाई प्रोटेक्ट कर लिया, आइडेंटिफाई कर ली मैंने, आइडेंटिफाई कैसे कर ली, A B C G, A B C G, A से अपन ने क्या करा था, ए से असेट मैनेजमेंट करा, एसेट मैनेजमेंट, बी से बिजनेस एनवायरनमेंट, बी से बिजनेस एनवायरनमेंट, सी से कंट्रोल पीरियोडिक रिस्क असेसमेंट और जी से गवर्नेंस। फिर अपन ने डाई लगाई थी, डाई लगाई थी एसेट को प्रोटेक्ट करने के लिए, डाई लगाई थी एसेट को प्रोसेस करने के लिए, अपने data security, access control, awareness and फिर इंफॉर्मेशन प्रोटेक्शन। फिर अपन ने डिटेक्ट करा, आइडेंटिफाई प्रोटेक्ट डिटेक्ट, फिर उसके बाद respond recover, identify protect detect respond recover, identify protect detect respond recover. Respond से आर, उसका आर से आरसीएम ट्रिक हो गई, आर से रिस्पॉन्ड, आर से आरसीएम ट्रिक हो गई, और वैसे रिकवर से आर और फिर यहाँ से आर आई सी, रिकवर से आरसीएम, क्या है रिकवर से आर आई सी, रिस्पॉन्ड से आरसीएम, रिस्पॉन्ड से आरसीएम, रिकवर से आर आई सी। यही है मेरे पास, और कोई तरीका नहीं है तुमको याद कराने का, मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, बाकी तुम देख लो, ठीक है ना। बाकी तुम इसको दो चार बार देखोगे ना तो याद होगा, कोई दिक्कत नहीं है ऐसा कि पॉइंट बहुत कॉमन कॉमन है, पॉइंट बहुत कॉमन है, बहुत इजीली दिमाग में आ जाएंगे। रिस्पॉन्ड करना, अब कभी भी साइबर सिक्योरिटी आ गई, कोई भी ऐसा इंसिडेंट हो गया कि कभी मेरे को कोई साइबर अटैक हो ही गया मेरे पे, तो उसको कैसे रिस्पॉन्ड करूंगा मैं वो देखूंगा कि मैंने कोई रिस्पॉन्स की प्लानिंग बना रखी है क्या कि मैं इसको कैसे रिस्पॉन्ड करूंगा। तो हर इस चेंज के लिए मेरे पास एक रिस्पॉन्स की प्लानिंग होनी चाहिए। कभी भी मेरे पास अटैक हो जाए, मेरा डाटा हैक हो जाए तो मैं उसको कैसे छुड़वाऊंगा, या फिर कभी भी मेरा डाटा इनक्रिप्ट कर दिया किसी हैकर ने तो कि मेरे पास कोई बैकअप रहेगा क्या वो डाटा का, तो मैं उस बैकअप को मेरे मेरे जो मेन सिस्टम है उसके अंदर कैसे डालूंगा। तो पूरी प्लानिंग होनी चाहिए, रिस्पॉन्स की प्लानिंग। कभी भी ऐसा कुछ हो जाए तो मेरे पास कोई रिस्पॉन्स की प्लानिंग होनी चाहिए। प्लस कम्युनिकेट करूंगा, कभी भी ऐसा कुछ हो जाए तो मैं टीसीडब्ल्यू को पूरा मैं बताऊंगा कि मेरे पास ये है रिस्पॉन्ड की प्लानिंग, मेरे पास ये है कि कभी भी कुछ ऐसा होगा तो मैं इसको ऐसे रिकवर करूंगा। तो टीसीडब्ल्यू को बता दो, डोज इन चार्ज गवर्नेंस को, कि मेरे पास ऐसी प्लानिंग है, उसको कम्युनिकेट कर दो। मिटिगेट एंड इंप्रूवमेंट, कि अब मेरे पास कभी ऐसा कुछ हो गया तो मैं कैसे मेरी लिटिगेशन कॉस्ट इसकी कितनी आएगी, इन्वेस्टिगेशन कॉस्ट कितनी आएगी, कि हाँ भाई अब मैं उसका केस लड़ूंगा, क्या लड़ूंगा, कंज्यूमर ने मेरे पे केस ठोक दिया कि आपने मेरा डाटा कैसे लीक कर दिया, लिटिगेशन कॉस्ट, इन्वेस्टिगेशन कॉस्ट, अब जो भी मेरे पास रिमेडियल कॉस्ट होगी कि अब ये नया वाला एंटीवायरस लेना पड़ेगा, नए फायरवॉल लेने पड़ेंगे, उसकी कितनी कॉस्ट आएगी वो भी मुझे देखना पड़ेगा। तो रिस्पॉन्स की प्लानिंग मैं मैनेजमेंट को कम्युनिकेट भी कर दूंगा और उसको मिटिगेशन इंप्रूवमेंट में उसकी क्या कॉस्ट आने वाली भी देखूंगा, ठीक है। तो अब जैसे रिस्पॉन्ड की प्लानिंग थी ना, वैसे रिकवर करने की, अब वो हो गया है अटैक, अब मेरे को डाटा असली में रिकवर करना है। यहाँ पे तो मैंने रिस्पॉन्स की प्लानिंग वगैरह बना रखी थी, अब यहाँ पे असली में हो चुका है अटैक, तो मेरे पास जैसे रिस्पॉन्स की प्लानिंग थी ना, वैसे रिकवर की प्लानिंग है, रिकवर की प्लानिंग है, सेम है, रिस्पॉन्स प्लानिंग रिकवर। यहाँ पे था मिटिगेशन एंड इंप्रूवमेंट था, यहाँ पे भी इंप्रूवमेंट है, यहाँ पे भी इंप्रूवमेंट है, यहाँ पे भी इंप्रूवमेंट है, और यहाँ पे कम्युनिकेशन था, यहाँ पे भी कम्युनिकेशन है, तीनों के अंदर सेम पॉइंट आ गया। यहाँ पे response planning, mitigation, improvement, communication, यहाँ पे रिकवर प्लानिंग, इंप्रूवमेंट और कम्युनिकेशन, सेम के सेम पॉइंट यहाँ पे आपको डालने हैं, ठीक है ना। जैसे मैंने R I C R C M कोई फर्क नहीं पड़ रहा। रिकवरी प्लानिंग हो गया, अटैक हो गया, तो आप रिकवर कैसे अब करना है आपको, इंप्रूवमेंट कैसे करना है, आप आपके एंटीवायरस वगैरह अपग्रेड करके चलो, आपके इंटरनल कंट्रोल अपग्रेड करके चलो, जो पैचेस होते हैं एंटीवायरस के पैच होते हैं कुछ, तो उसको अपग्रेड करते रहो टाइम टू टाइम पे, कम्युनिकेट करो रेगुलेटरी बॉडीज को, अगर कोई भी आप पे रिक्वायरमेंट है कि भाई हमारा डाटा हैक हो गया था, रेगुलेटरी बॉडी को आप बता दो, ठीक है ना सर। तो identify, protect, detect, respond, recover, identify, protect, detect, respond, recover, identify, protect, detect, respond, recover, ये अपने बड़ा रिस्क को कैसे मैनेज करना है, साइबर सिक्योरिटी रिस्क को कैसे मैनेज करना है, identify, protect, detect, respond, recover, identify, protect, detect, respond, recover. तो रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस हमेशा होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, रिस्क मैनेजमेंट। अब आ जाएगी आपको क्या क्या, मतलब ऊपर जो अपन ने पॉलिसी लगाई, रिस्क मैनेजमेंट फ्रेमवर्क लगाया, उसके अलावा आपको क्या क्या कंट्रोल रखने हैं, आपको क्या क्या कंट्रोल रखने हैं साइबर रिस्क के लिए। तो हमेशा आपको इंटरनल कंट्रोल हमेशा अच्छे रखने हैं। तो आपको ना साइबर रिस्क, आप जो भी इंटरनल कंट्रोल लगाओगे, आप जो भी इंटरनल कंट्रोल होते हैं ना आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो उस इंटरनल कंट्रोल के अंदर आप ये चीजें भी लगाओ कि कोई भी साइबर रिस्क भी आपके इंटरनल कंट्रोल को इंपैक्ट ना कर सके। तो जो भी आप इंटरनल कंट्रोल लगा रहे हो ना, वो साइबर रिस्क को ध्यान में रख के इंटरनल कंट्रोल लगाओ कि यहाँ पे साइबर रिस्क भी हो सकती है, तो मेरा इंटरनल कंट्रोल किसी में भी, चाहे मैं परचेज टू पेबल में लगा रहा हूँ, जैसे एग्जाम्पल परचेज टू पेबल, पेबल में अगर मैं इंटरनल कंट्रोल लगा रहा हूँ तो पेबल में मैंने इंटरनल कंट्रोल के अंदर लगा रखा है कि भाई ना पहले ये बंदा चेक करेगा, फिर सीएफओ एंड में अप्रूव करेगा, फलां डिग्रा पूरी अथॉरिटी। तो मुझे ये भी देखना है कि पेबल के अंदर कोई भी गलती से वेंडर मास्टर, वेंडर मास्टर के अंदर पेबल, वेंडर मास्टर मतलब कि जो भी आ, मेरा जो वेंडर था, वेंडर का मेरे पास क्या सिस्टम के अंदर ना मैंने बैंक डिटेल लिखी हुई थी, तो कोई भी है ना वहाँ पे अनऑथोराइज एक्सेस करके हैकर वगैरह उस बैंक डिटेल को चेंज नहीं कर दे, उस बैंक डिटेल को चेंज नहीं कर दे, और जो पेमेंट होगा ना वो पेमेंट फिर मैं वेंडर को करने जाऊंगा तो हैकर को हो जाएगा, हैकर को हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ मुझे दिमाग में रख के कंट्रोल लगाने पड़ेंगे ये सारी चीज़ों के। तो अब जैसे ये भाई ये चैप्टर लंबा खिंच गया, ये चैप्टर आप कुछ नहीं कर सकते ऐसे, चलो ठीक है। तो भाई control around vendor and setup modification, जो वेंडर का भी दूंगा एग्जांपल दिया ना कि वेंडर जो अकाउंट है वेंडर वाला, जो वेंडर का किसको पेमेंट करना है मुझे, तो वेंडर में क्या क्या रिस्क हो सकती है, उसमें मुझे क्या क्या कंट्रोल में ध्यान में रखने पड़ेंगे। जैसे वेंडर के अंदर कोई बैंक अकाउंट डिटेल उसकी चेंज कर दिया, क्रिटिकल वेंडर को इन्फॉर्मेशन चेंज कर दिया, मैं पेमेंट करने जा रहा हूँ वेंडर को, चले गया हैकर को अंदर। तो भाई अगर कोई भी कम्युनिकेशन आया है मुझे डिटेल्स अपडेट करने का कि सामने वाला मुझे कोई कम्युनिकेशन करा मेल वगैरह पे, तो कोई भी कम्युनिकेशन अगर आया है मेरे पास कि वेंडर की डिटेल कोई भी चेंज करने का, कोई भी कम्युनिकेशन आया अगर वेंडर की डिटेल चेंज करने का, तो उस वेंडर की डिटेल को कौन चेंज करेगा और किस सिस्टम में चेंज करेगा। कोई भी मेरे पास कम्युनिकेशन आया, ईमेल आया कि हाँ भाई मेरा वेंडर मेरे बैंक अकाउंट चेंज कर लिया मैंने, आज तक मेरा पहले बैंक अकाउंट एसबीआई में था, अब एक्सिस में हो गया, वेंडर मेल डाला। अब जो मेरे पास मेल आया ना, तो कौन सा मेरा बंदा, मेरा कौन सा बंदा उसको चेंज करेगा और किस सिस्टम में चेंज करेगा, कौन बंदा चेंज करेगा, किस सिस्टम वेरीफाई करे, चेंज करेगा, उसको वेरीफाई भी तो करना पड़ेगा चेंज करने के बाद कि असली में उस वेंडर ने मेल करा था या किसी हैकर ने मेल करा था वो। तो भाई कम्युनिकेशन मेरे पास कोई आया तो कौन चेंज करेगा, किस सिस्टम में चेंज करेगा और वेरीफाई कौन करेगा, कौन चेंज करेगा, किस सिस्टम में चेंज करेगा और चेंज होने के बाद वेरीफाई कौन करेगा, कौन चेंज करेगा। कोई भी मेरे पास कम्युनिकेशन आया, अगर मेरे पास कोई भी कम्युनिकेशन आया तो कौन चेंज करेगा, किस सिस्टम में चेंज करेगा और वेरीफाई कौन करेगा। कोई मेरे पास कम्युनिकेशन आया तो कौन चेंज करेगा, किस सिस्टम में चेंज करेगा और वेरीफाई कैसे कौन करेगा, कौन चेंज करेगा, किस सिस्टम में चेंज करेगा और वेरीफाई कैसे करेगा। क्या कोई भी कम्युनिकेशन आया है क्या अदर कम्युनिकेशन चैनल के थ्रू, मतलब वेंडर को बोला था तुमको बताना है और कोई भी कम्युनिकेशन चैनल के थ्रू कुछ भी मेल आया है क्या कि रिक्वेस्ट करना है वेंडर मास्टर में चेंज करो, तो क्या मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन की एक बार चेंज, मतलब मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन मतलब कि एक बार वेरिफिकेशन के बाद दूसरी बार उसको क्रॉस कंफर्म करना, मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन कि एक बार मेल करा उसके बाद वो बंदा मेल भी करेगा, व्हाट्सअप भी करेगा, टीम्स पे मैसेज डालेगा, मल्टी फैक्टर तीन जगह आप बताओ, तीन जगह आप बताओ, उसके बाद हम आपको चेंज करेंगे, तीनों जगह बताओ, लेटर भी लिख के भेजो, ईमेल भी लिख के भेजो, तो मल्टी फैक्टर ऑथेंटिफिकेशन करके भेजो आप, ठीक है। फिजिकली भी हमको एक रिक्वेस्ट लेटर करके भेजो, मेल भी भेजो, दोनों अगर आपने करे तो मल्टी फैक्टर ऑथराइज हो गया तो हम आपको फिर चेंज कर देंगे। क्या कोई भी कम्युनिकेशन आया है क्या और कौन चेंज करेगा, कौन रिस्पॉन्सिबल है वेंडर डाटा चेंज करने के लिए। हर कोई तो चेंज नहीं कर सकता ना, पता लगा हैकर आके चेंज कर दिया, आपकी कंपनी का कोई एम्प्लॉय आके गंदा सा चेंज कर दिया, छोटा सा उठा के।
कौन चेंज करेगा, किस सिस्टम में चेंज करेगा। तो आप कौन सी टेक्नोलॉजी वगैरह यूज ले रहे हो सिस्टम के अंदर, क्या वो बहुत ज़्यादा ईजी टेक्नोलॉजी तो नहीं है ना, मतलब कि वायरस को बहुत ईजिली अंदर ले ले, मतलब वायरस से बहुत ईजिली उस पर हैक कर सके, ऐसा कुछ तो टेक्नोलॉजी नहीं है ना। तो कौन चेंज करेगा, कम्युनिकेशन आया तो कौन चेंज करेगा, किस सिस्टम में चेंज करेगा, कौन सी टेक्नोलॉजी अपन यूज ले रहे हैं, मतलब वेंडर डाटा वगैरह को चेंज वगैरह करने के लिए, और वो जो भी आपने चेंज करा उसके बाद वापस वेरीफाई करना, मॉडिफिकेशन को वेरीफाई करना। Authentication protocol defined as verify modification, जो भी आपने वेरीफाई मास्टर डाटा चेंज कराना, एंड में उससे कॉल करके वापस कंफर्म कर लो कि देख तूने जो मेरे को रिक्वेस्ट रेज करी थी, मैंने वो मास्टर डाटा पे चेंज भी कर लिया है, call back procedure, call back procedure की मैंने तेरे को चेंज कर लिया, ठीक है ना। कोई कम्युनिकेशन आई तो कौन चेंज करेगा, किस सिस्टम में चेंज करेगा, और उसको वेरीफाई करना। Electronic transfer of fund, control around electronic transfer of the fund. Electronic transfer of fund मतलब पहले तो क्या होता था, फिजिकल कैश देते थे, किसी को चेक देते थे, अब सारे इंटरनेट बैंकिंग से ट्रांसफर हो रहा है, सारा पैसा इंटरनेट बैंकिंग से ट्रांसफर हो रहा है, मतलब कोई भी वायर नहीं है, no wireless transfer, zero wire है वहाँ पे, ठीक है ना। तो कोई भी आपको ट्रांसफर रिक्वेस्ट के लिए फ्रॉडुलेंट ट्रांसफर रिक्वेस्ट दे सकता है कि मेरे को ट्रांसफर करो, मैं वेंडर हूँ, आपका ये नहीं है, कोई भी झूठी रिक्वेस्ट दे सकता है वेंडर बन के, तो उसको कौन अप्रूव करेगा, कैसे करेगा, वो फलान डिगरा। तो हर किसी सिस्टम पे कोई हर कोई ट्रांसफर करने वाला बंदा नहीं बिठा देंगे। कोई भी सिस्टम पे मैंने कोई भी बंदा बिठा लिया, कोई पढ़ा लिखा नहीं है, किसको कुछ नहीं पता है, हर कोई बिठा दिया, वो हर पेमेंट को अप्रूव करता जा रहा है। केवल एक एजुकेटेड बंदा बिठाएंगे, हर किसी सिस्टम पे हर कोई बंदा नहीं बिठाएंगे, हर सिस्टम पे केवल एक एजुकेटेड बंदा बताएंगे जो एजुकेटेड बंदा बताएंगे जो पेमेंट को अप्रूव करेगा, ऑनलाइन पेमेंट को सब कुछ वो बंदा अप्रूव करेगा, ताकि ऑथेंटिकेशन रिव्यू अप्रूवल भी हो जाए, ताकि ऑथेंटिकेशन रिव्यू अप्रूवल भी हो जाए अच्छे से, क्योंकि एजुकेटेड बंदा है तो ऑथेंटिकेशन रिव्यू अप्रूवल करके चेक करेगा, ऑथेंटिकेशन रिव्यू अप्रूवल करके चेक करेगा। तो सिस्टम पे हर किसी बंदे को नहीं बिठा देंगे भाई ऐसे चेक वेक करने को, थोड़ा एजुकेटेड बंदा बिठाएंगे ताकि ऑथेंटिकेशन रिव्यू अप्रूवल करके चेक करेगा। तो कौन सी सिस्टम टेक्नोलॉजी आप यूज़ ले रहे हो जीरो वायर ट्रांसफर के लिए, जिसमें वायर कुछ भी नहीं, ऑनलाइन सब कुछ ट्रांसफर हो रहा है, आप इंटरनेट बैंकिंग यूज़ ले रहे हो, कौन सा वीपीएन यूज़ ले रहे हो, कौन सा बैंकिंग नेटवर्क यूज़ ले रहे हो, वो सब कौन सी सिस्टम टेक्नोलॉजी आप यूज़ ले रहे हो। तो सिस्टम पे एजुकेटेड बंदा बैठाएंगे भाई, हर कोई बंदा नहीं बैठाएंगे। जो भी पर्सन रिस्पॉन्सिबल होगा उस ऑनलाइन ट्रांसफर के लिए वो एजुकेटेड बंदा होगा, ताकि उसको पता पड़े कौन सी फ्रॉड है, कौन सा फिशिंग स्कैम है, यहाँ पे पैसा ट्रांसफर नहीं करना है। ऑथेंटिकेशन रिव्यू अप्रूवल भी होगा। ऑथेंटिकेशन प्रोटोकॉल लगाओ कि एक बार बंदे ने अप्रूव करा तो दूसरा बंदा वापस दूसरा भी अप्रूव करेगा, कॉल बैक करके प्रोसेस करेगा कि हाँ भाई मैं वापस अप्रूव कर रहा हूँ आपका पेमेंट, या आप ही ने रिक्वेस्ट रेस करी है ना पेमेंट करने की, ये सवाल प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल लगाना पड़ेगा। तो सिस्टम पे वो केवल एजुकेटेड बंदा ही बिठाओ, हर किसी को मत बिठा देना, और ऑथेंटिकेशन प्रोटोकॉल भी लगाओ ताकि ऑथेंटिकेशन रिव्यू वगैरह भी कर लेगा वो बंदा। ठीक है सर, वेंडर मास्टर हो गया, ऑनलाइन पेमेंट हो गया। फिर patch patch management, patch management मतलब एक समझो सिक्योरिटी पैचेस होते हैं, जैसे एंटीवायरस होता है ना, एंटीवायरस, तो एंटीवायरस के अंदर कुछ पैचेस होते हैं, कुछ पैचेस, ताकि आपके हर एक वायरस को बचाने के लिए टाइम टू टाइम अपडेट करना, उसको अपडेट करना, पैच को अपडेट करते रहो, एंटीवायरस को अपडेट करते रहो, उसको एंटीवायरस समझ के चलो तुम अभी।
ठीक है। सर रैंसमवेयर अटैक आ गया तो अपने वल्नरेबिलिटी सिक्योरिटी वल्नरेबल हो जाती है, डाटा डिस्ट्रॉय कर सकता है, क्योंकि कुछ पैचेस आपने अपग्रेड नहीं करे, टाइम टू टाइम आपने एंटीवायरस अपग्रेड नहीं करा था, ठीक है ना। तो क्या कोई भी एंटीवायरस आपको बोलता है क्या, नोटिफाई करता है कि बाबा नोटिफिकेशन नहीं आता, कोई खील वगैरह का बार बार आता रहता है, मेरे तो बहुत आता था, मैंने तो अनइंस्टॉल ही करवा दिया उसको हटा के, मतलब वैसे तो मुझे अपडेट करना चाहिए था, मैंने अनइंस्टॉल कर दिया, बहुत नोटिफिकेशन देता, परेशान करता रहता था वो। तो ना कोई भी नोटिफिकेशन आता है क्या आपके पास कि भाई बार बार उसको कि स्कैन करो, आपके पास फ्रॉड हो सकता है, फ्रॉड हो सकता है, उसको अपडेट करो, स्कैन करो, मैनेज करो, तो ऐसा कुछ है क्या आपके पास? कोई ऐसा आता है क्या नोटिफिकेशन कि आप बार बार कि कोई भी आपके पास नोटिफिकेशन आता है कि एंटीवायरस वगैरह रिलेटेड कि आप टाइमली बेसिस पे स्कैन करो, टाइमली बेसिस पे स्कैन करो, वो सब करो, और उसको कौन मैनेज करने वाला है, उसको कौन मैनेज करने वाला है, कोई आईटी टीम वगैरह है या क्या है आपके पास? क्या कोई भी पैचेस का आपके पास एक्सटर्नल वेंडर से बार बार नोटिफ आता है क्या, कैसे विंडोज़ से का कोई पैचेस है इसको विंडोज़ अपडेट करो, विंडोज़ अपडेट करो, तो कोई भी बार बार नोटिफिकेशन आता है कि आपका पैचेस का कोई एक्सटर्नल वेंडर से, और आप बार बार उसको क्या स्कैन करते हो क्या, पीरियोडिकली आप उसको स्कैन करते हो क्या, पीरियोडिकली आप स्कैन करते हो क्या कि हाँ भाई ये पैचेस अभी तक मैंने इंस्टॉल नहीं करा, इसको मैं स्कैन करूँ, वायरस स्कैन करूँ। पैच मैनेजमेंट प्रोग्राम आपने कोई लगा रखा है क्या एनटीटी ने कि हाँ भाई हर हर पाँच दिन के अंदर ये पेज अपडेट करने के लिए जाएगा, अपडेट ऑटोमेटिक हो जाएगा, अगर बंदा नहीं करेगा तो सिस्टम काम नहीं करेगा उसका, ऐसा कुछ पैच मैनेजमेंट प्रोग्राम आपने लगा रखा है कि ऑटोमेटिक अपडेट हो रहा वो आपको देखना पड़ेगा। ठीक है सर, ये भी हो गया। हाँ मेन जो है ना यहाँ तक है, फिर भी आपका ये वाला एक है, दो तीन पेज हो रहे हैं कि याद करने वाले ज़्यादा पॉइंट याद है, उसके बाद कुछ समझने लायक उसके बाद याद करने लायक कुछ ऐसा बचेगा नहीं, क्योंकि वो याद कोई कर ही नहीं सकता है, सीधी बात, बचेगा नहीं होता, वो याद कोई कर ही नहीं सकता है। पर ठीक है, अभी एक बार करते हैं, मैं नीचे बताता हूँ। रिमोट ऑडिट और वर्चुअल ऑडिट कुछ ही नहीं, मतलब ऑडिटर ना आजकल ऑडिटर कोई फिजिकल अपनी कंपनी में आके, ऑडिटर अपनी जैसे रिलायंस पेट के ऑडिट कर रहे हो, रिलायंस पेट मुंबई के अंदर है, पर तुमने रख रखा है कोई सूरत का ऑडिटर। अब सूरत वाला ऑडिटर सूरत वाला ऑडिटर बार बार मुंबई आके ऑडिट ना करेगा, वो सूरत वाला ऑनलाइन ऑडिट कर लेगा पूरी की पूरी। उसको कुछ आपसे पूछना होगा, आपसे टीम्स वगैरह पे, जूम्स वगैरह पे, व्हाट्सएप कॉल पे मीटिंग कर लेगा, कॉल कर लेगा। डाटा शेयर करना है तो ऑनलाइन कोई प्लेटफॉर्म बना दोगे कि आप डाटा इधर से अपडेट कर अपलोड कर दो इधर से, ये इधर से डाटा मेरे पास मिल जाएगा, तो डाटा बना एक्सचेंज करने के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हो गया, मीटिंग वगैरह करने के लिए ऑनलाइन हो गया, तो दूर से रिमोटली ऑडिट कर लेगा, रिमोटली ऑडिट कर लेगा। तो उसके फायदे नुकसान दोनों है भाई, वही है। ऑडिटर ऑनलाइन सिस्टम यूज लेता है पूरी ऑडिट करने करने, करने के लिए, आजकल ऑनलाइन मीन से कर लेता है, या फिर पार्शियल और कंप्लीटली वर्चुअल की दो चार दिन तो यह आ गया, बाकी दिन मैंने वर्चुअल ऑडिट कर ली उठा के। ऑडिट एविडेंस भी वो ऑनलाइन ही उठा रहा है, डॉक्यूमेंटेशन रिव्यू भी ऑनलाइन ही कर रहा है, वो सब चीज़ें ऑनलाइन ऑनलाइन कर रहा है वो। तो अब उसको ऑडिट के अंदर आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी पूरी की पूरी कि आपको स्कोप के अंदर और शेड्यूल क्या रखना है कि मैं भाई तीन घंटे रोज तेरे को इतने दिनों तक दस लेके दस तारीख से लेके बीस तारीख तक मैं तेरे को इतने इतनी बजे अपना कॉल रहेगा हमेशा, तो पूरा शेड्यूल मिटा के रखना पड़ेगा। ऑडिट प्लानिंग के टाइम पे सबको देखना पड़ेगा कि मैं वर्चुअल ऑडिट कब करूँगा, कितने दिन वर्चुअल करूँगा, कितने दिन फिजिकल करूँगा, सारा ऑडिट प्लानिंग के अंदर तुमको देखना पड़ेगा।
जब भी आप रिमोट ऑडिट करोगे तो आपको क्या क्या चीज़ें कंसीडर करनी है, क्या क्या चीज़ें दिमाग में रखनी है। ऑडिटर मस्ट डेवलप टेलर, तो आपको स्ट्रेटेजी कुछ डेवलप रखनी है दिमाग में। Auditor must develop a tailored strategy to ensure remote audit जो है ना आपकी रिक्वायरमेंट मीट कर रही है। रिमोट ऑडिट आपकी रिक्वायरमेंट मीट कर रही है। आप जब भी जब भी आप रिमोट ऑडिट बना रहे हो तो आपको एक स्ट्रेटेजी पहले दिमाग में रखनी पड़नी है कि भाई मैं फिजिकली ऑडिट नहीं करूंगा, रिमोट ऑडिट करूंगा, तो मेरे को क्या क्या सॉफ्टवेयर की जरूरत होगी, जूम्स पे मीटिंग करनी है, टीम्स पे मीटिंग करनी है, डाटा किस प्लेटफॉर्म पे शेयर होगा, मेरा डाटा का जो शेयर करेगा लीक तो नहीं हो जाएगा, एंटीवायरस तो है ना मेरे पास प्रॉपर, सामने वाला बंदा कोई मैनिपुलेट करके डाटा तो नहीं दे देगा मुझे, ये सारी चीज़ों का मुझे ध्यान रखना है, स्ट्रेटेजी बना के रखनी है। तो ये बेसिक है कि आप रिमोट ऑडिट करने के पहले क्या चीज़ें देखोगे, क्या रिमोट ऑडिट ऑडिट को रिमोटली करना पॉसिबल भी है क्या, कि मैं प्रोसेस कर पाऊंगा या फिर मुझे उधर उस फिजिकली प्लेस पे प्रेजेंट होकर करना पड़ेगा, क्या डाटा सिक्योर रहेगा नहीं रहेगा, क्या डाटा सिक्योर रहेगा या नहीं रहेगा, क्योंकि वो डाटा मुझे ऑनलाइन मोड से देगा, हो सकता है बीच में कोई हैकर उठा ले डाटा को, हैकर उठा ले। प्लस क्या मैं रिस्क असेस कर लूंगा कि जो भी मेरे को डाटा वगैरह चाहिए, ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, वो मेरा जो भी मेरा ऑडिट का ऑब्जेक्टिव है वो मेरा पूरा हो जाएगा ना रिमोट ऑडिट से। तो ये चीज़ें पहले दिमाग में रखे चलना, बहुत बेसिक चीज़ है ये तो, कि मेरे को पहले ही सारी क्या है फिजिबिलिटी प्लानिंग देखने की, फिजिबल है ना भाई, मैं रिमोट ऑडिट कर तो पाऊंगा ना, डाटा वगैरह की कहीं सिक्योरिटी कॉन्फिडेंशियलिटी से कहीं कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं जाएगा, पॉसिबल है ना, फिजिबिलिटी है ना, डाटा वगैरह कहीं कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं हो पाएगा, और रिस्क मेरी मिटिगेट रिस्क तो कुछ रहेगी नहीं ना, मेरी ऑडिट अच्छे से कंप्लीट हो जाएगी ना। तो अब कुछ ही नहीं, फिजिबिलिटी प्लानिंग कि भाई ऑडिट की टाइमलाइन, मीटिंग प्लेटफॉर्म जूम पे क्या करोगे, टाइमलाइन कब तक ऑडिट कंप्लीट करनी है, जूम पे कॉल करोगे, टीम्स पे कॉल करोगे, किस मीटिंग प्लेटफॉर्म करना है, डाटा एक्सचेंज कैसे करना है, कौन सी वाले पे, गूगल ड्राइव पे करना है या फिर कोई सिक्योर प्लेटफॉर्म कौन सा है, वीडियो कॉल करना है, टेलीफोन करना है एग्जीक्यूट करते वक्त। तो प्लानिंग में मुझे देखना पड़ेगा ये सारी प्लानिंग में मुझे करना है, डाटा कैसे एक्सचेंज करना है, मीटिंग कैसे करना है, एग्जीक्यूशन के टाइम पे मेरे को वीडियो कॉन्फ्रेंस करना है, टेलीफोन करना है, कैसे करना है, डॉक्यूमेंटेशन भी मुझे करना पड़ेगा, ऑडिट सारे एविडेंसेस का जो भी मुझे वो शेयर करेगा, ये सब चीज़ें मुझे पहले फिजिबिलिटी देखनी पड़ेगी कि ये पॉसिबल है या नहीं है। प्लस मुझे देखना पड़ेगा कि जो डाटा मुझे देगा वो कॉन्फिडेंशियल रहेगा, सिक्योर रहेगा, ऐसा पता लगा गलत प्लेटफॉर्म पे अपलोड कर दिया डाटा और गलत प्लेटफॉर्म से कोई हैकर वगैरह उठा के लेके वहाँ से डाटा, तो सिक्योरिटी कॉन्फिडेंशियलिटी का मीट तो नहीं हो जाएगी। इन्फॉर्मेशन जैसी मैंने एक बार ले ली, ऑडिटर ने वहाँ से इन्फॉर्मेशन उठा ली, तो वो डाटा ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाना चाहिए उस प्लेटफॉर्म से। गूगल ड्राइव पे मैंने उठाया डाटा तो उधर से गूगल ड्राइव से वो हट जाना चाहिए डाटा। क्या लेजिस्लेशन और रेगुलेशन परमिट करता है ना दोनों साइड से कि आप ऑनलाइन कहीं पे डाटा अपलोड कर सकते हो। प्लस ऑडिटर को ना बिना ऑडिटर की परमिशन से, मैं ऑडिटर हूँ तो रिलायंस लिमिटेड की ऑडिट कर रहा हूँ, तो रिलायंस लिमिटेड अगर मैं वीडियो कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ उस पर, तो मैं बिना, वो मुझे कोई डाटा प्रेजेंट कर रहा है वीडियो कॉन्फ्रेंस पे, तो मैं बिना, जब तक मेरे को रिलायंस लिमिटेड परमिट ना कर दे तब तक मैं उसके पर्सनल डाटा का कोई भी स्क्रीनशॉट नहीं ले सकता हूँ उसका। वीपीएन हमेशा यूज लेना, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, जिससे आपका डाटा सिक्योर रहे। रिस्क को असेस करना कि रिस्क और कम्युनिकेट करो ऑडिटर से, क्लियर और कंसिस्टेंट होना चाहिए। तो मुझे असेस करना पड़ेगा कि रिमोट ऑडिट सफिशिएंट होगी ना मेरे ऑडिट का ऑब्जेक्टिव पूरा करने के लिए, रिस्क को असेस करना पड़ेगा। पता चला रिमोट ऑडिट से काम नहीं होगा, मुझे फिजिकली जाना पड़ेगा, फिजिकली जाके उसकी असेट चेक करनी पड़ेगी, इन्वेंट्री चेक करना पड़ेगा, ऐसे मुझे चेक करना पड़ेगा। रिमोट ऑडिट पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। फिजिबिलिटी देख ली, डाटा कॉन्फिडेंशियल रहेगा नहीं रहेगा वो देख लिया, डाटा कॉन्फिडेंशियल सिक्योर रहेगा नहीं रहेगा, और रिस्क असेस कर ली।
अब एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या क्या होते हैं रिमोट ऑडिट के? भाई सीधी बात है, एडवांटेज में बहुत ईजी है, इसमें तुमको मैं रटवाने की बात नहीं करूंगा, ये तुम तुम्हारे दिमाग से एग्जाम में लिख के आना, मतलब दिमाग से पॉइंट तो हमेशा एग्जैक्टली लिखने होते हैं, ऐसे कि मार्क्स नहीं आते, वो सीधी बात है, उसकी तो उससे कोई बहस नहीं होने वाली, ठीक है ना, पॉइंट हमेशा एग्जैक्टली लिखने होते हैं। पर फिर भी पर फिर भी ये तुमको ना ऑटोमेटिक पॉइंट बन जाएंगे ये वाले। अब मैं देखो तुमको ये बात बता दूँ भाई, रिमोट ऑडिट की क्या एडवांटेज है, कोई एक दूर बंदा बैठा है आराम से, आराम से कंफर्टेबली ऑडिट कर रहा है, तो कॉस्ट बच गई, ट्रैवलिंग की कॉस्ट सेव हो गई, टाइम सेव हो गया, ट्रैवलिंग का कॉस्ट टाइम सब सेव हो गया, फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, अब एग्जैक्ट टाइमिंग पे नहीं है, जब तक वो डाटा वगैरह नहीं दे रहा है तब तक मैं दूसरा काम कर लेता हूँ, डाटा मांगने में बहुत टाइम लगता है, वो डाटा देगा करेगा तो मैं दूसरा काम कर लेता हूँ, मेरे को वहाँ प्रेजेंट रह के उसके माथे पर करने की जरूरत नहीं है, कॉस्ट सेव होगी, फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, एविडेंस बहुत ईजिली मिल जाएंगे, सामने वाला देगा मुझे एविडेंस बहुत ईजिली मिल जाएगी, ग्लोबली ऑडिट का धंधा भी बढ़ जाएगा, ग्लोबली ऑडिट का धंधा भी बढ़ जाएगा, बहुत ईजी पॉइंट है ग्लोबली ऑडिट का धंधा। अब सूरत का बंदा बैठे बैठे पूरे all over India, even out of India की ऑडिट्स भी लेके कर सकता है, तो ग्लोबल एक्सपर्ट, अब मुझे कोई ऑडिटर चाहिए, इंडिया के नहीं जम रहे, मैं दुबई के बुला लूंगा, चलेगा। वैसे तो इंडिया वाला इंडिया के ही करेगा, मतलब जो सीए होना चाहिए, दुबई सीए में भी दुबई के भी तो बैठे वो, तो वहाँ से ऑडिट कर लेगा वो मेरे को, या फिर यूके में कोई मेरा इंडिया का सीए बैठा है तो वहाँ से ऑडिट कर लेगा, हो सकता है ना। तो कॉस्ट भी सेव हो जाएगी, कोई आना जाना नहीं रहेगा, टाइम की भी फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, एविडेंस भी इजीली मिल जाएंगे और ग्लोबली ऑडिट करने पड़ जाएगा, तो ठीक है ना। कॉस्ट और टाइम बहुत बच जाएगा, कोई ट्रैवल नहीं करना, कहीं नहीं करना, कंफर्ट है बहुत, फ्लेक्सिबिलिटी, आराम से टाइमिंग के हिसाब से जैसे वो रहेगा, जिस टाइमिंग पे मेरे को कंफर्टेबल होगा उस टाइमिंग पे मैं ऑडिट करूंगा, ठीक है ना। टाइम जो मुझे एविडेंस इकट्ठा करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता था मुझे, तो कॉस्ट बच गई, सेविंग बच गई, कॉस्ट हो गया, फ्लेक्सिबिलिटी हो गया, कॉस्ट बच गई, फ्लेक्सिबिलिटी हो गया। एविडेंस मेरे को बहुत ज़्यादा टाइम लगता है लेने में, जब तक मुझे एविडेंस नहीं देगा मैं दूसरा काम करता रहूँगा, मैं बाकी तो देता रहे टाइम। अब एक महीने तक मुझे एविडेंस देता रहेगा, मैं एक महीने उसकी होटल का खर्चा बढ़ेगा ना बिना फालतू, एक महीने उसके होटल में पड़ा रहूँगा। तो ग्लोबली मैं कहीं से भी एक्सपर्ट उठा सकता हूँ ऑडिट करने के लिए। फर्स्ट हैंड एविडेंस मिलेंगे मुझे डायरेक्टली, फर्स्ट हैंड एविडेंस मिलेंगे डायरेक्टली, उसका आईटी सिस्टम पे एक्सेस करके मैं कॉपी पेस्ट करूंगा डाटा, उससे परमिशन लेके ऑफकोर्स, तो फर्स्ट हैंड एविडेंस मिलेंगे मुझे, वो देगा नहीं कोई भी, मैं खुद जाके उसके आईटी सिस्टम के एक्सेस लेके खुद कॉपी पेस्ट करूंगा डाटा, ठीक है ना। कॉस्ट टाइम बच गया, फ्लेक्सिबिलिटी हो गई बहुत ज़्यादा अच्छी खासी, दुबई का ऑर्डर बैठा है एक्सपर्ट का इस पे ले लूंगा, फर्स्ट हैंड एविडेंस मिल जाएंगे एविडेंस। ये बहुत बेसिक पॉइंट है, तुमको दिमाग में ऑटोमेटिक आ जाएंगे। अब डिसएडवांटेज क्या होंगे भाई, मैं ऑनलाइन ऑडिट कर रहा हूँ, उसका नेटवर्क नहीं चल रहा, इंटरनेट नहीं चल रहा है, वो कोई यूके में बैठा बैठा मेरे ऑडिट कर रहा है, यूके के अंदर टाइम लगता है, जीएमटी जोन लगता है, साढ़े पाँच घंटे पीछे वो इंडिया से उठ के, तो साढ़े पाँच घंटे में वो सामने वाला क्लाइंट अभी सो रहा है, वो उसको फ़ोन कर रहा है मुझे डाटा दो, नेटवर्क नहीं चल रहा है, डाटा नहीं चल रहा, कोई सिक्योरिटी रिस्क आ गई, वो डाटा अपना कोई चोरी करके ले गया, ऐसे बहुत सारे ऐसे पॉइंट उठा के देखो तो। या फिर तुम तुम ना उसकी, अगर तुम कॉल पे बात कर रहे हो तो तुम उसका रिएक्शन नहीं देख पाओगे, तुम उसका रिएक्शन, एक तो आधी बात होता है ना कि ऑडिट करते हो रिएक्शन से पता पड़ जाता है कि हाँ ये कुछ झूठ कोरा छुपा रहा है, कॉल पे पता नहीं पड़ पाएगा, उसका रिएक्शन नहीं पता पड़ जाएगा। वो हो सकता है आपको ऑनलाइन डाटा दे रहा है, कुछ ऑनलाइन पीडीएफ भेज रहा है, तो फिजिकल चीज और कुछ है, ऑनलाइन पीडीएफ वो पता चला मैनिपुलेट करके दे रहा है, आपका फिजिकल डॉक्यूमेंट उसके पास है ही नहीं, वो ऑनलाइन पीडीएफ क्रिएट करके दे रहा है, मैनिपुलेट करके दे रहा है। ये सब रिमोट ऑडिट के डिसएडवांटेज हो गए कि एक तो नेटवर्क इशू आ सकता है कॉलिंग के टाइम पे, मैं विजुअलाइज नहीं कर पाऊंगा उसकी बॉडी लैंग्वेज को, हो सकता है वो डॉक्यूमेंट को डॉक्टर करके, डॉक्टरेट करके दे रहा है, अल्टर करके दे रहा है। कोई आईटी सिस्टम में सेंसिटिव डाटा हो सकता है, वो अलाउ नहीं करे कि यार इतना सेंसिटिव डाटा आईटी पे नहीं दूंगा मैं। कल्चरल चेंज हो सकता है, टाइमिंग चेंज भी तो होगा, हो, हो, होगा कहीं ना कहीं देख लेना तो होगा तो हाँ, ये टाइम जोन अलग होगा। कल्चरल चेंज हो सकता है, lack of knowledge, local rule and regulation मुझे पता नहीं होंगे, वो बाहर का बंदा है, वो नहीं, मैं नहीं कर पाऊंगा। इवन कुछ प्रोसेसर में परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा, जो फिजिकल वेरिफिकेशन असेट का, स्टॉक का, वो तो मुझे आके लेना पड़ेगा। तो ये डिसएडवांटेज हो गए, ये सारे डिसएडवांटेज हो गए। ये दिमाग से बन जाएंगे तुम्हारे, एक बार पढ़ने के बाद, दो एक बार पढ़ लो, दिमाग से बनेंगे ऊपर। ठीक है सर, अपने को ये वाला लास्ट टॉपिक बचा है जिसको थोड़ा याद करना है, उसके बाद याद करना ज़्यादा टॉपिक बचे नहीं अपने पास। इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज इन ऑडिट, अब मैं वही बोल रहा हूँ तुमको ऑडिट करने के लिए भी जब अपने बताता ना ऑडिटिंग डिजिटली, ऑडिटिंग डिजिटली, अब अपने को ऑडिटिंग डिजिटली करना तो अपने पास क्या क्या एज एन ऑडिटर पीडब्ल्यूसी समझो, मैं पीडब्ल्यूसी, तो पीडब्ल्यूसी को कौन कौन से सॉफ्टवेयर यूज ले सकती है ऑडिट करने के लिए। तो आजकल ना बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं। बेसिक सॉफ्टवेयर तो एक एम एस एक्सेल ही हो गया। बेसिक सॉफ्टवेयर क्या हो गया, एम एस एक्सेल ही हो गया। एम एस एक्सेल में बहुत से फंक्शनलिटी, बहुत सारे काम कर देता है। अब मैनुअल कैलकुलेशन नहीं करना, मैनुअल एनालिसिस नहीं करता, एनपीवी आईआरआर निकालना है, एनपीवी आईआरआर भी ये खुद ही निकाल देगा, अपने को मैनुअली नहीं कैलकुलेट करना, एनपीवी आईआरआर का फॉर्मूला होता है एक्सेल में, सब कुछ भी कर लेगा। और पावर बीआई होता है, पावर बीआई एक्चुअली होता है एक्सेल का एक एडवांस वर्जन होता है, एक्सेल का एडवांस वर्जन होता है जिसके अंदर ना आप डाटा इंसर्ट कर दो, वो बहुत सारे तरीके के चार्ट बना के दे देगा, आइडेंटिफाई करके दे देगा पैटर्न वगैरह कि यार सेल्स थी पहले हर बार पाँच सौ पाँच सौ पाँच सौ हो रही थी, इस महीने एक लाख हो गई एकदम से, तो क्या डिफरेंस आया, वो अपन को बहुत सारी चीज़ें इंसाइट्स दे देगा कि यार इस महीने में सेल ज़्यादा थी, इस वाले महीने में कम थी। बहुत सारे तरह के ए बी एक्स वगैरह सॉफ्टवेयर होते हैं कि आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस डाटा अपलोड करना है, इस जगह डाटा अपलोड कर दो, ट्रायल बैलेंस अपलोड कर दो, ट्रायल बैलेंस अपलोड कर दो इधर, और एक तरफ आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपलोड कर दो, एक आपके लेजर्स अपलोड कर दो सारे, वो डाटा ऑटोमेटिक क्रॉस चेक कर लेगा, रिकंसाइल कर देगा सारा का सारा। आपको देखना नहीं कि भाई टीबी से लेजर से टीबी बना है, टीबी से एफएस बना है, सब कुछ यही चेक कर लेगा, आपको चेक करने की जरूरत ही नहीं है। प्लस आजकल कुछ ऐसे भी होते हैं सिस्टम जो आप डाटा उसके अंदर बस डाटा इंसर्ट कर दो, वो एनालिसिस पूरा खुद कर लेगा, लेजर से अपलोड कर दो। जैसे आपने किसी के अंदर ना सेल्स लेजर का डाटा अपलोड कर दिया तो वो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक एनालिसिस कर लेगा कि किस किस क्या क्या अपलोड करेगा कि सेल्स किस महीने में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट हुई है, भयंकर वाली, भयंकर वाला फ्लक्चुएशन वो देख लेगा कि इस महीने के अंदर सेल्स भयंकर फ्लक्चुएशन, वो खुद बता देगा इस महीने को आपको ध्यान से चेक करना है। या फिर कोई सेल्स के इनवॉइस नंबर है ना, वन नंबर का इनवॉइस, टू नंबर का इनवॉइस, थ्री नंबर का इनवॉइस, फोर नंबर का इनवॉइस, उसके बाद टेन नंबर का इनवॉइस इशू हुआ, तो बाकी के भाई फाइव टू नाइन नंबर के इनवॉइस कहाँ गए, कहाँ गए, आपने छुपा लिए क्या, वो हमको बता नहीं रहे हो क्या, तो वो सॉफ्टवेयर खुद बता देगा कि वन से लेके फोर तक का इनवॉइस है, टेन का इनवॉइस है, उसके बाद ये वाला इनवॉइस गायब है, तो वो सॉफ्टवेयर ये सब एनालिसिस परफॉर्म करके दे देगा कि कहाँ पर फ्रॉड हो सकता है, क्या हो सकता है। ये सब आजकल हो गया है ये। और क्या क्या हो सकता है, क्योंकि भाई टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग प्रोसेस के बनाने के लिए, तो जो क्लाइंट तो अपने लिए नई एसएपी वगैरह सिस्टम बहुत सारा ला रहा है, तो ऑडिटर को भी अब नई नई टेक्नोलॉजी लानी पड़ेगी, ठीक है ना।
तो डाटा एनालिटिक टेक्निक सबसे पहले अपन पढ़ते हैं। डाटा एनालिटिक मतलब क्या होता है? डाटा एनालिटिक मतलब कुछ नहीं, कोई भी रो डाटा है, कोई भी रो डाटा मतलब रो डंप पे, कोई मैनेज डाटा नहीं है, कोई भी रो डंप पे, उस रो डंप से कैसे मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन निकाले। किसने परचेस का लेजर दे दिया बिल्कुल बिखरा हुआ, अब उस परचेस से लेजर के अपन को क्या देगा, अपन को देखना पड़ेगा कि कहाँ पे यार प्राइस का भयंकर डिफरेंस है, कि इस बंदे को तो जो परचेस करी थी ना अपने माल, इस बंदे का तो परचेस अपन करा था सेम तरीके का गुड्स अपन ने इस वेंडर से खरीदा था पाँच सौ का, अब ये ही सेम तरीके का गुड्स अपन ने दूसरे वेंडर से खरीदा है पाँच हजार रुपये का, तो भाई इसको क्योंकि इस खुशी में अपन ने ज्यादा रुपए दिए, तो ये सब चीज डाटा एनालिटिक करना है, एक रो डाटा से मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन निकालना, रो डाटा से मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन निकालना, इसको कहते हैं डाटा एनालिटिक। ऑडिट एनालिटिक वही होता है ऑडिट एनालिटिक कि अब जो रो डाटा से अपन ने मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन निकाला ना, ये डेट को लो डाटा से अपन जो मीनिंग इंफॉर्मेशन निकाला ना, उसको कैसे अपन को ऑडिट में यूज लेना है, ऑडिट में यूज लेना है। तो लार्ज बहुत सारा डाटा होता है, बहुत सारा डाटा मैनुअली तो ये सब काम कर नहीं सकते, तो उस बहुत सारे लार्ज डाटा को, बहुत सारे लार्ज डाटा को उससे अपन को कुछ ट्रेंड इनसाइट्स वगैरह निकालने हैं जिससे अपनी इफिशियंसी बढ़ सके। तो इसी लार्ज डाटा से अपन ने कोई मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन निकाला तो अपन डिसीजन ले सकेंगे, उस हिसाब से डिसीजन ले सकेंगे अपन, ठीक है ना। तो ये ऑडिट डाटा एनालिटिक हो गया कि लार्ज डाटा को हैंडल कर सकता है वो इफिशिएंटली, लार्ज डाटा से कोई इंसाइट निकालना कि हाँ भाई ये इंसाइट मिल गया अपन को, ये इंसाइट्स मिल गए, ये ट्रेंड पता पड़ गया, इससे अपन डिसीजन ले सकेंगे। ऑडिट एनालिटिक किसमें हेल्प करता है? बेसिक चीज़ है कि मैं पैटर्न आइडेंटिफाई कर सकता हूँ सेल्स वगैरह का, पहले इतनी सेल्स थी, अब इतनी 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 इतनी, या फिर डिग्रा, मतलब पैटर्न पता पड़ सकता है, कोई भी मेरे को पैटर्न, कोई भी यूजफुल इन्फॉर्मेशन मुझे इससे पता पड़ सकती है। एनोमली पता कर सकती है। एनोमली मतलब केवल ये लाइफ टाइम वन एरर हुआ है, और ये एरर भी नहीं हुआ है, ये एक स्पेसिफिक सिचुएशन में हमको एक्सेप्शन हुआ है, आइडेंटिफाई कि ये नॉर्मल प्रोसेस ऐसा था, नॉर्मल प्रोसेस के अंदर था कि पाँच लाख के ऊपर की सेल केवल सीईओ ही अप्रूव करेगा, पाँच लाख के ऊपर की परचेज केवल सीईओ अप्रूव, पर उस वक्त सीईओ था ही नहीं, सीईओ ने एसएपी में अप्रूव नहीं करा, फिर भी अपन ने परचेस कर ली क्योंकि सीईओ एसएपी पे एक्सेस नहीं था, सीईओ ने मेल पे अप्रूव कर रखा है, तो वो जनरली तो एसएपी पे अप्रूव होना चाहिए, पर सीईओ ने मेल पे अप्रूव कर दिया, कोई एक्सेप्शन कंडीशन थी कि वो हॉलीडेज पे गया हुआ था, पर उस वक्त अर्जेंट परचेस करनी थी तो उसने मेल पे अप्रूव कर दिया, तो इसलिए परचेस कर ली, तो वो एक एनोमली थी, असली के अंदर कोई एरर, असली के अंदर एक्सेप्शन था, पर वो कोई फ्रॉड नहीं था। कार्ट, कार्ट होता है कंप्यूटराइज असिस्टेड ऑडिट टेक्निक, मतलब वो सॉफ्टवेयर, वो सॉफ्टवेयर जो ये नीचे कार्ट, ये कार्ट होता है, तो कुछ सॉफ्टवेयर होते हैं जो ऑडिट के लिए वो बंदे यूज लेते हैं, अपने बंदा अपने यूज लेते हैं, ऑडिटर यूज लेते हैं। डाटा एनालिटिक के वो सॉफ्टवेयर जो ऑडिटर यूज लेते हैं, कंप्यूटर असिस्टेड टेक्निक, वो एनालिटिकल टूल, विजुअलाइजिंग टूल, ठीक है ना। तो क्योंकि लार्ज सेट ऑफ डाटा होता है, मैनुअली अब इतना काम नहीं हो सकता, आप सब कुछ कार्ट की मदद से होता है। तो कार्ट के कुछ एग्जाम्पल, ये सॉफ्टवेयर है, अलग अलग तरह के सॉफ्टवेयर है, इतना लोड मत लेना तुम, बस बहुत सारे तरीके के सॉफ्टवेयर है ये तुम्हारे ऊपर। अब ये अलग अलग तरह के सॉफ्टवेयर है, ये सॉफ्टवेयर और ये सॉफ्टवेयर सेम काम परफॉर्म कर सकता है, ये और से कुछ काम सेम परफॉर्म करेगा वो चला। अब भाई सीधी बात है ना, अलग अलग कंपनी के थ्रू बनाए हुए अलग अलग सॉफ्टवेयर है, किसी में कोई थोड़ी ज़्यादा फंक्शन है, किसी में कम फंक्शन है, वो फलाना डिग्री, अब वो ये उस चीज़ पे काम आ जाएगा।
अब ये ACL क्या होता है, ऑडिट कमांड लैंग्वेज। अब ये होता है कि भाई कोई भी डाटा एक्सट्रैक्शन, एनालिसिस करना, फ्रॉड को प्रिवेंट डिटेक्ट करना, ये सारा का सारा काम यही कर देगा। मतलब मैंने तुमको ना बताया था कि तुम बस इसके अंदर डाटा अपलोड कर दो, पूरे के पूरे एनालिसिस वगैरह कर कुरा के ये कर देगा, ये ACL कर देगा ऑडिट कमांड लैंग्वेज। तो इसकी ट्रिक क्या है, पहले तो ये सारे सॉफ्टवेयर के नाम देखने की, इसको इतना डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है। A A B C, A B C पर पढ़ाऊंगा मैं, रुको पर अभी। A A B C, A A B C, A A B C, A B C का ए ए बी सी, ए दो बार आ गया, ए बी सी का ए ए डबल दो बार ए आ गया, बाकी बी सी दो बार ए आ गया, फिर B C, A B C. A C L Alteryx, B से B I, power B I, C से कैशवेयर, सी से कैशवेयर, ठीक है। Alteryx A C L, Alteryx A C L, double A हो गया, अल्ट्रेक्स ए सी एल, बी से बी आई हो गया, पावर बी आई हो गया, सी से कैशवेयर हो गया, सी से कैशवेयर हो गया। तो ए सी एल क्या हो गया, डाटा एक्सट्रैक्ट, डाटा को एक्सट्रैक्ट करने का काम, डाटा को एनालाइज करने का काम, फ्रॉड को डिटेक्ट करने का काम, पूरा काम ये सॉफ्टवेयर ही कर देगा, पूरा काम ये सॉफ्टवेयर कर देगा। लार्ज सेट ऑफ डाटा तुम बस उसके अंदर डाल दो, वो खुद अपने आप पैटर्न आइडेंटिफाई कर लेगा, सब कुछ कर लेगा, सब कुछ बता देगा यहाँ यहाँ पे डिस्क्रिपेंसी है। जैसे एग्जाम्पल ये रिकनसाइल कर देगा ट्रायल बैलेंस को जनरल लेजर से कि यहाँ पे दोनों कंप्लीट है नहीं है, सारा जो जनरल लेजर थे वो सारा का सारा डाटा ट्रायल बैलेंस में गया ही नहीं गया है, ये सब। जैसे एम एस एक्सेल से बियॉन्ड काम करना होगा अपन को, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल इतना बड़ा काम नहीं कर सकता है, तो ये सॉफ्टवेयर यूज करना पड़ेगा अपन को, ठीक है। एसएल अल्ट्रेक्स वैसे होता है फाइनेंशियल और ऑपरेशनल डाटा को लिंक कर देता है, फाइनेंशियल ऑपरेशनल डाटा को लिंक करके एनालिसिस कर देगा। जैसे बहुत बेसिक एग्जांपल दिया था मैंने यहाँ पे, मैंने डाला है ये कि जैसे ना रेवेन्यू आया पाँच करोड़ का, तो तुमको ऑपरेशनल डाटा भी डाल दो कि भाई जनरली ना, जनरली इसके पास 500 रूम है, 500 रूम का ये हज़ार रुपए का रेंट लेता है, तो 500 रूम का हज़ार रूम रहता है तो इसके पास तो 5 लाख का रेवेन्यू होना चाहिए, पर असली में रेवेन्यू इसका 5 करोड़ का क्यों शो हो रहा है, तो वो ऑपरेशनल फाइनेंशियल डाटा को खुद ही लिंक करके दे देगा। वो number of room multiply room rent, तो ये रेवेन्यू तो इतना होना चाहिए, तो इसका रेवेन्यू इतना कैसा है, तो फाइनेंशियल ऑपरेशनल डाटा को चेक कर लेगा। प्लस इसके अंदर और भी इसके एक फंक्शन नहीं बहुत फंक्शन होंगे, स्टार्टिंग से लेकर एंड का काम ये कर लेगा। ऑडिट ट्रेल भी यही चेक कर लेगा पूरी की पूरी ऑडिट ट्रेल कि कोई भी जर्नल एंट्री हुई, आपको बस डाटा उठाना है क्लाइंट से लेके इसके अंदर पटक देना। अब वो बता देगा कि ये एंट्री 10 बार चेंज हुई है, पहले इस एंट्री का 5 लाख अमाउंट डालता फिर 10 लाख अमाउंट डाला, फिर बाद में ईयर एंड पे इसका अमाउंट 10 करोड़ कर दिया, तो यहाँ पे फ्रॉड होने की चांसेस है कि ईयर एंड पे इतना बड़ा अमाउंट क्यों करा। ऑडिट ट्रेल वगैरह सब कुछ ये आइडेंटिफाई कर लेगा, सब कुछ ये काम कर लेगा अल्ट्रैक्स कि ट्रांसपेरेंट ऑडिट ट्रेल होगी हर एक एक्शन की, एनालिटिक भी यही कर लेगा, मशीन लर्निंग भी होगी इसके पास, मशीन लर्निंग प्रोसेस भी है, मशीन लर्निंग को हाईलाइट कर देना कि ये लर्न भी कर लेगा चीज़ें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो डाटा आप बार बार इसको सिखा रहे हो ना, मशीन लर्निंग ये खुद भी लर्न कर लेगा चीज़ें। To search for a pattern of indicative fraud, इसके बाद मशीन लर्निंग है कि ये फ्रॉड पैटर्न पकड़ लेगा कि फ्रॉड के, कि यार यहाँ पे 500 500 की सेल ही एक एकदम से 1 करोड़ की कैसे चले गई, तो फ्रॉड की पकड़ लेगा। प्लस ये आपका प्रोसेस इंक्रीज कर देगा, लाइक नॉर्मल अकाउंटिंग का, टैक्स फाइलिंग वगैरह का ये खुद कर लेगा काम, टैक्स फाइलिंग प्रोसेस वगैरह ये सब। तो ये ऑडिटर के पास, मतलब ऑडिट ओनली ऑडिट के लिए सॉफ्टवेयर नहीं है, ये बाकी चीज़ों के भी सॉफ्टवेयर है, टैक्स फाइलिंग, आरओसी फाइलिंग, ये सब कुछ ऑटोमेट कर सकता है आपकी। आप बस डाटा डाल दो, ये सब कर लेगा, रिकन्सिलेशन, कंसोलिडेशन, ये वाला सॉफ्टवेयर सब कुछ काम कर सकता है।
पावर बीआई मैंने बोला था एमएस एक्सेल का एडवांस वर्जन है, तो जनरली चार्ट वगैरह, पाई चार्ट वगैरह ये सब बना के दे देगा अच्छे से विजुअलाइज करके। कमेंट भी वही बता देगा कि हाँ भाई ये ये डाटा के अंदर ये ये चेंज है, इस महीने इतना रेवेन्यू था, इस महीने इतना रेवेन्यू है। तो एक तरह से डाटा को बहुत अच्छी तरह से विजुअलाइज करना, प्रेजेंट करना, बहुत बड़े न्यूमेरिकल डाटा को अच्छे से चार्ट टेबुलर फॉर्मेट में प्रेजेंट करना, पावर बीआई कर देगा ये। Business intelligence, non technical business user भी इसको यूज कर सकते हैं डाटा को एग्रीगेट करने के लिए, उसको एनालाइज करने के लिए, एग्रीगेट एनालाइज और विजुअलाइज करने के लिए। विजुअलाइज बहुत इजीली हो जाएगा। Use for the reporting purpose, मतलब रिपोर्ट बनाने के लिए अलग अलग चार्ट टेबुलर वगैरह रिपोर्ट बनाने के लिए उसके लिए चाहिए होगा। इंटरेक्टिव डैशबोर्ड होता है इसका, बहुत ज़्यादा अच्छे से दिखता है ये वाला डाटा। कैशवेयर, अब ये कुछ ही नहीं है, जैसे एसएपी वगैरह सॉफ्टवेयर होता है ना, एसएपी टैली वगैरह जो सॉफ्टवेयर होते हैं ना, वैसा ही एक बहुत एडवांस सॉफ्टवेयर है। वैसे ही जैसे इसको एसएपी मान के चलो तो मतलब सारा एंड टू एंड आपकी ऑर्गेनाइजेशन को इसने लिंक कर रखा है, परचेज से लेके कि जब भी कोई बंदा पीओ रेस करेगा, पीओ रेस करने से फाइनली परचेज हो जाएगी और परचेज का जो फाइनल पेमेंट हो जाएगा, और पीओ रेस और पेमेंट होगा और परचेज के साथ साथ इन्वेंट्री भी आपके पास आ जाएगी। तो सब कुछ आपने लिंक कर दिया, सब कुछ PO, purchase, inventory management, payment, सारा डाटा एक साथ कॉन्सो होकर आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन जाएगा। सब कुछ आपको एक जगह मिल जाएगा, सब कुछ सिंगल क्लिक में काम होगा, रिपोर्ट्स भी आपके वो निकाल देगा, सारी अकाउंटिंग अच्छे से हो जाएगी। तो कैशवेयर उस तरह का सॉफ्टवेयर है। एनालिसिस भी कर देगा ऊपर से इसके अंदर, तो डाटा एनालिसिस भी यही कर देगा, ऑडिट करने में भी आपको यही मदद कर देगा, उधर से आपको टाइमली रिपोर्ट वगैरह मिल जाएगी, डिसीजन मेकिंग भी यही मिल जाएगी, क्विकली आपको मिल जाएगी, एनालिटिकल इंसाइट भी आपको मिल जाएंगे, इससे आप इस इन्फॉर्म डिसीजन ले सको। Use by the accounting firm, इसको जनरली यूज लेती है जो इंटीग्रेट कर देती है सब कुछ, ठीक है। तो अब ये नहीं है कि सारे सॉफ्टवेयर अलग अलग बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट है, सारे सॉफ्टवेयर आपस में एक दूसरे का काम परफॉर्म करते हैं, किसी में थोड़ा ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर है, किसी में कम फीचर है, वो तो बात वही होगी। ए बी सी क्या पढ़ा था आपने, ए बी सी इसकी ट्रिक है, ए बार दो बार हो गए, ए सी एल अल्ट्रेक्स, बी से बी आई, पावर बी आई और सी से कैशवेयर। तो मीनिंग क्या होता है डाटा एनालिटिक का और उसके कुछ एग्जांपल दो। एग्जांपल अपने ऊपर ना ए बी सी और डाटा एनालिटिक का मतलब समझा देना ऊपर। कुछ सिचुएशन बताओ जिसके अंदर कार्ट आप परफॉर्म कर सकते हो, कोई भी ऐसी कोई सिचुएशन बताओ जिन्होंने एक क्वेश्चन दिया हुआ आईसीआई ने, लाइक पेमेंट के टाइम पे अपन पेमेंट करते वक्त पेमेंट का रिकॉर्ड और कैलकुलेशन दो चीजें चेक करनी है। जब भी आप पेमेंट करोगे तो पेमेंट के रिकॉर्ड और डॉक्यूमेंट कैलकुलेशन दो चीज चेक करनी है। क्या चेक करनी है, एक तो रिकॉर्ड और एक और कैलकुलेशन। कि पेमेंट का रिकॉर्ड मतलब कि आपके पास कोई इनवॉइस होना चाहिए, पेमेंट का इनवॉइस के बदले में तो कोई पेमेंट करोगे, और कितना पेमेंट करना है उसकी कैलकुलेशन देखनी है। तो पेमेंट करते वक्त रिकॉर्ड और कैलकुलेशन दो चीज चेक करनी है। रिकॉर्ड के अंदर एक तो रिकॉर्ड कंप्लीट होना चाहिए और कंसिस्टेंट होना चाहिए। रिकॉर्ड क्या होना चाहिए, कंप्लीट और कंसिस्टेंट, कि आपके पास पूरा का पूरा पेमेंट का रिकॉर्ड कंप्लीट है, हमने जो भी पेमेंट करा उसका रिकॉर्ड, उसका इनवॉइस वगैरह सब कुछ कंप्लीट है, रिकॉर्ड कंप्लीट और कंसिस्टेंट है। और कैलकुलेशन के अंदर कोई भी एरर एक्सेप्शन तो नहीं है ना, और पेमेंट ऑथराइजेशन से गया है, पेमेंट ऑथराइजेशन से गया।
पेमेंट चेक करते वक्त दो चीज़ें चेक करनी है, एक तो रिकॉर्ड, एक तो रिकॉर्ड और एक कैलकुलेशन, और एक कैलकुलेशन, रिकॉर्ड और कैलकुलेशन। रिकॉर्ड जो होना चाहिए ना, रिकॉर्ड जो होना चाहिए ना वो कंप्लीट और कंसिस्टेंट होना चाहिए, कंप्लीट और कंसिस्टेंट होना चाहिए। जो कैलकुलेशन होना चाहिए उसमें कोई भी एरर एक्सेप्शन नहीं होनी चाहिए, कोई भी एरर एक्सेप्शन नहीं होनी चाहिए, और अमाउंट ऑथराइज होना चाहिए पेमेंट का। तो अपन को देखना पड़ेगा, अपन को देखना पड़ेगा, अपन को कि पावर बीआई से देखना पड़ेगा कोई भी डुप्लीकेट पेमेंट तो नहीं हुआ है ना, कि पता चला सेम इनवॉइस, वो अपन को बता देगा कार्ट कि सेम इनवॉइस नंबर पे दो पेमेंट हुए, वो ऑटोमेटिक हाईलाइट कर देगा कि ये सेम इनवॉइस नंबर है, जितने भी पेमेंट हुए ना उसमें तीन इनवॉइस तो कॉमन इनवॉइस नंबर आ रहे, तो अब तीन बार कैसे आपने पेमेंट कर दिया इसका, तो कार्ट बता देगा डुप्लीकेट पेमेंट कहाँ कहाँ पे हुआ। तो पेमेंट करते वक्त रिकॉर्ड और कैलकुलेशन दो चीज़ें चेक करनी है, रिकॉर्ड का एग्जिस्टेंस और रिकॉर्ड कि सब चीज़ रिकॉर्ड आपके एग्जिस्ट होना चाहिए, कहीं पे भी जीरो वैल्यू तो फिल नहीं है कि अमाउंट का वेंडर का नाम ही नहीं था वहाँ पे, कहीं भी ऐसा था। कंप्लीट जितनी भी इंफॉर्मेशन चाहिए थी पेमेंट करने के लिए वो सारी सिस्टम डाली हुई है, इनवॉइस नंबर, इनवॉइस नेम वगैरह सब कुछ डाला हुआ है आपने उसके अंदर। कंसिस्टेंट होना चाहिए, रेगुलर फॉर्मेट होना चाहिए, जैसे इनवॉइस जो है ना, इनवॉइस का एक सीक्वेंस होना चाहिए, सीक्वेंस नहीं है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे सीक्वेंस में चल रहा है, कोई भी ऐसा सीक्वेंस टूटा तो वो पकड़ लेगा कार्ट आपको, तो कंसिस्टेंट होना चाहिए। तो पेमेंट करते हुए रिकॉर्ड आपके पास कंप्लीट और कंसिस्टेंट होना चाहिए और कैलकुलेशन में कोई भी एरर एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए। तो वो कार्ट है ना वापस आपको कैलकुलेशन परफॉर्म करके देगा कि इतना पाँच परसेंट टी डी एस काट के करना था, तो पाँच परसेंट काट, जो भी कोई सॉफ्टवेयर होगा पाँच परसेंट काट के फिर देखेगा कि इतना ही पेमेंट कराया हमने, कैलकुलेशन चेक करेगा। एक्सेप्शन कोई भी तो नहीं है ना कि आपको कोई भी कैश ट्रांजेक्शन इनकम टैक्स के अंदर लगा रखा है कि कैश ट्रांजेक्शन दस लाख से दस दस हज़ार से ऊपर नहीं कर सकते, तो कार्ट वो टेक वो सॉफ्टवेयर आपको पकड़ लेगा कि जो जो भी ट्रांजेक्शन हम दस हज़ार के ऊपर है उसको अलग आइडेंटिफाई कर लेगा, उसको एक्सेप्शन आइडेंटिफाई। एरर कोई भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। ऑथोराइज लिमिट देख लेगा कि इस अपन ने लिखा हुआ है कि मिस्टर श्याम दस लाख के ऊपर पेमेंट अप्रूव नहीं कर सकता, तो वो देख लेगा कि मिस्टर श्याम ने कोई भी स्पेसिफाइड लिमिट से ऊपर कोई पेमेंट अप्रूव कराया क्या। अब भाई कुछ ऑटोमेटेड टूल्स हैं ऑडिट के अंदर जो ऑर्गेनाइजेशन यूज लेती है। तो ऑर्गेनाइजेशन कुछ सॉफ्टवेयर आजकल यूज लेती है, मतलब कुछ नई टेक्नोलॉजी लाइक रोबोट्स यूज ले रही है, आईओटी यूज ले रही है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज यूज ले रही है आजकल। तो अब ऑडिटर को क्या क्या ध्यान में रखना है, बी ऑनेस्ट, आईसीएआई ने यहाँ पे कचरा डाला है उठा के, डालना चाहिए था, ये होना चाहिए था कोर्स में, पर इसको असली में बहुत प्रैक्टिकल सिनेरियोस के साथ देना चाहिए था। आईसीएआई ने पता है, मैं कुछ चीज़, मेरे को भी चीज़ें पढ़ने के लिए गूगल करनी पड़ी थी बहुत चीज़ें, ऑफकोर्स मुझे नहीं पता है ना इतनी टेक्नोलॉजी मुझे भी, तो मैंने गूगल करा ना, तो वो चीज़ गूगल पे था ना, आईसीएआई ने बिल्कुल रैंडमली पैराग्राफ कैसे भी गूगल से उठा के इधर कॉपी पेस्ट कर दिए। आईसीएआई ने ऐसी हरकत करी है जिससे कोई रिलेवेंट सेंस नहीं निकल रहा है, क्या समझेगा कोई इंसान। और ये इतना डीप में ना तो अपन समझ सकते हैं ना इसको कोई एग्जैक्ट रट्टा मार सकता है। नॉर्मल समझो, अगर कोई एक आधा आया तो उसका अपन को आंसर थोड़ा बहुत बनाना पड़ेगा जितना अपन समझ रहे हैं उससे, ठीक है। तो अब समझो तुम, कुल मिला के अब जैसे अपन समझ ले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अपन ने पढ़ा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है कि कोई भी आर्टिफिशियल लाइक रोबोट के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डाल दी, कोई कंप्यूटर सिस्टम के अंदर, जैसे चैट जीपीटी, चैट जीपीटी का कोई एडवांस वर्जन आ गया जो अकाउंटिंग भी खुद कर लेगा। अपन को पास लिखना है कि दस हज़ार का सेल्स इनवॉइस आया इस वेंडर से, अकाउंटिंग करते हैं, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई वहाँ पे। तो अब वो दस हज़ार का इनवॉइस पूरा का पूरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो चैट जीपीटी खुद ही पूरी अकाउंटिंग एंट्री कर रहा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहा है, उसमें दिमाग भी आ गया, उसमें दिमाग भी आ गया। तो एज एन ऑडिटर मुझे देखना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ पे क्या ऑडिट इंप्लीकेशन हो सकती है, कि जो भी उसका एल्गोरिथम है, जो भी उसका सोर्स कोड है, सोर्स कोड मतलब जो भी उसको चैट जीपीटी को बनाने के लिए जो भी पीछे कोडिंग करी है, उसका एल्गोरिथम है कि पहले ये करना है, पहले ये करना है, पहले ये करना है, उसका एल्गोरिथम है, उसका प्रोसेस है, वो बिल्कुल सही तो लगा रखा है ना, मुझे किसी एक्सपर्ट को बुला के ये सब चीज़ें चेक करानी पड़ेगी। रिस्क क्या क्या हो सकती है कि हो सकता है ये तो ऑनलाइन कनेक्टेड है, डाटा कहीं पे प्राइवेसी लीक हो जाए, तो मुझे ये सारी चीज़ें चेक करनी पड़ेगी कि कहाँ कहाँ पे मेरे को फाइनेंशियल इंपैक्ट भी हो सकता है, इन चीज़ों का फाइनेंशियल इंपैक्ट भी तो हो सकता है कि अकाउंटिंग गलत हो गई, इवन अकाउंटिंग से रिलेटेड नहीं है पर अगर इससे कोई डाटा लीक हो गया, डाटा लीक हो गया तो हो सकता है कोई अपने ऊपर फ्रॉड का केस कर दे कोई कस्टमर वगैरह, तो वो वाला मेरे पे डाटा फाइनेंशियल इंप्लीकेशन हो जाएगी। तो नई नई टेक्नोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन यूज ले रही है, उस वजह से मेरे पे माथा ज़्यादा पड़ रहे हैं लोग बाग, मतलब ऑडिटर पे माथा ज़्यादा पड़ रहे लोग बाग। एंटरप्राइज जो है ना, एंटरप्राइजेस नई नई टेक्नोलॉजी लगा रही है तो ऑडिटर को ना उन पे चीज़ें समझनी पड़ेगी क्या नई टेक्नोलॉजी, उस हिसाब से उन पे प्रोसेसर लगाना पड़ेगा, ताकि अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे उसका क्या क्या इंपैक्ट आएगा वो चीज़ देखनी पड़ेगी। General IT control, application IT control, जो भी अपने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के लिए अपने को केवल एफएस से मतलब है ना, तो ओवरऑल डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये टेक्नोलॉजी एफएस को जहाँ जहाँ पे इंपैक्ट करिए अपन को उधर ध्यान से देखना ही पड़ेगा भाई, सीधी बात है। इंटरनेट ऑफ थिंग होती है कुल मिला के किसी भी डिवाइस को इंटरनेट से कनेक्ट करना, मोबाइल इंटरनेट से कनेक्ट हो गया ना आजकल, ये भी आईओटी हो गया, घड़ी स्मार्ट वॉच आजकल इंटरनेट से कनेक्ट हो गई तो वो भी आईओटी हो गया, वॉशिंग मशीन आजकल आप ना घर से मोबाइल में वॉशिंग मशीन को इंटरनेट से कनेक्ट कर दिया, आप जा रहे हो एसी, एसी, एसी का बेसिक एग्जांपल है, एसी वो इंटरनेट से मोबाइल से आजकल कनेक्ट हो जाता है, तो आप आ रहे हो, आपको लगे कि यार मैं दो किलोमीटर दूर हूँ तो मेरे को इस एसी को पहले एक बार ऑन करके रखना है घर पे, तो मैंने मोबाइल से एसी ऑन कर दिया, मैं कार में चल रहा हूँ, वहाँ पे घर का मेरा एसी ऑन हो गया, घर का एसी ऑन हुआ हुआ पड़ा है वहाँ पे, मोबाइल से ऑन कर दिया, तो इंटरनेट से सब कुछ चीज़ें कनेक्ट हो गई आजकल। तो इसका क्या इंप्लीकेशन मेरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे आ सकता है वो मुझे देखना पड़ेगा कि भाई वो डाटा हो सकता है लीक हो जाए, या फिर ऐसा कोई मैंने कंप्यूटर सिस्टम पे लगा रखा है तो वो कंप्यूटर सिस्टम पे मेरे डाटा प्राइवेसी वगैरह हैक हो सकती है, तो वो सब चीज़ मुझे देखना पड़ेगा। किसी भी डिवाइस को इंटरनेट से कनेक्ट करना IoT, IoT internet of things कहलाता है वो अपना। अब आईओटी जो है ना, डाटा कलेक्शन, एनालिटिक, कनेक्टिविटी, वो डाटा को कलेक्ट कर लेता है, खुद एनालाइज कर लेता है और कनेक्टिविटी को चेक कर लेता है, ठीक है। तो ये डाटा को खुद ही कनेक्ट, एनालिसिस वगैरह सब कुछ आईओटी कर सकता है यहाँ पे। तो इससे रिस्क क्या हो सकती है, बेसिक, बहुत बेसिक रिस्क है भाई। डिवाइस को हाईजैक कर सकता है कोई आपकी, भाई सब कुछ इंटरनेट से कनेक्ट, इंटरनेट से जो कनेक्ट हो गई आपकी चीज़ वो हाईजैक होने की बहुत ज़्यादा चांसेस है। डिनाइल ऑफ सर्विस हो सकता है कि कभी आप वो काम करना चाहो पर कर ही नहीं पा रहा हो, किसने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट रेस कर दिए।
अटैक हो सकता है आप पे, मतलब आपको अटैक मतलब डिनाइल ऑफ अटैक वाला रिस्क वाला अटैक, डिवाइस को थेफ्ट हो सकती है, ब्रीच हो सकती है, आपका जो मोबाइल डिवाइस है किसने हैक कर लिया, मोबाइल डिवाइस को हैक करने के बाद वो डाटा खुद यूज ले रहा है, या फिर डाटा थीफ हो सकता है, डिवाइस हाईजैक हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। बहुत कॉमन रिस्क है हाईजैक होना, थीफ होना, ब्रीच होना, अटैक होना, बहुत कॉमन चीज़ है। ऑडिट पे इम्प्लीकेशन क्या है भाई, क्योंकि भाई अब सब कुछ ऑनलाइन हो गया, सब कुछ ऑनलाइन हो गया, तो केवल मैनुअल कंट्रोल पे रिलाई नहीं कर सकता, मैनुअल कंट्रोल रिलाई नहीं कर सकता। अब ऑडिटर को भी ना अपना न्यू सिस्टम डालना पड़ेगा ऑडिट के अंदर। ऑडिटर में need to need to scope new system into their audit. अब वो सब कुछ मैनुअल, सब कुछ ऑटोमाइज कर दी उसने चीज़ें, सब कुछ ऑटोमाइज काम हो रहा है, तो मैं मैनुअली में भी चीज़ चेक नहीं कर सकता, मुझे न्यू सिस्टम के हिसाब से मुझे ऑडिट करनी पड़ेगी। तो ऑडिटर को अब भाई नई टेक्नोलॉजी आ गई, मुझे मेरे बंदे भी ट्रेन करने पड़ेंगे, मुझे मेरे बंदे भी ट्रेन करने पड़ेंगे ऑडिटर को कि हर मेरे जितने स्टाफ उनको समझाना पड़ेगा ऐसा आईओटी डिवाइसेस होता है, इनसे तुमको ये देखना है कि जो आईओटी से आईओटी से कोई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हो रही है। इसका बहुत बेसिक एग्जांपल दूं क्या यार, चलो फटाफट, मेरे को इतनी इच्छा नहीं थी समझाने की, पर मैं समझा देता हूँ। जैसे आजकल ना कुछ कंट्रीज है, गोगोआ, गोगोरा, एमोटो, ये कुछ क्या व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स बनाती है, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल। तो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल ने इन्होंने क्या अपनी व्हीकल के अंदर बाइक्स बाइक्स जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स बनाती है उसके अंदर कुछ आईओटी डिवाइस फिट कर रखी है। आईओटी डिवाइस के हिसाब से वो देखता है कि कितने किलोमीटर रन हुए हैं, उस बंदे ने कितने किलोमीटर रन करे, जितने किलोमीटर वो रन करेगा ना उस हिसाब से वो रुपए लेती है कंपनी उनसे, जितने किलोमीटर रन करेगा। आईओटी डाटा है ना वो आईओटी किलोमीटर कैच कर लेता है, आईओटी डेटा लगा रखा है तो जितने भी किलोमीटर उसने रन करा ना उस हिसाब से वो आईओटी डाटा खींच लेता है कि इतने किलोमीटर रन करे, पर किलोमीटर मुझे उससे पाँच सौ रुपये लेने, पचास रुपये लेने, जो भी लेने। तो वो आईओटी पे भरोसा हो गया। अपना रिवेन्यू किससे, रिवेन्यू रिवेन्यू आईओटी से पता पड़ रहा है अपन का, किलोमीटर रिवेन्यू मल्टीप्लाई कितने, मतलब कितने किलोमीटर गाड़ी चली वो आईओटी तो अपन को बता रहा है, वो किलोमीटर अपने डाटा इतना इंपॉर्टेंट हो गया। तो अपन को देखना पड़ेगा कि आईओटी सही डाटा तो दे रहा है नहीं दे रहा, ठीक है ना। तो manual control, not being able to rely manual control पे रिलाई नहीं कर सकता हूँ, मुझे अपना नया सिस्टम वहाँ पे लेना पड़ेगा, वो मुझे ऑडिटर खुद को भी अब स्केल करना पड़ेगा, क्योंकि मैनुअल कंट्रोल पे रिलाई नहीं कर सकता हूँ, तो मुझे कुछ ऑटोमेटेड कंट्रोल लगाना पड़ेगा कि वो डाटा सब कुछ सही आ रहा हो। न्यू रिस्क हो सकती है फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन के अंदर, उस रिस्क को कैसे मैनेज करना है वो समझना है। मैनुअल कंट्रोल पर रिलाई नहीं कर सकता हूँ, खुद को अपस्केल करना पड़ेगा ऑटोमेटिक कंट्रोल के लिए, न्यू सिस्टम लगाना पड़ेगा ऑडिट के लिए। पेमेंट प्रोसेसिंग टूल, जैसे आजकल रेजर पे वगैरह ऑनलाइन पेमेंट आ गए, ऑनलाइन क्यूआर कोड आ गए, तो पेमेंट प्रोसेसिंग पे भी मेरे को रिस्क हो सकती है भाई कि वो पेमेंट कहीं गलत जगह नहीं चले जाए, बहुत सारे ट्रांजैक्शन आ जाएंगे और सारे ट्रांजैक्शन सिस्टम कैप्चर तो कर रहा है ना, जितने भी ऑनलाइन पेमेंट आ रहे हैं सारे ट्रांजैक्शन कैप्चर तो कर रहा है ना। पेमेंट प्रोसेसिंग के कोई न्यू पाथ आ गए आजकल, बहुत सारे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है, तो बहुत सारे ट्रांजेक्शन हो गए, तो उसके रिलेटेड क्या क्या कंट्रोल है, तो ये सारी चीज़ मुझे चेक करनी पड़ेगी। मैं मैनुअल कंट्रोल पर रिलाई नहीं कर सकता, न्यू ऑटोमेटिक कंट्रोल लगाने पड़ेंगे, खुद को अप स्किल होना पड़ेगा।
सिस्टम नया लगाना पड़ेगा और पेमेंट प्रोसेसिंग टूल। ये हो गया आईओटी रिलेटेड चीज़। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, भाई वही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब मैंने कुछ चीज़ें सेट तो कर दी, चैट जीपीटी का बेसिक एग्जांपल जो मैं तुमको अभी यहाँ पे समझाया था, चैट जीपीटी खुद अकाउंटिंग करा पूरी की पूरी, तो उसमें खुद में दिमाग प्रोसेस आ जाएगा। मैं जैसे चीज़ें सिखाऊंगा ना वो खुद का दिमाग करके चीज़ लगा देगा। मैंने मैंने उसको सिखाया था केवल पांच चीज़ों की अकाउंटिंग करना, पर पांच चीज़ों की अकाउंटिंग की वजह से अब वो कुछ चीज़ें सीख गई, अब कोई छठी चीज़ भी दूंगा ना, मैं सिक्स चीज़ भी उसको दे दूंगा, वो खुद दिमाग लगा के उसकी अकाउंटिंग कर लेगा। तो मुझे देखना पड़ेगा उसका एल्गोरिथम जो मैंने उसको जो बनाया उसका सोर्स कोड एल्गोरिथम बहुत अच्छे से काम कर रहा है नहीं कर रहा, कहाँ कहाँ पे बग हो सकते हैं, कहाँ कहाँ पे सिक्योरिटी रिस्क हो सकती है। तो वो सिस्टम और मशीन जो खुद थिंक कर सकती है और लर्न कर सकती है, चीज़ों को खुद सोच सकती है, खुद लर्न कर सकती है, खुद सोच सकती है खुद और लर्न कर सकती है, खुद सोच सकती है खुद लर्न कर सकती है। तो यूटिलाइज करेगा डाटा एनालिसिस और यूटिलाइज करेगा डाटा को एनालिसिस और सीरी हो गया, सेल्फ ड्राइविंग कार हो गई, गूगल असिस्टेंट हो गया, वो खुद है आपको। तो सेल्फ डाटा एनालिसिस और एल्गोरिथम, सेल्फ खुद सोच सकता है, डाटा को लर्न कर सकता है, खुद चीज़ें सोच सकता है और लर्न कर सकता है। तो मुझे उसका एल्गोरिथम देखना पड़ेगा कि उसको कैसे बनाया है, उसका फ्लो ऑफ प्रोसेस, कि कैसे वो चीज़ें समझा रहा है, कैसे वो चीज़ें समझ रहा है। तो उसका फ्लो ऑफ प्रोसेस मुझे देखना पड़ेगा, उसका एल्गोरिथम देखना पड़ेगा कि उसका फ्लो ऑफ प्रोसेस क्या है, एल्गोरिथम क्या है, कोई भी बायसनेस तो नहीं डाला ना एल्गोरिथम में कि कभी भी ऐसा सॉफ्टवेयर की मतलब उसको समझना पड़ रहा है तो समझने के लिए अपन ने कि पांच अकाउंटिंग, उसको कोई अल्टरनेटिव अकाउंटिंग का कोई भी ऐसा आ गया कि एस्टिमेट लेना पड़ेगा, तो अपन ने कोई मैनेजमेंट ने ऐसा कोई उसमें बायस तो नहीं करा ना कि जब भी तेरे को एस्टिमेशन की चॉइस हो तो ऐसा एस्टिमेशन लेना जिससे मैनेजमेंट को फायदा मिले, ऐसा कोई बायस तो नहीं डाला है ना उसने अकाउंटिंग टाइम पे कोई एआई पे। इफेक्टिवनेस कैसा है उस एल्गोरिथम, जो भी आउटकम आया, जो भी उसने रिपोर्ट निकाल के दी है अपन को एआई ने, उस रिपोर्ट को अपन एक बार फाइनली रिव्यू करके देखा है कि हाँ भाई रिपोर्ट बिल्कुल सही दे रहा है, रिपोर्ट बिल्कुल सही दे रहा है। तो एल्गोरिथम, लॉजिकल फ्लो प्रोसेस अपन को चेक करना है, इसमें कौन कौन सी रिस्क हो सकती है, साइबर सिक्योरिटी कहाँ का चाहिए अपन को, कहाँ कहाँ बग हो सकते हैं, और जो भी अब वो एआई रिपोर्ट दे रही है अपन को फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन की, तो अपन उस एआई को कैसे अपन यूज ले रहे हैं ट्रांजैक्शन प्रोसेस करने के लिए और रिपोर्ट जनरेट करने के लिए। अब एआई को अपन कुल मिला के कहाँ कहाँ यूज ले रहे हैं ट्रांजैक्शन को प्रोसेस करने के लिए, कि हाँ भाई सेल्स का ट्रांजैक्शन पूरा ये रिकॉर्ड करेगी, सेल्स की जितनी भी रिपोर्ट होगी वो भी यही बनाएगी, तो कहाँ कहाँ पे अपन उसको यूज ले रहे हैं। क्या मैनेजमेंट यूज ले रहा है एआई को डिसीजन मेकिंग के लिए, एआई को यूज लेने के लिए। ओवरसाइट बाय द एआई, क्या आप मैनेजमेंट खुद ओवरसाइट ना करके किसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लगा रखा है कि अब जितनी भी चीजें होगी रिस्क वगैरह फलाना डिगरा वगैरह फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, अब वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ओवरसाइट करेगी, मैनेजमेंट ओवरसाइट नहीं कर रहा, अब चीजों को ध्यान से देख नहीं रहा, अब एआई खुद देख रही है। तो अब उनको क्या देखना पड़ेगा भाई, कभी भी एआई लगा रखी है किसी ऑर्गेनाइजेशन में, उसका एल्गोरिथम क्या है, लॉजिकल प्रोसेस वगैरह क्या है, आउटकम रिव्यू कर रहे हैं नहीं कर रहे अपन, एल्गोरिथम लोकल ओके उसका एल्गोरिथम क्या लगाया, लॉजिकल प्रोसेस तो नहीं, कोई बायस तो नहीं कर रखा, उसका एग्जांपल में जो तुम क्या है पांच एस्टिमेट में कोई एक एस्टिमेट चूज करना है तो बायस वगैरह तो नहीं, एल्गोरिथम वगैरह चेक करना पड़ेगा, कहाँ कहाँ पे बग हो सकते हैं, जो भी कौन से एआई पे अपन क्यों डिपेंड है एआई पे ट्रांजेक्शन के लिए, जनरेशन ऑफ रिपोर्ट के लिए।
एआई डिसीजन मेकिंग में अपन यूज ले रहा है कि आजकल मैनेजमेंट की उसके भरोसे डिसीजन मेकिंग ले रहा है। कॉमन रिस्क सब में सेम होगी, डाटा की प्राइवेसी की ठुक सकती है, ऑनलाइन कनेक्ट हो गया तो डाटा प्राइवेसी किसी और के पास जा सकती है, सिक्योर ना हो, बहुत सारी चीज़ें सिक्योर ना हो, कॉन्फ़िगरेशन अगर सही नहीं करा अपन ने एआई को, भाई इलोन मस्क का खुद का स्टेटमेंट है भाई कि AI is more dangerous than the human, तो भाई अगर उसको कॉन्फ़िगर सही नहीं करा तो वो हार्म भी कर सकती है, पीपल को माल फंक्शन कर सकता है सवाल। भाई यहाँ पे आएगा कि कॉन्फ़िगर सही नहीं करा, चिट्ठी वाला रोबोट ठोकने लग जाएगा अपन लोगों को। डाटा प्राइवेसी सिक्योरिटी कॉन्फ़िगरेशन उसका सही, डाटा प्राइवेसी नहीं ठुक जाएगी, सिक्योरिटी हो जाएगी, कॉन्फ़िगरेशन। ये कॉमन रिस्क तो लगभग सब में सेम ही रहेगी, सेम टाइप की रहेगी। वहाँ पे भी यही था, डाटा का थेफ्ट वगैरह, यहाँ पे डाटा प्राइवेसी वगैरह, security configuration. Blockchain technology, blockchain technology कुल मिला के डाटा को रिकॉर्ड करने की, ब्लॉकचेन ऐसा होता है ना, ब्लॉकचेन तुमने पढ़ा होगा, ये ऐसा ब्लॉकचेन, ये इससे ब्लॉक बन रहा है, ये इसको एक ब्लॉक को दूसरे ब्लॉक से कनेक्ट करना, ये इस ब्लॉक से कनेक्ट हो गया, ये इस ब्लॉक से, ये यहाँ पे एक ब्लॉक बन गया, फिर ये वाला ब्लॉक मिलके ये दो ब्लॉक और बना रहा है, ये ब्लॉक इसको बना रहा है, ये ब्लॉक अलग दो ब्लॉक बना रहा है, ये ब्लॉक इससे अलग बनाएगा, ये इससे अलग ब्लॉक बनाएगा, वो ब्लॉकचेन। ये होता है डाटा को स्टोर करने के लिए, डाटा को स्टोर करने के लिए कोई भी एक ट्रांजैक्शन हुआ, फर्स्ट ट्रांजैक्शन ये हुआ, सेकंड ट्रांजैक्शन ये हुआ, थर्ड ट्रांजैक्शन ये हुआ, फोर्थ ट्रांजैक्शन ये हुआ, फिफ्थ ये हुआ, सिक्स ये हुआ, तो डाटा को डिसेंट्रलाइज वे में स्टोर करने के लिए, जिससे हर एक डाटा आपको कोई भी स्टोर करने के लिए कोई बंदा नहीं चाहिए होगा, हर एक ट्रांजेक्शन को इंडिपेंडेंटली ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी रिकॉर्ड करेगा। पहले इस बंदे ने, जैसे क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी ना पूरी ब्लॉकचेन पे डील करती है। क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी को मैनेज करने के लिए कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं लगा रखी कि किसने सेल परचेस करा, क्या करा। जैसे शेयर मार्केट के अंदर एनएसडीएल करता है पूरा का पूरा, सीडीएसएल, सॉरी सीडीएसएल करता है कि किसने पहले परचेस करा, सेल करा, उसे उसको एनएसडी सीडीएसएल को मैनेज करना पड़ता है। क्रिप्टो करेंसी में ऐसा कोई नहीं है, सब कुछ ऑनलाइन ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होता है। इस बंदे ने पहले इसको सेल करा, इसको करा, फिर इसने परचेस करके इसको इतनी प्राइस में सेल करा, इसने इतना करा, तो पूरी ट्रांजेक्शन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के सिक्योर्ड तरीके से इंडिपेंडेंट डिसेंट्रलाइज वे में, सब कुछ डिसेंट्रलाइज है, सब कुछ डिसेंट्रलाइज है, अपने आप रिकॉर्ड है। एक ब्लॉक दूसरे ब्लॉक से इंटरकनेक्टेड है, अगर अपन को इसको हैकर को इसको मॉडिफाई करना पड़ा ना, तो इसको भी इसको भी मॉडिफाई करना पड़ जाएगा, तो वो कभी हैक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा इसको, कि ये वाली इससे, क्योंकि ये वाला ट्रांजेक्शन इससे रिलेटेड है, ये वाला इससे रिलेटेड है, कोई भी एक को आप चेंज करोगे तो दूसरा वाला हिल ही नहीं पाएगा, तो उस वजह से आपको ट्रांजेक्शन चेंज नहीं हो पाएगा, हैक नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये डिसेंट्रलाइज्ड लेजर से, लेजर ही तो डाटा रिकॉर्ड करने के लिए लेजर है, सिक्योर है इंक्रिप्शन के थ्रू। इंक्रिप्शन हर एक चीज, हर एक इंक्रिप्ट है, हर एक अच्छे से इंक्रिप्ट है, हर एक का एक अलग आईडी पासवर्ड है, आप उसको नहीं चेक पाओगे, इंक्रिप्ट अच्छे तरह से ट्रांजेक्शन। ईच ट्रांजेक्शन वैलिडेट होता है, हर ट्रांजेक्शन वैलिडेट होगा पुराने वाले से कि यहाँ पुराना नहीं करा, इसने ये करा, तो वैलिडेट भी होगा आप उसके अंदर। ब्लॉक है ये, बहुत ब्लॉक मतलब ब्लॉक चेन वाला ब्लॉक है इन्फॉर्मेशन का, हर एक ब्लॉक है इन्फॉर्मेशन का ब्लॉक है, ये इन्फॉर्मेशन का ब्लॉक है, ये डिस्ट्रीब्यूट करके हर पार्ट बन गया। हर ब्लॉक का एक सीक्वेंस है, तो मॉडिफिकेशन डिलीट करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि हर एक ब्लॉक का एक सीक्वेंस वाइज चल रहा है ट्रांजेक्शन, किसी एक पर्टिकुलर को आप चेंज नहीं कर सकते। बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी इसी पे चल रहा है, क्रिप्टोग्राफी पे।
कॉमन रिस्क क्या हो सकता है, जो इसका स्ट्रेंथ है वही वीकनेस हो सकता है। हो सकता है अपन को किसी ट्रांजेक्शन को मॉडिफाई करना हो असली में, पर अपन उसको मॉडिफाई कर ही नहीं पा रहे हो, उसको मॉडिफाई कर ही नहीं पा रहे हो, वो लॉक कर दिया, अपन उसको चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि ये तो पूरा इनक्रिप्टेड है, पूरा इनक्रिप्टेड है, किसी चीज़ को अपन को चेंज करना हो या डाटा रिकवर करना है हो ही नहीं पा रहा है, वो पूरा का पूरा कोई कंटिजेंसी प्लान ही नहीं है अपने पास। साइबर अटैक हो सकता है, डाटा हैक हो सकता है, वो सी बात है भाई, सब में अंदर वो सेम लगेगा। कंप्लायंस विथ रेगुलेशन, भाई लॉ एंड रेगुलेशन देखना पड़ेगा, क्रिप्टो करेंसी के लिए कौन से रेगुलेशन वगैरह लग रहे हैं, वो सब अपन को वो सारे कंप्लाई करने पड़ेंगे। डाटा मैनेजमेंट वगैरह क्या ऑडिट में क्या इंप्लीकेशन आ सकता है भाई, गवर्नेंस एंड सिक्योरिटी की ऑडिटर को देखना पड़ेगा कि सिक्योरिटी को कौन गवर्न कर रहा है हर एक ट्रांजैक्शन की, क्योंकि ये तो डिसेंट्रलाइज है, कोई ना कोई कहाँ पे ऑटोमेटिक सिक्योर हो रहा है, कोई बंदा स्पेसिफिक सिक्योर कर नहीं रहा है इसको, तो भाई क्या डाटा असली में सिक्योर रहेगा नहीं रहेगा। अगर कोई भी जैसे बैंक वगैरह अगर क्रिप्टो करेंसी मतलब अगर ब्लॉकचेन यूज लेने लग गई, अभी तो बैंक वगैरह हर एक ट्रांजेक्शन सिस्टम के थ्रू रिकॉर्ड होता है, कोई सिस्टम कोई उनके पास, अगर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज लेने लग गई अगर बैंक वगैरह, तो क्या वो असली में सिक्योर रहेगा, उसको गवर्न कौन कर रहा है उसको। कॉन्फिडेंशियलिटी एंड प्राइवेसी, क्योंकि ब्लॉकचेन जो है ना, ब्लॉकचेन अकेला वर्क नहीं करता ना, इसको बहुत सारे सॉफ्टवेयर की मदद लेनी पड़ती है, एपीआईज वगैरह, मतलब पूरी टेक्नोलॉजी तो ब्लॉकचेन के लिए उसको भी तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर वेबसाइट की जरूरत लेनी मदद लेनी पड़ती है। तो क्या डाटा सिक्योर रहेगा क्या ब्लॉकचेन जितनी एपीआई सॉफ्टवेयर वगैरह यूज ले रहा है वो डाटा उधर भी डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है ना, गलती से उनके पास पहुंच जाए सारा डाटा। तो blockchain interact with legacy system, business partner, insecure application, API, तो डाटा कॉन्फिडेंशियलिटी ठुक सकती है यहाँ पे। तो अपन को देखना पड़ेगा कि डाटा प्राइवेसी हो रहेगा नहीं रहेगा। कोई भी वीक ब्लॉकचेन, ब्लॉकचेन अगर कोई वीक प्रोटोकॉल वाले तो नहीं बनाए ना, ब्लॉकचेन स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए उनकी बिल्कुल। Data privacy law and regulation, कि जो भी डाटा आप ब्लॉकचेन पे डाल रहे हो वो प्राइवेट रहना चाहिएगा। लॉ एंड रेगुलेशन परमिट करता है ना कि आपको अगर ब्लॉकचेन पे लगा रहे हो तो क्या लॉ एंड रेगुलेशन लगेंगे, और वो परमिट तो करता है ना आपको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज लेने के लिए, क्या ना। अब ये इतनी चीज़ों को रट नहीं सकता ऊपर से लेकर एंड तक, मैं तुमको ये भी करा रहा हूँ ये भी करा रहा हूँ, ठीक है। अब और ये सारे पॉइंट ना ऐसे ना पैराग्राफ में दे रखे थे मैंने, पॉइंटर फोन में तोड़े तुमको समझाने के लिए। तो गवर्नमेंट गवर्नेंस एंड सिक्योरिटी देना पड़ेगा कि सिक्योर रहे, सारा सारा डाटा सिक्योर रहना चाहिए। प्राइवेसी कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करनी है, प्राइवेसी कॉन्फिडेंशियलिटी, गवर्नेंस गवर्नेंस सिक्योरिटी देखनी है, प्राइवेसी कॉन्फिडेंशियलिटी देखनी है कि सिक्योर भी रहे, प्राइवेट भी डाटा वीक तो नहीं है, लॉ एंड रेगुलेशन कंप्लाई। एनएफटी तो तुमको पता ही होगा, मुझे पढ़ाने की जरूरत नहीं है भाई। बहुत से लोग तो अपने ऐसे होंगे एनएफटी के अंदर जो एनएफटीज में डील भी करते होंगे। नॉन फंजिबल टोकन आजकल हर कोई आ गया, हर कोई अपनी इमेज का नॉन फंजिबल टोकन बना लेता है, हर कोई अपनी इमेज, म्यूजिक वगैरह इनको नॉन फंजिबल टोकन में कन्वर्ट कर देता है, ऑनलाइन असेट में कन्वर्ट कर देता है, फिर उसको बेचता है। अब उसकी वैल्यू कैसे डिसाइड होती है? जैसे मैंने कोई इमेज बना ली, मैंने जैसे शाहरुख खान है, शाहरुख खान ने कोई इमेज बना ली, म्यूजिक बना लिया, कोई भी एक स्पेसिफिक इमेजनरी इमेज या फिर म्यूजिक, कोई भी इमेजनरी भी हो सकता है, उसको बस उसने डाला कि मेरे नाम पे मैंने एनएफटी करा लिया, उस एनएफटी को मैंने मेरे नाम पे करा लिया, उस एनएफटी को मैंने मेरे नाम पे कॉपीराइट वगैरह करा लिया, तो मैंने उस इमेज को, म्यूजिक को, बुक को मेरे नाम पे करा लिया, एक ऑनलाइन नॉन फंजिबल टोकन, उसका एक टोकन बना लिया, उसका एक टोकन बना लिया। अब इस इमेज की डिमांड एंड सप्लाई कितनी है, डिमांड एंड सप्लाई कितनी है, उससे उसकी प्राइस तय हो जाएगी। तो नॉन फंजिबल टोकन एक तरीके से क्रिप्टो करेंसी टाइप हो गया, एक तरीके से क्रिप्टो करेंसी हो गया ये, ठीक है ना। वो ट्रेड होते हैं मार्केट के अंदर। अब ये इमेज को खरीदना, परचेज करना, सेल करना, तो ये एक तरीके से यहाँ पे सेल होंगे तो ट्रेड होंगे, एक्सचेंज में ट्रेडेड होते हैं। तो non fungible token. Unlike physical money in crypto currency are, unlike physical money in crypto currencies are fungible token. Physical money तो फिजिकल होती है, ये फंजिबल है, मतलब artificial type. Crypto currencies are fungible. NFTs non fungible होते हैं। एनएफटी क्या होते हैं? नॉन फंजिबल। ये तो कुछ फंजिबल होते हैं, इनके पीछे बैक में कुछ होते हैं, कुछ तो होता है, इनके बैक में कोई बेस होता है, यहाँ पे नहीं है, ठीक है। फंजिबल मतलब ये ट्रेड एक्सचेंज हो सकते हैं। जो फिजिकल मनी क्रिप्टो करेंसी है ना, ये ट्रेड हो सकते हैं एक्सचेंज वगैरह पे, ठीक है। एनएफटी नॉन फंजिबल है, ये ट्रेड नहीं हो सकते। आप इसकी ओनरशिप को ट्रांसफर करना बहुत मुश्किल है, मतलब इसकी सेल प्राइस ये होती है कि बिड लगाते हैं आप, वहाँ पे बिड लगाना पड़ेगा आपको वहाँ पे, ठीक है। डिजिटल सिग्नेचर होते हैं सबके अंदर, इसकी ओनरशिप होती है फोटोज, वीडियो, आर्ट वर्क की, मतलब फोटोज, वीडियोज, आर्ट वर्क आप कुछ भी लगा सकते हो, किसी को भी मतलब नॉन फंजिबल टोकन में कन्वर्ट कर सकते हो। Use to represent ownership of a unique item. अब एनएफटी केवल एक यूनिक आइटम की ओनरशिप शो करता है कि आपने किसी भी चीज़ की एनएफटी नॉन फंजिबल टोकन लगा दिया कि कोई आर्ट बनाई, उस आर्ट का एनएफटी मैंने मेरे नाम पे करा लिया, तो अब ये आर्ट मेरे नाम पे है, तो मतलब कि ओनरशिप शो करेगा किसी भी यूनिक आइटम की। आर्ट, वीडियो, फोटोज वगैरह की ओनरशिप शो कर रहा है आपको, डिजिटल सिग्नेचर होता है। ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज लेता है, जनरली एक टाइम पे इसका एक ही ओनर होता है। अब ओनरशिप ओनरशिप का गेम चल रहा है तो चैलेंजेस क्या होगा कि इसके खुद के चैलेंजेस हो सकते हैं कि ओनरशिप कौन है, कोई दूसरा बंदा आके कॉपीराइट क्लेम ठोक सकता है, सिक्योरिटी की रिस्क हो सकती है, ऑनलाइन फ्रॉड हो सकता है, सबके अंदर सेम है, ऑनलाइन फ्रॉड, सिक्योरिटी रिस्क हो सकता है, सेम है, डाटा प्राइवेसी की ठोक सकती है, साइबर थ्रेट हो सकता है, ये तो ये सबके अंदर चैलेंजेस सेम के अंदर सेम टाइप के आते हैं। अब फीचर क्या होता है एनएफटी के? ये डिजिटल असेट होती है, फिजिकल असेट नहीं है ना, ये डिजिटल असेट है, जैसे आर्ट, म्यूजिक वगैरह। ये एक सर्टिफिकेट है कि आपके पास इसका एक फंजिबल टोकन है, सर्टिफिकेट है कि इसका ओनर मैं हूँ, इसका ओनर मैं हूँ। तो सर्टिफिकेट क्रिएट होता है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, ये डिजिटल असेट है। प्लस यूनिक है ये, कैन ऑफ, क्योंकि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे है तो इसको कोई फोर्स नहीं कर सकता। आपके पास वो टोकन आ गया तो इसकी ओनरशिप चेंज करना इतना बहुत हार्ड होता है। क्रिप्टो करेंसी पे है भाई, इसको कोई इतना ईजिली इसकी ओनरशिप चेंज नहीं हो सकेगी, फोर्स नहीं कर सकता कोई लोग गलती गलत डॉक्यूमेंट, क्योंकि इसका है सबका एक डिजिटल सिग्नेचर है, अपने पढ़ा डिजिटल सिग्नेचर है, तो ये ओनरशिप रिप्रेजेंट करेगा कि इसका ओनर मैं ही हूँ, उसको फोर्ज नहीं कर सकता कोई कि कोई दूसरा बंदा झूठा के बोले कि इसकी ओनरशिप मेरे पास है। एक्सचेंज, इसका एक्सचेंज होता है जो क्रिप्टो करेंसी के थ्रू होता है, मतलब इसको सेल परचेज अगर आपको करना है तो क्रिप्टो करेंसी के थ्रू होगा, जैसे I N R U S D के थ्रू नहीं होगा, क्रिप्टो करेंसी के थ्रू होगा। बिटकॉइन, एक बिटकॉइन में आपको ये एनएफटी दे दूंगा, दो बिटकॉइन में आपको दे दूंगा, ऐसा वाला।
ठीक है। तो भाई चैलेंजेस तो अपने सबके कॉमन है। एनएफटी के होना क्या है, एनएफटी के फीचर क्या है, डिजिटल असेट होती है, बहुत यूनिक होती है और एक्सचेंज इसको क्रिप्टो करेंसी के थ्रू करते हैं। डिजिटल असेट होती है ये एनएफटी, एक तो यूनिक होती है, इसकी मैनिपुलेट नहीं कर सकते, इसकी फॉर्ज ओनरशिप वगैरह, ये तो डिजिटल असेट है, यूनिक होती है और इसके एक्सचेंज क्रिप्टो करेंसी के थ्रू होता है। डिजिटल, यूनिक और एक्सचेंज क्रिप्टो करेंसी के थ्रू। गंदा चैप्टर है ना ये, थोड़ा मेरे हाथ में नहीं है, मैं तुमको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा रहा हूँ, तो बाकी जगह देख लेना क्या हो रहा है इनका। तुमको याद कराने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, ऊपर के साइज ये याद भी कराई है, और रिवीजन तो ऑफकोर्स तुमको ही करना पड़ेगा। तुम बोले कि मैं तुमको कोई जड़ी बूटी तो है नहीं सब कुछ गोल के पानी पिला के पिला दूँ, ऐसा तो हो नहीं सकता। रिवीजन तो ऑफकोर्स तुमको करना पड़ेगा, बार बार वीडियो देखो, या तो तुमसे खुद से नहीं हो रहा, बार बार वीडियो देखो ट्रिक वगैरह की, तो याद तो हमेशा ऑडिट रिवीजन से ही होगा। पर ये दो चैप्टर तो बहुत ज़्यादा खराब है, मैंने तुमको पहले बोल दिया, और ट्वेल्व नंबर का और एटीन नंबर का बहुत कंटेंट डाल दिया इसे यार, बहुत डाल दिया। रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन आरपीए, कुछ ना भाई, आरपीए रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन मतलब कोई भी रिपीटेटिव टास्क था, उस रिपीटेटिव टास्क करने के लिए कोई भी रोबोट आ गया, मतलब कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना, ट्रायल बैलेंस से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए रोबोट आ गया, रोबोट को रख लिया, मतलब रोबोट ऐसा जरूरी नहीं ऐसे manual robot, robotic system computer के अंदर इंस्टॉल कर दिया कोई सॉफ्टवेयर किया, पूरा का पूरा ट्रायल बैलेंस से जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा वो मैनुअल इंसान को नहीं बनाना, रोबोटिक तरीके से ऑटोमेटिक बन जाएगा। अपन एक सीक्वेंस तय कर दिया, उसका सीक्वेंस एक तय कर दिया, ऑटोमेट कर दिया कोई भी रिपीटेटिव प्रोसेस को, ठीक है। तो human acting interacting with digital software, software bot, software bot कोई भी इंटरेक्ट कर सकता है एप्लीकेशन के साथ, तो, तो ये हो सकता है रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन। या फिर आरपीए ये भी हो सकता है कि जैसे तुम्हें वो पढ़ा ना आरपीए, जैसे ये तो हो सकता है कोई भी चीज़ को ऑटोमेट कर देना, कोई भी किसी भी चीज़ को ऑटोमेट कर देना, वो आरपीए। अब जैसे तुमने वो आजकल देखा कि कोई भी वेबसाइट चलाते हो तो वेबसाइट पे एक पॉपअप आता है चैट करने का, वेबसाइट पे एक चैट करने का पॉपअप नहीं आता, तो चैट कौन करता है? चैट आप थोड़ी ना करते हो, कोई चैट उसके सामने कोई बंदा तो नहीं कर रहा होता आपके साथ बैठ करने का, मतलब चैट मतलब कोई वेबसाइट चलाया आपने तो how may I help you वाला एक नहीं आता, तो जनरली आप है ना रोबोट ही तो चैट करते हैं, वहाँ पे सामने वाले रोबोट होते हैं, वो रोबोट ऑटोमेटिक आपसे चैट करते हैं, आपकी कोई क्वेरी होती है तो रोबोट सॉल्व कर देते हैं। आप बोलोगे कि मेरे को टिकट बुक कराने, तो वो रोबोट आपको लिंक दे देगा कि हाँ यहाँ पे जाके हमारी वेबसाइट पे इतने का चेक कर लो, आप बोलोगे इस टिकट की प्राइस कितनी है, वो रोबोट आपको प्राइस निकाल कर देगा। वो तो रोबोटिक काम है, वो मैनुअल काम नहीं रहा। तो ये सब चीज़ें। तो मुझे पहले आरपीए के प्रोसेस को समझना होगा कि किस चीज को उन्होंने ऑटोमाइज करा। बहुत बेसिक है, अगर आप रोबोटिक आरपीए को देख रहे हो, किसी ऑर्गेनाइजेशन ने आरपीए लगाया, रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमाइज करा, किसी भी काम को ऑटोमाइज करा, तो मुझे आरपीए का पूरा प्रोसेस समझना पड़ेगा कि किस चीज को उन्होंने कैसे ऑटोमेट करा, कहाँ से अब डाटा आएगा, कैसे फ्लो करेगा, समझना पड़ेगा। बहुत बेसिक चीज है। तो अंडरस्टैंड आरपीए का प्रोसेस, मुझे डाटा एक्सट्रैक्ट कहाँ से करेगा, रोबोट एग्रीगेट करके उसको कैसे क्लीन वगैरह करके कैसे उसको काम करेगा, उसका सोर्स कोड देखना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी सॉफ्टवेयर बनाते हो तो सॉफ्टवेयर कैसे बनता है, उसके पीछे कोई सोर्स कोड होता है ना, हर एक सॉफ्टवेयर बनाने के लिए पीछे कोई सोर्स कोड होता है, तो सोर्स कोड चेक करना पड़ेगा कि उस, उसका जो कोडिंग करी है, कोडिंग करी है ना जो उसकी, वो बिल्कुल सही से करी नहीं करी। मेरे को नहीं आता तो किसी एक्सपर्ट को रखना पड़ेगा, मुझे सीधी बात है।
अब मुझे सब्सटेंटिव टेस्टिंग करनी पड़ेगी, उसके लिए मुझे अंडरस्टैंड करना पड़ेगा किस टूल को लेके आरपीए बनाया है, किस टूल को लेके। सॉफ्टवेयर बनाने के लिए भी बहुत सारे टूल्स होते हैं, अब अपन आईटी के बंदे नहीं है, अपन को नहीं पता, पर मैंने गूगल पे पढ़ा होते हैं बहुत सारे कि मतलब कोई और सॉफ्टवेयर बहुत सारे तरीके बनाते हैं ना, मतलब कोडिंग करने के बहुत सारे तरीके होते हैं। आप किस किस सॉफ्टवेयर से आपने कुल मिला के आरपीए को बनाया, किस सॉफ्टवेयर से आपने आरपीए को बनाया, वो समझना पड़ेगा अपन को, और उस पर क्या क्या आपको कंट्रोल वगैरह चाहिए होंगे। ठीक है, कोई भी चीज़ ऑटोमाइज करिए, ऑटोमाइज करने के लिए सॉफ्टवेयर बनाया है आपने, आरपीए की क्या, पहले तो किस प्रोसेस को कैसे आपने बनाया, क्या प्रोसेस होगा उस आरपीए को करने का, किस सॉफ्टवेयर के थ्रू आपने वो बनाया है, अंडरस्टैंडिंग करना, किस टूल के थ्रू आपने वो आरपीए बनाया, उसको कैसे मेंटेन कर रहे हो, उसके पीछे की कोडिंग आपने सही करी है नहीं करी है। कॉमन रिस्क क्या होगी अब इसके लिए, ऑपरेशनल और एग्जीक्यूशनल रिस्क, कि आपने जो वो लगाया ना मॉडल, वो आपने जो भी सॉफ्टवेयर वगैरह बनाया रॉन्ग अजम्पशन के साथ बना दिया, रॉन्ग टूल को लेके बना दिया, गलत सॉफ्टवेयर गलत टूल से आपने वो बना दिया, अजम्पशन गलत डाल दिया आपने कैलकुलेशन के उसके अंदर, आपने डाल दिया कि दस परसेंट इंटरेस्ट रेट आएगी, अब आप कैलकुलेशन करेगा ऑटोमेटिक, पर असली के अंदर तो अजम्पशन पंद्रह परसेंट है, पर जब भी वो कैलकुलेशन करेगा अब वो दस परसेंट के हिसाब से रोबोट कैलकुलेशन करेगा, ऐसा कुछ भी। तो ऑपरेशनल एग्जीक्यूशन रिस्क हो सकती है, गलत टूल से बना लिया, गलत अजम्पशन लगा लिया, सिक्योरिटी नहीं है उसके अंदर। चेंज मैनेजमेंट रिस्क, कभी भी आपको उसका मैनेजमेंट चेंज करना है या कोई भी अंदर चीज़ चेंज करनी है आपको तो नहीं हो पाए, क्या मालूम गलती से। इनकम्प्लीट टेस्टिंग आपने उसकी पूरी नहीं करी, चेंज मैनेजमेंट आप नहीं कर पाओ सही तरीके से। कोई भी गलत एक्सपेक्टेशन या गलत केपीआई सेट कर दिया आपने उसके अंदर, मतलब कुल मिला के बैक के अंदर अगर आपने चीज़ें गलत सेट कर दी तो वो सब कुछ सही नहीं हो पाएगा। ऑपरेशन एजुकेशन रिस्क होगा, operation execution risk, management change management risk होगा, स्ट्रेटेजी रिस्क भी आपका यहाँ पे हो जाएगा। अब जैसे आरपीए ना इंडेज I S C I F C F R S S को चेक करने के लिए होता है, भी बना सकते हैं, मतलब रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन कि इंडेज फॉलो करे नहीं करे, I F C F R check करा नहीं करा, एस एस सारे लगाए नहीं लगाए, तो आरपीए ना मतलब करा सकते हैं कि आरपीए के अंदर अपन ने डाल दिया, जैसे आरपीए के अंदर अपन ने डाल दिया कि ना आ, मुझे बताओ कि फाइनेंस लीज की अकाउंटिंग कैसे होगी, तो अब ना उसने आरपीए के अंदर अपन ने सब कुछ एक मैनेज कर रखा है चीजें कि आरपीए के अंदर अपन ने बस वहाँ पे लिखा है कि फाइनेंस लीज की अकाउंटिंग कैसे होगी, तो उसने सब कुछ लिख रखा है कि ये फाइनेंशियल लीज की अकाउंटिंग इंडेज वन वन सिक्स डील करता है, पेरा नंबर फाइव डील करता है, इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ये बोलता है, ये ऐसे बोलता है। जैसे मैं ये लिखूंगा ना तो पूरा का पूरा रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन लगा के ये वन वन सिक्स मैंने वहाँ पर रिकॉर्ड कर रखा है पूरा, तो वो पूरी अकाउंटिंग करके भी दे सकता है आपको। पूरी अकाउंटिंग करके या तो अकाउंटिंग में बता देगा कि ऐसे ऐसे अकाउंटिंग करो, या फिर पूरी अकाउंटिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पे इंडेज वन वन सिक्स ऐसे बोलता है, ये करता है, क्योंकि ये तो बहुत मैनुअल टास्क है जो ऑटोमाइज हो गया, मैनुअल टास्क जो ऑटोमाइज हो गया। तो वैसे एस एस फॉलो करे नहीं करे, I F R S है नहीं है, ये सारी चीज़ें ये कर सकता है। Standard auditing, I F C F R, Ind AS, para wise detail, para reference कौन सा, अकाउंटिंग पॉलिसी कौन सी लगेगी, कैलकुलेशन कैसे करनी है, प्रेजेंट करना कैसे करना है।
तो वो देखना पड़ेगा कि अपन को financial reporting, internal control, reliable person में अपन को ईजी रहेगा। अगर अपन ये आरपीए लगा लेना अपनी ऑडिट वगैरह के अंदर तो बहुत ईजी रहेगा, इससे आपकी ऑडिट की एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, एक्यूरेसी बढ़ जाएगी। तो वैसे अपन को बोलना पड़ेगा कि यार इस बंदे ने अगर अपन को लिखना है कि ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करा नहीं करा, तो आरपीए खुद चेक कर लेगा कि ऐसे टू थर्टी के हिसाब से प्लानिंग का ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन भी करना है, स्ट्रेटेजी का भी करना है, सब कुछ करना है, तो ये करा नहीं करा, ये सब रोबोटिक ही रोबोटिक काम कर लेगा सब। ऐसे टू थर्टी डाल दो, उसके अंदर डिटेल डाल दो कि यही ये डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए, क्लाइंट ने पर असली में नहीं करा, फलां ठीक है। आरपीए यूज करना है हायरिंग प्रोसेस के अंदर, कैसे यूज कर सकते हो और कैसे बेनिफिट होगा आरपीए प्रोसेस का, कि मतलब हायरिंग करनी है, किसी ऑर्गेनाइजेशन को हायर करना है, एम्प्लॉय हायर करना है, तो क्या कर सकता है भाई? बहुत बेसिक, बहुत बेसिक। कोई भी बंदे को हायर करना है, सबसे पहले अपन को एडवर्टाइजमेंट देना पड़ेगा ना कि भाई हमको हायरिंग चाहिए, एडवर्टाइजमेंट देना पड़ेगा अपन को, गूगल एड्स देने पड़ेंगे। अब गूगल एड्स पे जैसे क्लिक करेगा तो करियर साइट पे पहुंचा देगा, करियर साइट पे पहुंचा देगा कि अब यहाँ पे जाके अप्लाई करो, यहाँ पे जाके इन्फॉर्मेशन डालो आपकी। गूगल एड्स आए कि हम हायर करें, हम हायर कर रहे हैं, क्लिक करेगा उसकी करियर वेबसाइट पे पहुंचा देगा, करियर सेक्शन वाले पे वो पहुंचा दिया। फिर वो वहाँ पे इन्फॉर्मेशन डालेगा, वो बंदा इन्फॉर्मेशन डालेगा, वहाँ पे इन्फॉर्मेशन डालेगा। तो जैसे ही इन्फॉर्मेशन डालेगा ना, तो वो जो आरपीए होगा ना, रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन, वो स्कैन कर लेगा उसकी एप्लीकेशन को, वो खुद ही चेक कर लेगा कि मैंने जो डाली थी, मेरे को वैकेंसी के लिए चाहिए था कि इस बंदे को एक्सेल आना चाहिए था, पावर बीआई आना चाहिए था, टैली आना चाहिए था। तो अब इसका जो सीवी डाला है, जो इसने इन्फॉर्मेशन डाली, उसमें तो ये सारे वर्ड्स है ही नहीं, ये सारे वर्ड है ही नहीं, टैली इसको आता है, एक्सेल आता है, तो मतलब ये इस बंदा मेरी जॉब के लिए कंपेटेबल नहीं है। तो खुद एक्शन, ये बहुत काम का आजकल आता है आरबीए, बहुत सारी वेबसाइट, बहुत सारी कंपनी यूज लेती है कि अगर आपने वो कीवर्ड स्पेसिफिक नहीं डाले ना तो रोबोट ही आपको रिजेक्ट कर देगा, रोबोट रिजेक्ट कर देता है कि ये मेरी सूटेबल रोल के लिए है ही नहीं। अगर है वो तो आरबीए आपको एक गेम भी खिलाएगा, आपको गेम खिला देगा आपके माइंड को असेस करने के लिए, आपको गेम खिलाएगा, फिर गेम से आपका माइंड असेस कर लेगा, ठीक है। फिर जो जो बंदों का स्पेसिफिक परसेंट आया उस गेम को खेलने के बाद, उनके साथ बाद में वीडियो कॉन्फ्रेंस उस बंदे के साथ शिफ्ट कर देगा कि वो असली वाला बंदा उससे इंटरव्यू ले लेगा, ठीक है। तो बहुत बेसिक है। एडवर्टाइजमेंट भी वो आरपीए दे देगा आपको, एडवर्टाइजमेंट जैसे आया क्लिक करके करियर वेबसाइट पे पहुंचा दिया, करियर वेबसाइट पे पहुंचा दिया, वहाँ पे आपने इन्फॉर्मेशन डाली, वहाँ पे वो करियर बंदा इस पर डाली, अब वो आपकी इन्फॉर्मेशन को स्कैन कर लेगा आरपीए, यहाँ पर ये सूटेबल रोल के लिए है नहीं है, पूरा प्रोसेस चल रहा है ना ये, तो इन्फॉर्मेशन डाली है, वो बंदा सूटेबल कर लेगा, उसको गेम खिलाएगा, वो सिलेक्टेड कैंडिडेट को गेम खिलाएगा, ऑनलाइन गेम उसकी स्किल असेस करने के लिए, जिसके भी कुछ स्पेसिफिक परसेंट आया उसको वीडियो कॉन्फ्रेंस के लिए शिफ्ट कर देगा। इसका बेनिफिट क्या हुआ, टाइम एफर्ट कम लगा, सारा काम तो आरपीए नहीं कर दिया पूरा पूरा का पूरा, असेसमेंट अच्छे से हो गया, रिक्रूटर का कोई भी बायस नहीं रहा, रिक्रूटर होता आपने जान पहचान के बंदे को लेता, पर आरपीए ने तो जिसने अच्छे से गेम खेली, जिसकी इन्फॉर्मेशन मैच हो रही है उसको लिया, इफिशियंसी बढ़ गई, टाइम कम हुआ, हायर की कॉस्ट कम हो गई, डाइवर्सिटी बढ़ गई, प्लांट, ठीक है, बेसिक चीज।
क्या कंट्रोल का ध्यान रखना है आपको और क्या ऑब्जेक्टिव होने चाहिए जब आप ऑडिट करो डिजिटल टूल के थ्रू, जब आप ऑडिट करो। एग्जाम्पल दो, एक तो टेक्नोलॉजी रिस्क क्या क्या हो सकते हैं, उस पर आपको क्या क्या कंट्रोल लगाना है। टेक्नोलॉजी रिस्क तो अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, वही आएगा, वो सेम टॉपिक ही यहाँ पे रिपीट कराया, मैं बता दूंगा आपको वापस से। और आपको क्या क्या टेक्नोलॉजी में क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है, ऑडिटर को क्या क्या असेस रखना है, क्या क्या कंट्रोल ध्यान में रखने हैं। न्यू टेक्नोलॉजी की वजह से जो भी चेंज हुआ है तो अपन सबको भी स्किल बढ़ानी पड़ेगी। न्यू टेक्नोलॉजी की वजह से जो जो भी चेंज हुए हैं, न्यू टेक्नोलॉजी की वजह से जो जो भी चेंज हुए हैं तो उस वजह से अपन को अपनी खुद की स्किल भी बढ़ानी पड़ेगी। तो भाई सीधी बात है, आपको क्या क्या चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी जब नई टेक्नोलॉजी आएगी तो आपको खुद को, क्योंकि एक आपको खुद को एक चेंज भी ध्यान रखना पड़ेगा कि इस इंडस्ट्री के अंदर ये नई टेक्नोलॉजी पैदा हो चुकी है, तो आपको पहले सारी इंडस्ट्री के बारे में क्या क्या नई टेक्नोलॉजीज चल रही है उस चीज़ के बारे में आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए आपको कि इस इंडस्ट्री के अंदर ये इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी चल रही है, इससे अपन रिस्क को कैसे प्रोसेस कर सकते हैं, कैसे ट्रांजेक्शन को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक प्रोसेस कर सकते हैं, नया सॉफ्टवेयर मार्केट में आ गया, फलाना डिग्रा आ गया है, तो होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग आपको हर एक चेंज की होनी चाहिए। इंडस्ट्री और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की आपको चेंज होनी चाहिए। फिर अब उस नई टेक्नोलॉजी से क्या क्या रिस्क हो सकती है, न्यू टेक्नोलॉजी आ गई, न्यू टेक्नोलॉजी से क्या क्या रिस्क हो सकती है, क्या क्या रिस्क हो सकती है। ये तो न्यू टेक्नोलॉजी थी, ये न्यू टेक्नोलॉजी थी, अब इस न्यू टेक्नोलॉजी से क्या क्या रिस्क हो सकती है, उस रिस्क का भी अपन को ध्यान रखना पड़ेगा। एज एन ऑडिटर मुझे उस रिस्क का भी ध्यान रखना पड़ेगा। यही तो कंसीडरेशन है मुझे ऑडिट करते हुए, जब मैं डिजिटली ऑडिट करूंगा या डिजिटल ऑडिट करूंगा तो मुझे ये तो ध्यान रखना पड़ेगा भाई कि कंट्रोल कंसिडरेशन में क्या क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में मुझे सारे चेंजेस जितने भी हुए हैं इंडस्ट्री के अंदर और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर वो ध्यान में रहना चाहिए, और उस टेक्नोलॉजी से क्या क्या रिस्क हो सकती है, क्या क्या रिस्क हो सकती है। अब भाई सीधी बात है, मेरे को इन टेक्नोलॉजी की नॉलेज नहीं है तो मुझे या तो स्पेशल बंदा रखना पड़ेगा या फिर मुझे खुद की नॉलेज बढ़ानी पड़ेगी। डिजिटल अपस्किलिंग एंड स्पेशलाइजेशन मुझे खुद को रखना पड़ेगा कि क्या क्या नई टेक्नोलॉजी से क्या क्या कांड हो सकते हैं और उसके लिए क्या क्या बंदे मुझे रखने पड़ेंगे। तो भाई सीधी बात है, नई टेक्नोलॉजी की अंडरस्टैंडिंग रखनी पड़ेगी, उसके क्या क्या रिस्क हो सकती है और मुझे खुद की मेरी अपस्किलिंग करनी पड़ेगी, स्पेशल बंदे रखने पड़ेंगे। अब वो अपन ने पढ़ा था ना ऊपर एग्जांपल ऑफ टेक्नोलॉजी रिस्क, तो रिस्क कैन अराइज फ्रॉम, अपन ऊपर पढ़ा था एक टॉपिक, डाटा चेंज हो सकता है, सिस्टम चेंज हो सकता है, मैनुअल इंटरवेंशन हो सकता है, आईटी पर्सनल को उसकी औकात से ज़्यादा एक्सेस दिया, वो सारे पॉइंट सारे पॉइंट वापस एक ही यही है कि टेक्नोलॉजी रिस्क क्या क्या हो सकती है। अनऑथराइज एक्सेस डाटा का हो गया, या फिर डाटा लॉस हो गया, लॉस हो गया डाटा लॉस हो गया डाटा का, एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा है वही अनऑथराइज अनऑथराइज एक्सेस डाटा का हो गया, फिर मास्टर फाइल का हो गया, डाटा का लॉस हो गया, या फिर सिस्टम प्रोसेस ने इनएक्यूरेट डाटा प्रोसेस कर दिया, सिस्टम के अंदर अपन ने चेंज कर ही नहीं पाया, या तो अनऑथराइज चेंज हो गया, फिर सिस्टम में अपन अनऑथराइज चेंज कर ही नहीं पा रहे, या फिर आ, या तो चेंज कर ही नहीं पा रहे, या फिर अनऑथराइज चेंज हो गया, या फिर पर्सन को उसकी औकात से ज़्यादा अपन ने एक्सेस दे दिया, मैनुअल इंटरवेंशन हो गया, साइबर सिक्योरिटी, सेम हो गया वही पॉइंट।
Key step for auditor in changing technology environment. Auditor को चेंज, जो भी टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है ना, तो उसको क्या कुछ की स्टेप्स उसको ध्यान में रखने हैं, क्या चीज उसको ध्यान में रखने हैं, जो भी क्योंकि आए दिन टेक्नोलॉजी कुछ ना कुछ चेंज होती जा रही है, तो उसको क्या चीजें ऑडिटर को थोड़े ध्यान में रख के चलना ही है। तो भाई कुछ भी नहीं है, उसको सारी सारी चीजों को मिला के सब कुछ अपडेट रहना है, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रखना है उसको। ऑब्टेन एंड अंडरस्टैंडिंग की टेक्नोलॉजी से क्या क्या इंपैक्ट हो सकता है, उसको पहले ये सब समझना पड़ेगा कि जो भी नई टेक्नोलॉजी आई वो इंटरनल कंट्रोल और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को कैसे हिला सकती है, तो उसको ये चीज़ें देखनी पड़ेगी। न्यू टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट ने लगाई तो कंट्रोल भी लाओ, तो कंट्रोल भी लगाओ। नई टेक्नोलॉजी लगाई तो उस पर कंट्रोल भी लगाओ ना, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी पे रिस्क है, तो न्यू टेक्नोलॉजी लगाई तो साथ में कंट्रोल भी लगाओ। उसका क्या इफेक्ट होगा, उसका क्या इफेक्ट होगा, उसका ट्रांजैक्शन प्रोसेस पे भी इफेक्ट होगा क्या। न्यू टेक्नोलॉजी लगाई तो उस पर कंट्रोल भी लगाओ, फिर देखो कि उससे क्या इफेक्ट होगा, फिर उससे क्या इफेक्ट होगा। जो भी नई टेक्नोलॉजी लगाई उस पर कंट्रोल लगाओ। अब जो नई टेक्नोलॉजी लगाई ना उस पर उससे क्या इफेक्ट होगा, उससे क्या इफेक्ट होगा, क्या उससे ट्रांजेक्शन पे भी इफेक्ट होगा, क्या ट्रांजेक्शन प्रोसेस पे भी। तो भाई जो भी आप न्यू टेक्नोलॉजी लगा रहे हो, न्यू टेक्नोलॉजी लगा रहे हो उस पर कंट्रोल भी लगाओ, न्यू टेक्नोलॉजी लगा रहे हो उस पर कंट्रोल भी लगाओ। अब जो भी हम न्यू टेक्नोलॉजी लगा रहे हैं उस पर क्या इंपैक्ट होगा, उससे क्या इंपैक्ट होगा, क्या अपना ट्रांजैक्शन प्रोसेस भी इंपैक्ट होगा, क्या अपना ट्रांजैक्शन प्रोसेस पे भी इंपैक्ट होगा क्या। तो भाई अपन को बस ये देखना है, हमेशा प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रखना है। जब भी अपन देखें कि मैनेजमेंट ने क्या रिस्क असेस करी है न्यू टेक्नोलॉजी की, मैनेजमेंट ने क्या रिस्क असेस करी है, अपन को प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रखना है कि अपन को रिव्यू करेंगे कि मैनेजमेंट ने क्या रिस्क असेस करी कि न्यू टेक्नोलॉजी से क्या रिस्क हो सकता है। मैनेजमेंट ने जब भी न्यू टेक्नोलॉजी लगाई है तो प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रखना है, तो उसके साथ कंट्रोल भी लगाओ। तो क्या मैनेजमेंट ने प्रोसेस में सही से कंट्रोल भी लगा ली है क्या उस टेक्नोलॉजी कि अप्रोप्रिएट मैनेजमेंट प्रोसेस, मैनेजमेंट के अप्रोप्रिएट प्रोसेस है कि मैनेजमेंट ने कंट्रोल भी लगा लिए है क्या। तो जो भी नई टेक्नोलॉजी लगाई उसके प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रखना है, क्या मैनेजमेंट ने कंट्रोल भी लगा लिए क्या, क्या मैनेजमेंट ने कंट्रोल भी लगा लिए है क्या। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इफेक्ट, तो उसका क्या इफेक्ट होगा, क्या उसका क्या इफेक्ट होगा, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इफेक्ट क्या होगा टेक्नोलॉजी का रिस्क असेसमेंट में, क्या रिस्क होगा रिस्क असेसमेंट में, ठीक है। अब उस ट्रांजैक्शन प्रोसेस पे क्या इफेक्ट होगा, क्या क्या इफेक्ट होगा, और ट्रांजैक्शन प्रोसेस पे भी कुछ इंपैक्ट होगा क्या, मतलब कोई फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन भी अपना उससे हिलेगा क्या, कोई फ्लो, जो भी नई टेक्नोलॉजी आई ना उससे इंपैक्ट क्या होगा वो अपन ने देखा कि रिस्क उससे क्या क्या इंपैक्ट हो सकता है वो अपन ने देखा, पर क्या उससे कोई ट्रांजैक्शन, फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन की ट्रांजैक्शन का जो फ्लो होगा, पहले ये अप्रूव करेगा फिर ये अप्रूव करेगा फिर ये अप्रूव करेगा, क्या उस ट्रांजैक्शन के फ्लो में भी कुछ इंपैक्ट आएगा क्या। तो अपन को ये सही चीज़ देखनी है। कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी आई मतलब उसका प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म रखना है, मैनेजमेंट का असेसमेंट रिस्क असेसमेंट चेक करते वक्त, तो उस पर क्या मैनेजमेंट ने सही से कंट्रोल लगाया है क्या। तो भाई टेक्नोलॉजी आई तो उस पर कंट्रोल भी लगाओ, टेक्नोलॉजी आई तो उसका क्या इंपैक्ट होगा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या क्या कंट्रोल हो सकता है, और न्यू टेक्नोलॉजी आई तो क्या मेरा फ्लो ऑफ ट्रांजेक्शन भी चेंज हो सकता है क्या। हो गया, हो गया भाई, हो गया, हो गया, खत्म हो गया, खत्म हो गया, खत्म हो गया। इतना मैं सोचो लास्ट टॉपिक है।
नेक्स्ट जनरेशन ऑडिट, भाई एक नया टॉपिक ऐसे ही डाल दिया कि अब बस जनरेशन बदलने वाली है, अब नेक्स्ट जनरेशन ऑडिट आने वाली है। तो भाई अब ह्यूमन कम काम करेंगे, अब डाटा ड्रिवन टेक्नोलॉजीज बहुत ज्यादा काम करेगी कुल मिला के। नेक्स्ट जनरेशन ऑडिट में मतलब आप ऑडिट ऐसी लाओ कि पहले अपन क्या सैंपलिंग करते थे, अभी नेक्स्ट जनरेशन, अभी की बात नहीं, अभी जनरेशन थोड़ी बदलने दो, कि पहले अपन सैंपलिंग का डाटा करते थे, केवल पाँच दस ट्रांजेक्शन चेक करते थे, अब हंड्रेड परसेंट डाटा चेक कर सको ऐसी टेक्नोलॉजी उठा के लाओ तुम, तुम्हारी सैंपलिंग से फुल पॉपुलेशन, मतलब ये इसका एम रहेगा नेक्स्ट जनरेशन का कि सैंपलिंग से हम फुल डाटा चेक कर सके, मल्टीपल डाटा से हम वन सेट कर सके, मैनुअल रिस्क असेसमेंट, पहले अपन मैनुअल डाटा रिस्क कर सकते थे, अब रिस्क को बहुत टेक्नोलॉजी के तरीके से रिस्क करें, रिपीटेटिव टास्क को हम बहुत ज़्यादा ऑटोमाइज कर सकें, मैनुअल वर्क को ऑटोमेट कर सकें, ये सब चीज़ें। एग्जाम्पल इमर्जिंग टेक्नोलॉजी के एग्जाम्पल क्या क्या है और नेक्स्ट जनरेशन ऑडिट के, के लिए क्या क्या एग्जाम्पल है कुल मिला के। Trick A R V R drone metaverse, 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 A R V R drone metaverse. A R V R मतलब ऑगमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी, ये वी आर होता है ना, augmented reality, virtual reality, A R V R drone metaverse, A R V R drone metaverse, A R V R drone metaverse, A R V R drone metaverse. तो ड्रोन टेक्नोलॉजी को अपन यूएवी भी कहते हैं, अनमैन्ड एरियल व्हीकल, जो हवा में उड़ता है बिना किसी ह्यूमन की मदद से। तो कुल मिला के ये रिमोट, अब ये क्या मतलब ऑडिट के टाइम पे ये मदद कर सकता है कि आप किसी लोकेशन पर नहीं जा सकते हो फिजिकल इन्वेंट्री काउंट करने, तो आप वहां पे जाके फिजिकल इन्वेंट्री काउंट उस ड्रोन की मदद से, ड्रोन को भेज दो, ड्रोन करके ले आएगा। आजकल तो ड्रोन क्वालिटी चेक भी कर लेते हैं, कुछ कुछ ऐसा भी आता है भाई कि ड्रोन उसको स्कैन करके क्वालिटी चेक भी कर लेते हैं। तो किसी जगह आप नहीं जा पा रहे हो तो ड्रोन को भेज दो। तो A R V R drone metaverse, A R V R drone metaverse, A R V R augmented reality real world को शो करती है भाई, जहां पे जैसे पोकेमोन गो किसी ने गेम खोला हो आपका मोबाइल के अंदर, पोकेमोन गो आपकी पूरा का पूरा मैप चल रहा होता है, पोकेमोन गो का पूरा मैप चल रहा होता है और आपको दिखता है कि इस जगह आपका पोकेमोन है, आपको कैप्चर करना होता है। तो पूरा मोबाइल पे पोकेमोन नहीं दिखता, मोबाइल के अंदर पूरा आप जहां पे खड़े हो उसका पूरा मैप दिखाएगा, पूरा ऐसा लाइव व्यू दिखेगा कि आप जहां खड़े हो और इस जगह पोकेमोन आपको कैच करना होता था। तो वो ना आप ऑडिट इस तरीके से भी कर सकते हो कि आपको बिल्कुल ऑगमेंटेड रियलिटी लगे कि हाँ भाई मैं यही खड़ा हूँ, मोबाइल में बिल्कुल दिखेगा अपन को, हाँ भाई मैं यही खड़ा हूँ, इस जगह आपकी इन्वेंट्री पड़ी है, इस जगह डाटा पड़ा है, तो आपको मोबाइल में पूरा रियल व्यू दिखेगा, उसका पूरा रियल व्यू दिखेगा वो पूरा का पूरा। तो आप उधर से जाके ऐसा फील होगा कि हाँ मैं असली में वहां पे ही खड़ा हूँ, असली में वहां पे खड़ा हूँ, यहाँ पे ये चीज पड़ी है, यहाँ पे ये चीज पड़ी है। तो ये ऑगमेंटेड रियलिटी। सेम वैसी वर्चुअल रियलिटी, आपको आंखों में वो वर्चुअल रियलिटी और वीआर नहीं आता वो, जब कभी मॉल वगैरह में गेम खेला हो, कहीं पे गेम खेला हो, आपके पास भी वीआर की वो स्क्रीन पड़ी हो तो आंखों में पहना देते हैं। तो वो पहनाने का कुल मिला के ऑडिट में अपन उसको ऐसे यूज ले सकते हैं कि अपने आंखों में बिल्कुल वर्चुअल रियलिटी दिखेगी कि हाँ भाई अब मैं इस क्लाइंट से बात कर रहा हूँ, बिल्कुल सबको दिखेगा क्लाइंट से बात कर रहा हूँ। आप घर पे बैठे बैठे ये काम कर रहे हो, क्लाइंट से बात कर रहा हूँ, अब वो बिल्कुल मेरे को लाइव दिखा रहा है सारी चीजें, क्लाइंट से मैं ऐसे बात कर रहा हूँ वर्चुअल रियलिटी से। अब वो मेरे को, मैं चाहे फिजिकल काउंट पे खुद नहीं जाऊंगा पर वहां पे मुझे दिखा देगा कि अब वीआर से मुझे दिख रहा है कि यहाँ फिजिकल काउंट में यहाँ यहाँ पे ये ये इन्वेंट्री पड़ी है, ये ये असेट पड़ी है, तो मैं वीआर से वर्चुअल रियलिटी से मैं काउंट कर लूंगा चीजों को। तो ये सब वीआर एआर से कंप्लीट हो जाएगा। तो ये सब बहुत आजकल डिजिटल हो गई चीजें। अब कोई फॉरेन के अंदर है तो मुझे फॉरेन के अंदर स्टॉक काउंट करने थोड़ी नहीं जाना, मैं वीआर के थ्रू सब चेक कर लूंगा सारी चीजें ऐसे। तो वर्चुअल रियलिटी, तो ए आर वी आर थोड़े थोड़े मैच करते हैं चीजें।
रियल वर्ल्ड को वो इस साइमल्टेट इन्वायरमेंट क्रिएट कर देगा, वो इमेजेस, साउंड, टच, स्मेल, आप सब कुछ ऐसा कर पाओगे। जैसे हेल्थ सेक्टर के अंदर डॉक्टर कर सकते हैं, डॉक्टर को सर्जन को कभी सर्जरी सिखानी है तो असली में इंसान को काटा पीटी करके मत सिखाओ कि उसको सर्जरी करके कोई नए बंदे को ट्रेन कर रहे हो। आप वीआर पहना दो उसको, वीआर में बिल्कुल टेक्नोलॉजी दिखेगा कि हाँ भाई ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है। मैं उसको ऐसा ही फील होगा कि मैं यही खड़ा हूँ, अब यही हो रहा है, अब उसका पेट कट रहा है, ऐसे एनिमेशन के थ्रू ये दिखा दो। आर्किटेक्चर में बता दो कि वीआर के थ्रू बता दो कि मैं कैसी नई बिल्डिंग बनाने वाला हूँ, वो सब करने वाला हूँ, ये सब चीज़ें। A R V R, drone, metaverse. A R V R हो गया, ड्रोन हो गया, मेटावर्स। भाई मेटावर्स में तुमको कैसे बताऊं, मेटावर्स के लिए बहुत, मेटावर्स पता है ऐसे तो ये भी डाल दिया, मेटावर्स के लिए पूरी एक क्लास कर दूं मैं तुम्हारे मेटावर्स के लिए। मेटावर्स में बताता हूँ क्या है, कुल मिला के एक नई टेक्नोलॉजी आ रही है, ओवरव्यू देता हूँ। नई टेक्नोलॉजी पता है कैसे आ रही है, जो रियल वर्ल्ड है ना, पूरा पूरा न्यू वर्ल्ड, तुम जिसमें भी रहते हो, तुम दिल्ली के अंदर रहते हो, अज्यूम करो तुम दिल्ली के अंदर रहते हो, पूरा पूरे तो पूरा वर्ल्ड के लिए आती है, पूरा का पूरा जो वर्ल्ड है ना उसको एक वर्चुअल वर्ल्ड क्रिएट कर दिया, पूरा का पूरा वर्ल्ड। अभी भी काम चल रहा है इस पे, मेटावर्स पे पूरा वर्चुअल वर्ल्ड क्रिएट हो गया। दिल्ली में जिस सोसाइटी में तुम्हारा घर है, जैसे लाइक तुम अज्यूम करो तुम कहीं पे भी रहते हो, तुम न्यू दिल्ली रहते हो, न्यू दिल्ली के अंदर कहीं पे भी रहते हो, वसंत विहार रहते हो, कहाँ पे भी रहते हो, तो पूरा वसंत विहार तुमको वाकई मिलेगा। जहाँ तुम्हारा घर है वहाँ तुम्हारा तुमको घर भी दिखेगा, जहाँ तुम्हारी प्रॉपर्टी है, जहाँ जो मॉल है, जहाँ पे जो हॉस्पिटल है, पूरा एग्जैक्ट रेप्लिकेट कर दिया उसको वर्ल्ड को इधर। अब तुमको वीआर पहन के पूरा मेटावर्स दिखाना। अब इसका क्या रहा मैं बताता हूँ इसका जनरली यूज करा। अब जैसे समझो तुमको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है दिल्ली के अंदर हॉस्पिटल में, दिल्ली के अंदर हॉस्पिटल तुमको कोई भी बिल्डिंग खरीदनी है, कोई बिल्डिंग खरीदनी है, अभी बिल्डिंग तुम खरीद नहीं सकते, तो एक काम करो तुम इस मेटावर्स में आके यहाँ पे जो बिल्डिंग सेम बिल्डिंग यहाँ दिखेगी, इस मेटावर्स में बिल्डिंग खरीद लो। मेटावर्स में बिल्डिंग खरीद ली आपने, तुम इसकी जो बिल्डिंग की प्राइस होगी ना वो इधर की असली वाली डिमांड सप्लाई से इधर गौण होगी। अभी इसकी एग्जैक्ट सारी चीजें तय नहीं हुई वैसे, पर इधर जो बिल्डिंग की प्राइस चल रही है ना अप्रोक्सीमेटली वही चलेगी। तो तुम इधर नहीं खरीद पाए बिल्डिंग, इधर खरीद लो, तो जो डिमांड सप्लाई इधर होगी ना वो बिल्डिंग तुम इधर इन्वेस्टमेंट के लिए खरीद सकते हो। तो मेटावर्स का एक और, और एग्जांपल क्या है, इसके अंदर बैंक फाइनेंशियल सेक्टर्स भी होंगे। तुम चाहो तो इधर से लोन लेके इस बिल्डिंग को खरीद लो, बैंक वाले तुमको इधर वर्चुअल लोन देंगे और फिर तुम इस बिल्डिंग को खरीद लो, जो गेन होगा वो असली में होगा, तुम उसको विड्रॉ कर सकते हो। फिर ऐसे होगा मेटावर्स में ही तुम कॉन्फ्रेंस रूम बुक कर सकते हो। कॉन्फ्रेंस रूम, क्लाइंट भी घर पे बैठा है, तुम भी घर पे बैठे हो, पर तुमने एक कॉन्फ्रेंस रूम बुक कर लिया, कॉन्फ्रेंस रूम। अब तुमको सब कुछ ऐसा दिखेगा कि रियल हो रहा है, तुम तुमको वीआर पहना देंगे, तुमको ऐसा लगेगा कि तुम खुद इस चेयर पे आके बैठे हो। अब अब सामने वाला क्लाइंट भी इस चेयर पे आके बैठा है, अब तुम्हारा कॉन्फ्रेंस रूम बैठ के बिल्कुल डिस्कशन चल रहा है, तुमने दोनों ने वीआर लगा रखा है, तुम वो अपने घर पे, वो अपने घर पे। अब जो इंटरनेट से कनेक्ट होकर कॉन्फ्रेंस रूम में तुम बैठे हो, ऐसा लगेगा कि वो तुम्हारे सामने बैठा है, तुम तुम्हारे सामने बैठे हो, हाथों के एक्शन भी दिखेंगे, सब कुछ दिखेगा, सब कुछ मेटावर्स एक अलग ही वर्ल्ड हो गया, पूरा का पूरा दुनिया एक अलग हो गई। इसके अंदर बहुत चीजें हालांकि समझाने लायक, पर मैं नहीं समझ सकता, टाइम का कंस्ट्रक्ट भी है, कंस्टेंट भी है, इसी ने तो डाल दिया मजाक मजाक। देखो वी आर ए आर को यूज लेके मेटावर्स बनाया हुआ है, जिसमें तुम आंखों में वीआर पहना दिया तुमको डिजिटल टेक्नोलॉजी के थ्रू, जिसमें अब क्रिप्टो करेंसी अंदर यूज होने वाली है शायद ट्रांजैक्शन के लिए।
असेट के लिए कि कौन असेट का कौन सा ओनर है, उसके लिए एनएफटीज दे देंगे, उसको नॉन फंजिबल टोकन्स दे देंगे कि इस बिल्डिंग का तो ओनर है, नॉन फंजिबल टोकन। तो कुछ चीज़ें आपको क्या ध्यान रखनी है, डिजिटल मॉनेटरी सिस्टम होगा, क्योंकि भाई जो है ना वो अब उसके अंदर कैसे पेमेंट होगा, मेटावर्स की अगर ऑडिट करने गए, मेटावर्स के अंदर ऑडिट करने गए, मेटावर्स की ऑडिट करने गए, तो वहाँ पे पेमेंट वगैरह कैसा होगा, क्या होगा, coin exchange, crypto currency exchange, कैसे मॉनेटरी सिस्टम कंसिडर होगा, आपको वो सब चीज़ देखना पड़ेगा। गवर्नेंस मॉडल क्या होगा, वो अभी तक सबको डिसाइड नहीं हुआ है। गवर्नेंस मॉडल बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा कि उस पैरेलल वर्ल्ड को संभालेंगे कैसे भाई, उसके अंदर की चीज़ों को। केवाईसी का एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाएगा कि कोई बंदा असेट परचेस कर रहा है, क्या कर रहा है, बैंक अकाउंट खुला रहा है तो उसकी उसके अंदर पैसे जमा करा रहा है, तो केवाईसी क्या होगी, क्योंकि भाई वो असली में तो मनी सट्टा हो गया ना एक तरीके से, असली में पैसा वो बाद में विड्रॉ भी कर सकता है, क्योंकि वहाँ से जो उसने असेट बिल्डिंग वगैरह सेल परचेस से कमाया वो विड्रॉ भी कर सकता है वो बाद में। तो केवाईसी नॉर्म्स कैसे फॉलो करेगा बंदा, सिंक्रोनाइज करना पड़ेगा रियल टाइम बेसिस पे भाई, जो इधर जो हो रहा है रियल वर्ल्ड के अंदर वो मेटावर्स के अंदर सिंक्रोनाइज कैसे होगा डाटा, बहुत चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। तो digital monetary system, governance model, KYC synchronize करना, ये सारी चीज़ें बहुत दिक्कत पड़ सकती है मेटावर्स के अंदर। कॉमन रिस्क क्या एसोसिएटेड है सबके अंदर सेम है, साइबर सिक्योरिटी, पब्लिक सेफ्टी नहीं होगी, डाटा प्राइवेसी नहीं होगी, डाटा प्रोटेक्शन नहीं होगा, टेक्निकल चैलेंज आएंगे, चल ठीक है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन राइट कैसे करेंगे कंज्यूमर को मेटावर्स के अंदर, हो तो पैरेलल वर्ल्ड है, बहुत सारा अमाउंट ऑफ डाटा होगा, टैक्सेशन कैसे लगाएंगे, ज्यूरिडिक्शन क्या होगा, रेगुलेटरी, अभी तो कुछ चीज़ें अभी तक तय नहीं हुई है भाई, अभी तो मेटावर्स पे काम चल रहा है, अभी तो बहुत कम काम हुआ, अभी तो बहुत चल रहा है, मतलब मेटावर्स की मेरे पास ना कुछ इंटरनल इन्फॉर्मेशन है, पर दिक्कत ही कॉन्फिडेंशियलिटी है, वो बता नहीं सकता, मतलब जिस फर्म के साथ असाइनमेंट चल रहे थे मेटावर्स को, उसके साथ कुछ एसोसिएटेड था। चलो ठीक है। Potential application of metaverse in the financial domain, तो फाइनेंशियल डोमेन में मेटावर्स के फाइनेंशियल चीजों पे अपन पे कैसे कैसे क्या क्या इंपैक्ट आ सकता है। वर्चुअल बैंकिंग ट्रांजैक्शन, भाई वहां पे ना वर्चुअल बैंकिंग ट्रांजैक्शन मतलब वहां पे बैंक वगैरह बैठी होगी, हर एक मेटावर्स के अंदर भी तो बैंक होगी, अब वो भी तो ट्रांजैक्शन किसको लोन लेगी देगी, मेटावर्स के अंदर बैंक होगी, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होगी मेटावर्स के अंदर, वो बैंकिंग सर्विस देगी यूजर्स को, वर्चुअल वॉलेट होंगे, वर्चुअल करेंसी होगी, उसको कैसे चीजें चेक करेंगे। डिजिटल असेट मैनेजमेंट, वहाँ पे एनएफटीज होगी, हर असेट को सेल परचेस करने के लिए, बिल्डिंग को भी एनएफटी के थ्रू बेचा जाएगा। अब बिल्डिंग को असली में रहने तो नहीं जाएगा, बिल्डिंग का तुमको नॉन फंजिबल टोकन दे देंगे ओनरशिप का कि भाई इसकी ओनर तुम, नॉन फंजिबल टोकन मिल गया तुमको उसका। तो बहुत सारी डिजिटल असेट होगी, उसको कैसे बाय परचेस सेल करेंगे, इन्वेस्टर को कैसे पोर्टफोलियो मैनेज होगा, तो भाई ये सब एक तो बैंक हो गया, डिजिटल असेट मैनेज हो गया। Virtual financial and education training, ये भी कि भाई मेटावर्स के अंदर मेटावर्स के लिए आप ना वर्चुअल जो क्लासरूम भी बना सकते हो। जैसे मैंने तुमको नहीं कहा कि तुम मीटिंग रूम बना सकते हो, जैसे क्लासरूम बना सकते हो मेटावर्स के अंदर। अब तुम पढ़ाई करने के लिए तुम घर पे बैठे रहो, बस एक वीआर पहन लो, तुमको ऐसा फील होगा कि तुमको कोई क्लासेस मिल रही है वहाँ पे। तो फाइनेंशियल एजुकेशन, एजुकेशन ट्रेनिंग भी मेटावर्स में हो सकती है, वो मीटिंग का कॉन्फ्रेंस भी मेटावर्स में हो सकता है जो मैंने तुमको बताया। डाटा विजुअलाइजेशन एनालिटिक मेटावर्स में हो सकता है, तुमको वीआर पहना के कोई बहुत अच्छे से डाटा विजुअलाइज होगा, डाटा एनालिटिक तुमको ईजिली समझ में आएगा, सब कुछ ऐसा लगेगा तुम्हारे सामने डाटा एनालिस्ट चल रहा है, सब कुछ रियल लग रहा है, ऐसा तुमको बहुत इजीली सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है।
क्या क्या कंसिडरेशन होती है, एक तो मेटावर्स के अंदर भाई, एक तो डिजिटल मॉनेटरी सिस्टम अपन को पता नहीं केवाईसी नॉर्म कैसे होगा, गवर्नेंस उसको कैसे होगा, सिंक्रोनाइज कैसे होगा और रियल वर्ल्ड के साथ साथ। अब उसको फाइनेंशियल टर्म के अंदर banking asset purchase, banking digital asset, banking digital asset, banking digital asset, training classroom और ट्रेनिंग क्लासरूम, कॉन्फ्रेंस और डाटा विजुअल, ये तीनों सेम टाइप के पॉइंट है कि तुमको वीआर पहन के सब चीजें एक घर से ही करके बैठ सकते हो। ट्रेनिंग लेना, वीडियो कॉन्फ्रेंस करना, डाटा विजुअलाइज करना, ये सब घर से कर सकते हो। ट्रेनिंग वगैरह लेना, डाटा कॉन्फ्रेंस मीटिंग बुक करना और डाटा एनालिटिक करना। और बाकी ये दोनों सेम पॉइंट टाइप है, बैंकिंग और असेट मैनेजमेंट वाला। ठीक है सर, तो ये अपना एक बहुत ही थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स टाइप अजीब सा चैप्टर, इसमें ज़्यादा चीजें थी याद करने के लिए, वो कंप्लीट हो चुका है। अब अपन जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट के लिए। अभी आपको बुक परचेस करनी है तो मैं नेक्स्ट आपको लिंक दे देता हूँ नीचे, 550 पेजेस की बुक है। नीचे पर एक फीचर्स की मैं वीडियो की लिंक दे रहा हूँ, वो याद से देख लेना पहले अगर तुमको बुक परचेस करनी है तो। बाकी भाई बुक तो तुम देख ही रहे होंगे, शानदार बुक है, तुमको इसके फ्री फास्ट भी पूरा यूट्यूब पे मिल जाएगा, प्ले लिस्ट भी मैं दे दूंगा नीचे। बाकी तो सब ये है ही इधर पूरा चार्ट टेबलर फॉर्मेट के अंदर। ठीक है, चलो ओके, गुड बाय।